Hello guys, welcome back to Code Eater channel. Code Eater channel में आप लोगों का स्वागत है और आज के वीडियो में हम लोग बनाने जा रहे हैं अपना एक फुल स्टैक blockchain प्रोजेक्ट जिसका नाम है डिसेंट्रलाइज फाइल सिस्टम। अब ये डिसेंट्रलाइज क्यों है? क्योंकि हम यहाँ पे जो भी इमेजेस स्टोर करेंगे, राइट, जो भी इमेजेस स्टोर करेंगे वो सब की सब इमेजेस हमारे IPFS के नेटवर्क पे स्टोर होंगी और ये सारी चीज़ें हम लोग मैन्युअली स्क्रैच से क्रिएट करेंगे। तो मैं आपको ए टू जेड सब बताऊंगा इस full stack blockchain development project के बारे में, but before that let me give you a demo of this project कि आखिर में ये प्रोजेक्ट किस तरह से वर्क करता है। तो इस प्रोजेक्ट में आप देखोगे बहुत तरह के एलिमेंट्स हैं। पहला एलिमेंट है हमारा जो भी अकाउंट कनेक्टेड अकाउंट होगा, तो जो भी अकाउंट हम अपने मेटामास्क में सेलेक्ट करेंगे वही अकाउंट हमारा कनेक्टेड अकाउंट होगा। साथ ही साथ आप देखोगे इस अकाउंट के पास एक फैसिलिटी है इमेजेस को चूज़ करके उनको अपलोड करने की। तो अभी आप देखोगे ये बटन जो है हमारा वो डिसेबल है because इसने कोई भी इमेज, इस अकाउंट ने कोई भी इमेज को चूज़ नहीं किया है। तो ये यहाँ से चूज़ इमेज पे क्लिक करेगा तो आप देखोगे इसके पास कई सारी इमेजेस हैं। मैं लेट से इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा, मैं ओपन करूँगा और आप जैसे ही यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा ये इमेज अपलोड हो जाएगी हमारे IPFS के नेटवर्क पे। अच्छा, अपलोड करने के पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इनिशियली इसमें कोई भी इमेज नहीं है, तो इसीलिए हमारे पास ये एरर मैसेज आ गया कि नो इमेजेस टू डिस्प्ले। तो ओके कर देता हूँ और अब मैं इस इमेज को अपलोड करूँगा। तो मैंने किया अपलोड फाइल। तो जैसे ही ये अपलोड हो जाएगी हमारे पास एक अलर्ट मैसेज आएगा कि भैया ये इमेज सक्सेसफुली अपलोड हो गई है। और अब यहाँ पे आप देखोगे कि हमारा मेटामास्क ओपन हो जाएगा, क्योंकि जो भी ट्रांजैक्शंस होंगे वो सारे के सारे ट्रांजैक्शंस हम अपनी blockchain पे भी स्टोर कराते रहेंगे, क्योंकि भैया ये सारी चीज़ें डिसेंट्रलाइजेशन के लिए हो रही हैं, राइट, ट्रांसपेरेंसी के लिए हो रही है। तो इन सारी इन्फॉर्मेशन को हम अपने blockchain पे भी स्टोर कराएंगे। मैं यहाँ पे करूँगा कंफर्म। तो अब हमें वेट करना होगा हमारे ट्रांजैक्शन को कंफर्म होने का, और जैसे ही हमारा ट्रांजैक्शन कंफर्म होगा हमारे पास हमारी इमेज आ जाएगी। तो आप देखोगे ये ट्रांजैक्शन कंफर्म है। अब मैं गेट डेटा करूंगा तो आप देख सकते हो कि हमारी इमेज यहाँ पे आके डिस्प्ले हो रही है, राइट। इसी तरह से आप और भी इमेजेस को अपलोड कर सकते हो और वो सारी की सारी इमेजेस यहाँ पे स्टोर होना शुरू हो जाएंगी। और ये जो इमेज आप देख रहे हो, राइट, अगर आपको इसकी फुल डिस्प्ले देखनी है आपको सिंपली इस पर क्लिक करना होगा और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आप देखोगे आपकी इमेज की फुल यहाँ पे डिस्प्ले आ जाएगी। और एक्चुअली में ये इमेज स्टोर कहाँ हुई है, ये आपके IPFS के नेटवर्क में स्टोर हुई है। तो अगर मैं वापस से चलता हूँ, अब दूसरी चीज़ जो ये अकाउंट कर सकता है वो ये है कि इस इमेज का एक्सेस वो दूसरे अकाउंट्स के साथ भी कर सकता है। तो जैसे आपने देखा है ना Google Drive पे क्या होता है कि आप दूसरे लोगों को भी अपने अकाउंट का एक्सेस दे सकते हो, इमेजेस का, फाइल्स का, फोल्डर का एक्सेस दे सकते हो। ठीक उसी तरह से ये अकाउंट भी दूसरे अकाउंट्स को अपनी इमेजेस का एक्सेस दे सकता है। और इसके लिए इसको सिंपली क्लिक करना होगा ये शेयर बटन। तो आप देखोगे कि मेरे पास एक एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होके आ रहा है जहाँ पे वो कह रहा है शेयर विथ, मतलब आप जिस भी एड्रेस के साथ शेयर करना चाहते हो उस एड्रेस को यहाँ पे डाल दो। और यहाँ पे हमें आई मतलब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जिन भी एड्रेसेस के साथ, मतलब हमने जिन भी एड्रेसेस को एक्सेस दिया है। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे अभी क्लिक करूँगा तो आप देखो कि मैंने ऑलरेडी इन सारे अकाउंट्स को एक्सेस दिया है, वो मेरी इमेजेस को देख सकते हैं। बट लेट्स से मैं आपको एक नए अकाउंट के साथ ये करके दिखाता हूँ। तो लेट्स से अभी यहाँ पे देखोगे कुछ अकाउंट्स हैं, मैं लेट्स से यहाँ से मेटामास्क के कोई एक और रैंडम अकाउंट उठा लूँगा और उनको अपने इमेजेस का एक्सेस दूंगा, ठीक है। तो जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल मैं लेट्स से इस पार्टिसिपेंट फोर वाले पे जा रहा हूँ, ओके। तो अभी यहाँ पे मैंने चेंज किया तो इसीलिए ये पूरा चेंज हो गया यूआई। अभी देखोगे इनिशियली इसके पास कोई भी इमेज नहीं है, ठीक है। मैंने यहाँ से इसको कॉपी कर लिया है, ठीक। और अब मैं जाऊँगा लेट्स से कौन सा अकाउंट था, आई थिंक लास्ट अकाउंट था, राइट। तो ये अकाउंट था, राइट, हमारा। गेट डेटा करके देख लेते हैं, यस यही अकाउंट था। अब लेट्स से मुझे इस अकाउंट को जो भी मैंने कॉपी किया है उसको एक्सेस देना है, तो मैं सिंपली उसका अकाउंट एड्रेस पेस्ट करूंगा, ठीक है, ज़ीरो सिक्स एफ नाइन। अभी आप देखोगे इसका एड्रेस यहाँ पे नहीं है, राइट, इसको एक्सेस नहीं दिया गया है। अब मैं करूँगा शेयर, तो जैसे ही मैं शेयर पे क्लिक करूँगा अगेन ये सारी इन्फॉर्मेशन भी हमारी Blockchain पे स्टोर होगी, सारा ट्रांजैक्शन हमारी Blockchain पे स्टोर होगा फॉर टोटल ट्रांसपेरेंसी। मैं यहाँ पे कंफर्म करूँगा और आप देखोगे कि जैसे ये ट्रांजैक्शन कंफर्म होगा हमारे शेयर में ये इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो अभी देखो ट्रांजैक्शन कंफर्म नहीं हुआ है तो इसलिए यहाँ पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो we have to wait for the transaction to get confirm. और अब आप देखोगे ट्रांजैक्शन कंफर्म हो गया है, तो मैं वापस से अब चेक करता हूँ तो आप देखोगे ज़ीरो सिक्स एफ नाइन नाइन को हमारी इमेजेस का एक्सेस मिल गया है और ये चीज़ हम चेक भी कर सकते हैं। तो हमें सिंपली क्या करना होगा, कैंसिल करता हूँ और जाता हूँ मैं अपने मेटामास्क में और इस एड्रेस को कॉपी कर लूँगा, ठीक है। क्यों कर रहा हूँ अभी आपको पता चल जाएगा। तो हमारा पार्टिसिपेंट फोर था जिसको हमने एक्सेस दिया था। तो आप देखोगे अभी मैं गेट डेटा करूंगा तो ये इसका डेटा बेसिकली शो कर रहा है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे आप देखोगे कि नो इमेज टू डिस्प्ले आ रहा है क्योंकि इसने कोई इमेज तो अपलोड की नहीं है। बट अब मैं यहाँ पे एड्रेस डालूंगा जिस भी इमेज, जिस मतलब जिस अकाउंट का डेटा ये अकाउंट एक्सेस करना चाहता है। अब मैं यहाँ पे करूँगा गेट डेटा, तो आप देखोगे ये इमेज जो हम लोगों ने दूसरे अकाउंट में स्टोर की थी, राइट, इस अकाउंट में स्टोर की थी, उसकी इमेज का एक्सेस इस अकाउंट के पास भी आ गया है और ये इस इमेज को देख पा रहा है। और लेट्स से अगर कोई और अकाउंट ऐसा करने की कोशिश करेगा जिसके पास इस अकाउंट का एक्सेस नहीं है, जिसके साथ इस अकाउंट ने डेटा शेयर नहीं किया है अपना, तो लेट्स से मैं कोई और एक रैंडम अकाउंट यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ और डमी अकाउंट कनेक्ट कर लेते हैं। और अब मैं इसका एड्रेस यहाँ पे भी डालता हूँ, ठीक है। मैं गेट डेटा पे क्लिक करूँगा, आप देखोगे इसने एरर थ्रो कर दिया है कि कॉल रिवर्ट एक्सेप्शन, तो V M exception while processing transaction reverted with reason you don't have access. तो भैया इस अकाउंट के पास इस अकाउंट की इमेजेस का कोई भी एक्सेस नहीं है, तो इसलिए हमें इसने एक एरर दे दिया।
ठीक है, तो इसी तरीके से हमारा ये पूरा डिसेंट्रलाइज फाइल सिस्टम वर्क करता है। अब इसकी डिटेल्स, इसकी कोडिंग अब मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह से ये डिसेंट्रलाइज फाइल सिस्टम आप बना सकते हो। और यार शुरू करने से पहले बस एक चीज़ आपसे कहूँगा कि अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से कर देना, सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और कमेंट करके ज़रूर से बताना कि ये प्रोजेक्ट आपको अभी कैसा लग रहा है। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ लिखना कमेंट में I like this project और लाइक ज़रूर से करना। इससे क्या होता है कि यूट्यूब की एल्गोरिथम थोड़ा पुश कर देती है मेरे कंटेंट को, अदरवाइज blockchain के कंटेंट को अभी यूट्यूब इतना पुश नहीं कर रहा है। तो ये बहुत हेल्पफुल हो जाएगा मेरे लिए अगर आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दोगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अब। तो आगे बढ़ने से पहले एक बार प्रोजेक्ट के आर्किटेक्चर को समझ लेते हैं ताकि हमें कोई कन्फ्यूजन ना हो जब हम लोग अपने प्रोजेक्ट को कोड करना शुरू करें। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट के आर्किटेक्चर में हम लोग भाई कई सारी टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करेंगे, जैसे कि फ्रंट एंड में हम लोग यूज़ करेंगे रिएक्ट जेएस का, ठीक है, जहाँ पे हम लोग यूज़र इंटरफेस अपना बढ़िया से बनाएंगे, और बैक एंड में हम लोग यूज़ करेंगे सॉलिडिटी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, और इन्हीं दोनों के बीच के इंटरेक्शन के थ्रू हम लोग अपने पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे हम लोग पिनाटा का भी यूज़ करेंगे, जहाँ पे हम लोग अपनी इमेजेस को बेसिकली स्टोर कराएंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर नहीं बताया तो अब बता देता हूँ कि पिनाटा क्या करती है, हमारी हेल्प करती है इमेजेस को आईपीएफएस में स्टोर कराने की। अब जिनको आईपीएफएस के बारे में नहीं पता है उनको एक आइडिया देने के लिए मैं बता देता हूँ कि आईपीएफएस एक decentralise peer to peer network है जहाँ पे आप अपनी फाइल्स को एक डिसेंट्रलाइज वे में स्टोर कर सकते हो। इस पे मैंने एक पूरा कोर्स बनाया है, अगर आप लोगों को डेप्थ में जानना है इसके बारे में तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मैं शेयर कर दूंगा, अदरवाइज आप प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हो। तो पिनाटा का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ताकि हम अपनी इमेजेस को पिनाटा के थ्रू ले जाएं आईपीएफएस पे, बिकॉज अगर हम इमेजेस को अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे स्टोर करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा हैवी हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा, और जो चीज़ हम नहीं चाहते। तो जो भी इमेजेस यूज़र अपलोड करेगा using our React JS code, वो इमेज जाके स्टोर हो जाएगी हमारे पिनाटा के थ्रू हमारे आईपीएफएस के सर्वर पे, या फिर मैं कहूँ डिसेंट्रलाइज नेटवर्क पे। और जो भी ट्रांजैक्शन होगा, मतलब कि भाई जब मैं इस इमेज को अपलोड करूंगा आईपीएफएस पे तो मुझे इसका मिल जाएगा हैश, और मैं उस हैश को, उस यूआरएल को मैं स्टोर करूंगा अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे, ताकि मैं सारी इन्फॉर्मेशन, ताकि एक यूज़र जो जो इमेजेस को अपलोड कर रहा है उस सारी इन्फॉर्मेशन को मैं अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे भी रख सकूं, ताकि ट्रांसपेरेंसी मेंटेन कर सकूं। और इन फ्यूचर जब हमें इन इमेजेस की रिक्वायरमेंट होगी तो हम अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से इंटरेक्ट करेंगे जिसने हमारी इमेजेस की यूआरएल को स्टोर करके रखा होगा, और उन इमेजेस को फिर हम डिस्प्ले कराएंगे। अभी आप चीज़ों को अगर ऊपर ऊपर से भी समझ गए तो काफ़ी है। अब इसको जब हम कोड करेंगे तो आपको और भी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। और आई होप अब इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि आखिर में हम लोग इस प्रोजेक्ट में करने क्या वाले हैं, क्या क्या प्री रिक्विजिट्स होंगी इस कोर्स की। तो आपको भाई बेसिक रिएक्ट आनी चाहिए, सिर्फ बेसिक, मैं कोई एडवांस रिएक्ट की आपकी बात नहीं कर रहा। यूज स्टेट, यूज इफेक्ट के बारे में कॉन्सेप्ट का आपको आइडिया होना चाहिए। Ether dot J S, Hardhat, Solidity, I P F S, इन सब पे ही कोर्स अवेलेबल है, पहले से ही Code Eater चैनल पे आप लोग देख सकते हो। अगर आपको you know ज़्यादा डेप्थ में जानना है तो, क्योंकि मैं जब ट्यूटोरियल कराऊंगा तो मैं बहुत सी चीज़ें मान के चलूँगा कि आपको आती हैं, बट कोशिश यही करूँगा कि आपको एक एक लाइन एक्सप्लेन करूँ, बट स्टिल कभी कभी हो सकता है कि मैं उस चीज़ को आगे बढ़ा दूँ। तो अगर आपको डेप्थ में जानना है कि यार मैंने क्या किया, क्यों किया, तो उस केस में आप इन सारे ट्यूटोरियल्स को देख सकते हो। बट कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप अभी भी ट्यूटोरियल देख रहे हो, आप मेरे साथ बने रहना। और अगर आपको लगता है कि मुझे थोड़ा डेप्थ में जाना है तो आप डेफिनेटली इन सारे ट्यूटोरियल्स को देख सकते हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपनी कोडिंग। तो चलिए अब बनाते हैं अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को। पहले मैं ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट रिमिक्स आईडी पे बनाऊंगा, इसको आपको रन करके दिखाऊंगा और फिर इसको हम लोग वीएस कोड पे लेके जाएंगे। तो यार स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को थोड़ा ध्यान से समझना, because ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हल्का फुल्का कॉम्प्लिकेटेड सा है, हो सकता है कि आपको कन्फ्यूजन हो, तो इसीलिए इसको थोड़ा ध्यान से समझना। एक चीज़ बात ध्यान में रखना कि अब आपके पास कोई भी डेटाबेस नहीं है और आपका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट ही आपका डेटाबेस है, आपका Blockchain ही आपका डेटाबेस है। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना, क्योंकि हम लोग पूरी तरह से डिपेंडेंट होने वाले हैं अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे, अपने Blockchain पे, ठीक है। तो जो भी इंफॉर्मेशन होगी, सारी की सारी इंफॉर्मेशन हमें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे ही अपलोड करानी है, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना कि ये चीज़ कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं एक स्ट्रक्ट बना लूँगा एक्सेस नाम का, जिसमें कि जिन भी यूज़र्स के साथ कोई एड्रेस, मान लो एक मैं एड्रेस यहाँ पे हाइपोथेटिकल ले ले रहा हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो बाद में। मान लो कोई एड्रेस है, फॉर एग्जांपल let's say क्वार्टी, चलो ठीक है, क्वार्टी कोई एड्रेस है, ठीक है, जैसे तो 0 1 2 3 4 में होता है, बट मान लो क्वार्टी कोई एड्रेस है। इस क्वार्टी एड्रेस को किसी के साथ एक्सेस शेयर करना है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्ट एक्सेस बना रहा हूँ डेटा टाइप। तो मतलब डेटा टाइप तो अभी बनाया नहीं है, मतलब एक डिफाइन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने कहा एड्रेस ऑफ यूज़र, तो जिस भी यूज़र के साथ क्वार्टी अपना इमेज शेयर करना चाहेगा वो उसको एक्सेस यहाँ से दे पाएगा। अब ये कैसे होगा मैं आपको बताऊंगा। फुल और एक्सेस, तो ये हमारी एक्सेस की वैल्यू रखेगा कि ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। और ये किस यूज़र को एक्सेस दिया है क्वार्टी ने, क्वार्टी एड्रेस ने किस यूज़र को एड्रेस एक्सेस दिया है, उसकी इंफॉर्मेशन हम इसमें स्टोर कराएंगे। इसके बाद हम कुछ डेटा टाइप्स बनाएंगे। अब ये डेटा टाइप्स थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं, तो पहले इसको मैं आपको प्रेजेंटेशन पे समझा देता हूँ और फिर हम लोग आएंगे अपने रिमिक्स आईडी पे। तो जो पहला डेटा टाइप हम लोग बनाएंगे वो होगा मैपिंग विथ एरे, जहाँ पे हम लोग एक मैपिंग बनाएंगे जो कि एड्रेस से स्ट्रिंग टाइप की मैपिंग होगी और इसका वेरिएबल का नाम होगा वैल्यू। और इसमें हम बेसिकली क्या स्टोर कराएंगे, एक यूज़र कौन कौन सी इमेजेस स्टोर कर रहा है उन सारी यूआरएल्स को हम लोग इस स्ट्रिंग एरे में स्टोर कराएंगे। तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। मान लो कोई एबीसी एड्रेस है, डीईएफ एड्रेस है, कोई भी डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे एड्रेसेस हैं जो हमारी मैपिंग में हमने स्टोर कराए हैं, मतलब हम स्टोर कराएंगे। और इन एड्रेसेस को भाई, क्योंकि ये एड्रेसेस जो हैं, जैसे मान लो एबीसी है, ये एबीसी को भाई हो सकता है 10 इमेजेस अपलोड करनी हो, तो हमें सीधी सी बात है उन 10 इमेजेस के लिए यूआरएल को स्टोर तो कराना पड़ेगा ना कहीं। तो वो यूआरएल हम बेसिकली अपने इस स्ट्रिंग डेटा टाइप में कराएंगे जो कि कुछ इस तरह की एरे में होगा। तो हर एक एड्रेस के पास अपनी एक एरे होगी और जहाँ पे वो क्या कराएंगे, अपने यूआरएल्स को स्टोर कराएंगे। तो मैंने जब आपको आर्किटेक्चर समझाया था तो मैंने बोला भी था कि जब आप इमेज अपलोड कर दोगे अपने आईपीएफएस पे, तो जो भी यूआरएल होगा उसकी लिंक आप अपने इन मतलब अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में स्टोर करोगे। तो यहाँ पे लेट से हो सकता है मैंने किसी कैट की इमेज ली मैंने उसको यहाँ पे कैट ऐसे लिख दे रहा हूँ और ये मैंने I P F S पे ऐसे स्टोर कराई, ठीक। तो जो भी यहाँ से हमें, यहाँ से जो भी हमें यू आर एल मिलेगा, मैं उस यू आर एल को यहाँ पे इस तरह से स्टोर करा लूँगा। ठीक, उसी तरह से मान लो किसी डॉग का यू आर एल की इमेज है तो मैं यहाँ पे डॉग यू आर एल प्लेस यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, यहाँ ह्यूमन का यू आर एल होगा, मतलब आप समझ गए होगे, राइट। तो जो भी यू आर एल्स हमें मिलेंगे, जो भी हम I P F S में इमेजेस स्टोर करेंगे और जो यू आर एल्स मिलेंगे उनको हम इन एरेज में स्टोर कराते रहेंगे। और इसीलिए मैंने इसको डायनामिक बनाया है ताकि भाई एक यूज़र चाहे multiple images, thousands of images भी चाहता है स्टोर करना, तो वो इमेजेस को स्टोर करा सके, ठीक है। सेकेंड डेटा टाइप जो हम लोग बनाने वाले हैं, बेसिकली सेकेंड वेरिएबल जो हम बनाने वाले हैं वो है एक्सेस लिस्ट। तो आपको याद होगा मैंने एक्सेस करके ये डेटा टाइप बनाया था, राइट, जिसमें कि यूज़र था और एक्सेस था। तो अब मैं क्या चाहता हूँ, अगर आप ध्यान से देखोगे हम लोगों ने जो डैप बनाई थी तो वहाँ पे मैं क्या कर रहा था, जब मैं शेयर पे जाता था तो मैं शेयर में अपने जिन लोगों के साथ भी मैंने इमेजेस को शेयर किया है, जिन लोगों के साथ भी मैंने इमेजेस को शेयर किया है, उनकी मेरे पास एक लिस्ट आ जाती थी, राइट। तो वो लिस्ट कहाँ से आ रही थी? वो लिस्ट आ रही थी मेरे पास इसी एक्सेस वाली एरे से। तो मैं एक एक्सेस वाली एरे बनाऊंगा और इन सारे जो भी हमारे ये यूज़र, मतलब ये जो भी हमारे स्ट्रक्ट हैं, उनको इन एरेज में स्टोर कराता रहूँगा। तो मान लो कि मेरे पास कोई एड्रेस है ज़ीरो, जैसे हमारा क्वार्टी था, राइट, चलो ये क्वार्टी है, तो इस क्वार्टी ने मान लो कुछ एड्रेसेस को एक्सेस दिया, तो जिन एड्रेसेस को ये एक्सेस देगा उनकी इन्फॉर्मेशन इस एक्सेस लिस्ट में आ जाएगी। तो लेट्स से इसने किसी एबीसी एक्सेस, किसी एबीसी यूज़र को एक्सेस दिया था, डीईएफ को एक्सेस दिया था, जीएचआई को एक्सेस दिया था, और मान लो एमएनओ पे, एमएनओ पे एक्सेस दिया था। तो इन सब की एक्सेस आप देखोगे इस लिस्ट में मेंटेन होती रहेगी। तो इस लिस्ट को हम जब भी फेच करेंगे अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से, हमें इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि मैंने किस किस लोगों को, किन किन लोगों को एक्सेस दिया है। तो यही चीज़ एक्सेस लिस्ट कर रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्सेस में ट्रू या फॉल्स कुछ भी हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन the कि मैंने किसको एक्सेस दिया है, किसको एक्सेस नहीं दिया है। बट ये हमें लिस्ट बता देगी भैया आपने देखो इन लोगों को एक्सेस दिया हुआ है। फिर एक डेटा टाइप जो हम बनाएंगे वो होगा नेस्टेड डेटा टाइप। बार बार मैं डेटा टाइप क्यों बोल दे रहा हूँ यार, मतलब मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम होगा ओनरशिप वेरिएबल। तो ये बताएगा ओनरशिप। तो मान लो जैसे कि ये, जैसे कि मैंने आपको हर बार बोला भी है कि जब भी आप नेस्टेड मैपिंग सोचो तो उसको एक टू डी एरे के फॉर्म में सोचो। अब ये सारे बेसिक्स हैं यार, मैंने बहुत बार बताए हुए हैं, तीन स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के प्रोजेक्ट्स बनाए हुए हैं। अगर आपको ये बेसिक्स नहीं पता है तो प्लीज़ उन प्रोजेक्ट्स को देखो, तब आपको शायद ज़्यादा आइडिया लगे, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा डीप में अब नहीं जाऊँगा बेसिक्स के। तो आप इस नेस्टेड मैपिंग को एक टू डी एरे की तरह सोच सकते हो, जहाँ पे मैंने बोला भी था कि ये एड्रेस जो आपका होता है ये आपके, ये आपके रो बन जाते हैं और ये एड्रेस जो आपका होता है वो आपके कॉलम बन जाते हैं। तो यहाँ address one, address two, address three, ये हमारे ये वाला एड्रेस है और ये वाला एड्रेस हमारा address one, address two, address three है। अब मान लो एड्रेस वन ने एड्रेस, इस वाले एड्रेस वन ने इस वाले एड्रेस वन को एक्सेस दिया है। तो अगर एड्रेस वन एक्सेस दे रहा है कि भैया तुम मेरी इमेजेस देख सकते हो, तो यहाँ पे वो क्या कर देगा, ट्रू लिख देगा। इसी तरह से हम इसको फिलअप करेंगे। तो मान लो ownership of address one address two, मतलब एड्रेस वन ने एक्सेस दिया है एड्रेस टू को कि तुम मेरी इमेजेस देख सकते हो, तो ये ट्रू कर देंगे। ठीक उसी तरह से अगर मान लो एड्रेस टू ने कहा कि भैया एड्रेस थ्री मेरी इमेजेस को नहीं देख पाएगा, तो हम ओनरशिप को फॉल्स कर देंगे। ठीक इसी तरह से मान लो कोई ओनरशिप एड्रेस थ्री और एड्रेस वन के बीच में है, जहाँ पे एड्रेस थ्री कह रहा है कि भैया मैं एड्रेस वन को अपनी इमेजेस नहीं शो करूँगा, तो उस केस में हम यहाँ पे फॉल्स कर देंगे। अब आपके मन में हो सकता है कुछ लोगों के मन में क्वेश्चन आए कि यार आपने यहाँ पे भी ओनरशिप डिफाइन की है और इसके पिछले वाले जब आपने स्ट्रक्ट बनाया था तो वहाँ पे भी आपने इसी तरह से एक एक्सेस वाला ये बनाया हुआ है, राइट। आपके मन में अगर आया हो तो ये बेसिकली दोनों काम वही कर रहे हैं, दोनों ही काम यहाँ पे यही बता रहे हैं कि किसको एक्सेस है और किसको एक्सेस नहीं है। मगर मैंने ये क्यों बनाया है, मतलब मैंने ये चीज़ दो बार क्यों की है, ये अभी आपको समझ में आ जाएगा जब हम लोग अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को पूरी तरह से बना लेंगे, तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि मैंने क्यों दो बार एक्सेस को चेक किया है, ठीक है। बट अभी के लिए आप ये मान लो कि ये दोनों ही काम एक ही कर रहे हैं, मतलब ये दोनों ही डेटा टाइप एक ही चीज़ चेक कर रहे हैं कि किसी यूज़र को हमने एक्सेस दिया है कि नहीं। ये एक लिस्ट, ये एक एक्चुअली में स्ट्रक्चर के फॉर्म में चेक कर रहा है और ये एक टू डी, मतलब मैं टू डी नेस्टेड नहीं, टू डी एरे के फॉर्म में कर रहा है, या फिर मैं कहूँगा नेस्टेड मैपिंग के फॉर्म में कर रहा है कि एड्रेस वन ने एड्रेस वन को, एड्रेस वन ने एड्रेस टू को एक्सेस इमेजेस का दिया है कि नहीं दिया है। ओके, तो यही हम कुछ वेरिएबल्स अब बनाएंगे अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो यहाँ पे भाई पहला मैपिंग बना रहा हूँ मैं, ठीक है, और ये मैपिंग जैसे कि अभी आपको मैंने सब बता ही दिया है, तो जल्दी जल्दी अब बना लेते हैं स्ट्रिंग पे, ठीक है, जो यूआरएल हमारे स्टोर कराएगी। दूसरा मैपिंग भी नेस्टेड मैपिंग होगी, राइट, थिंग एड्रेस और ये फुल होगा, यहाँ पे होगा ओनरशिप, ठीक है, ये and then we will have another mapping. आप देख सकते हो मैपिंग डेटा टाइप बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है यार, अगर आपको ये आता है तो आप बहुत कुछ आराम से कर ले जाओ। ये देखो मैंने एक्सेस स्ट्रक्चर जो मैंने ऊपर बनाया हुआ है, मैंने उसी का एक एरे बना लिया है और यहाँ पे मैंने फिर से किया एक्सेस लिस्ट, और एक और मुझे नेस्टेड मैपिंग की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो वो क्यों पड़ने वाली है अभी आपको पता चल जाएगा, और अभी के लिए मैं बना दे रहा हूँ एड्रेस मैपिंग, मैपिंग और ये एड्रेस फुल। अब ये क्या करेगी, ये एक्चुअली में मेरे प्रीवियस स्टेट को, या फिर मैं कहूँगा जो प्रीवियस डेटा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन रखे। क्यों इसकी हमें ज़रूरत पड़ रही है? बेसिकली हम लोग यहाँ पे नोड जेएस ही नहीं यूज़ कर रहे हैं, हम कोई भी सर्वर नहीं यूज़ करने वाले। जैसे कि मैंने आपको शुरू में भी कहा था कि हमारी Blockchain पे ही हम पूरी तरह से डिपेंडेंट हैं, और क्योंकि हम अपनी Blockchain पे ही पूरी तरह से डिपेंडेंट हैं, तो हमें अगर अपने प्रीवियस स्टेट की इन्फॉर्मेशन भी रखनी है तो वो भी हमें अपनी Blockchain पे ही रखनी होगी। बट डेफिनेटली अगर मैं यहाँ पे नोड जेएस यूज़ कर रहा होता तो मैं उसको, उस इन्फॉर्मेशन को अपने सर्वर पे भी रख सकता था। बट अभी क्योंकि हम पूरी तरह से Blockchain बेस्ड प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो इसलिए मुझे ये भी इन्फॉर्मेशन अपने Blockchain पे ही रखनी होगी। क्यों रख रहा हूँ अभी ये चीज़ और क्लियर हो जाएगी जैसे ही हम लोग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कोड करने लगेंगे।
तो पहले तो एक फंक्शन बना लेते हैं जिसके थ्रू एक यूज़र ऐड कर पाएगा ना यूआरएल और जो भी इमेजेस उसको स्टोर करानी यूआरएल, ओके, एक्सटर्नल, और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा अपनी वैल्यू मैपिंग का, ठीक है, और यहाँ पे यूज़र को, और क्योंकि ये एक डायनेमिक एरे है, राइट, सो पुश करना पड़ेगा मुझे इस यूआरएल को। सेकेंड चीज़ मैं बना लेता हूँ फंक्शन अलाउ, जो कि अलाउ करेगा किसी को कि मैंने किसी को एक्सेस दिया है कि नहीं दिया है। तो जो भी यूज़र को मैं एक्सेस दूंगा मैं उसको यहाँ पे पास कर दूंगा यूज़र, और पब्लिक बना लेते हैं या फिर एक्सटर्नल भी आप कर सकते हैं, ठीक है, एक्सटर्नल। और यहाँ पे मैं जिसको भी ओनरशिप दूंगा मैं ओनरशिप वाली अपनी मैपिंग को यूज़ करूँगा और यहाँ पे ट्रू कर दूंगा। जो भी इस फंक्शन को कॉल कराएगा वो मैसेज डॉट सेंडर हो जाएगा और जिस भी यूज़र को उसने एक्सेस दिया होगा वो सेकंड एड्रेस हो जाएगा और उसको मैं यहाँ पे ट्रू कर दे रहा हूँ। अब यार यहाँ पे मैं एक चीज़ करूँगा, मैं यहाँ पे एक चीज़ ये करूँगा कि मैं नहीं चाहता कि मल्टीपल लोगों को, मतलब कि मैं ये नहीं चाहता कि मैं एक ही एड्रेसेस, एक एड्रेस को कई बार पुश करूँ। मतलब क्या है इसका अभी आपको समझ में आ जाएगा। अभी के लिए मैं एक चीज़ आपको करके बताता हूँ कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ, क्योंकि देखो यहाँ पे इस तरह से समझना कि मैंने इस यूज़र को क्या दे दिया है, एक्सेस दे दिया है। तो सीधी सी बात है, जब मैं इसे एक्सेस दूंगा तो मैं क्या करूँगा, मैं इसकी इन्फॉर्मेशन स्टोर कराऊंगा अपने एक्सेस लिस्ट में भी, राइट। तभी तो मुझे बाद में जब इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी कि मैंने किसको किसको एक्सेस दिया है तो इसके थ्रू मैं फेच करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, एक्सेस लिस्ट डॉट पुश और मैं एक्सेस यूज़र और यहाँ से इसको मैंने ट्रू किया कि मैंने भैया, अगर आप देखोगे मैंने इस एक्सेस लिस्ट का यूज़ किया, ठीक, और मैंने क्या किया, मैंने इस स्ट्रक्चर में इस चीज़ को पुश कर दिया। मैंने इस पूरे स्ट्रक्चर की, ये स्ट्रक्चर टाइप का है, राइट, एरे, तो मैंने पूरे स्ट्रक्चर को इस एरे में पुश कर दिया कि मैंने इस यूज़र को एक्सेस दिया है, दैट्स वाई ट्रू. ओके, अब देखो प्रॉब्लम इसमें लॉजिक में क्या हो जाएगी। अब मान लो कल मैंने इस यूज़र के एक्सेस को रिवोक कर दिया। अब इसको समझना, मैंने इस यूज़र को अभी एक्सेस दिया है, कल मैंने इसको रिवोक कर दिया कि भैया तुम मेरी इमेजेस नहीं देख पाओगे। तो प्रॉब्लम ये हो जाएगी कि जब मैं फिर से इसको अलाउ पे कॉल कराऊंगा तो ये एड्रेस, देखो जब मैं डिसअलाउ कराऊंगा तब क्या होगा, पहले इसको अच्छा समझते हैं तो शायद आपको ज़्यादा समझ आए। तो एक फंक्शन पहले बनाता हूँ डिसअलाउ, फिर आपको ये चीज़ थोड़ी ज़्यादा समझ में आए। और यहाँ पे जिस भी एड्रेस को मैं डिसअलाउ करूँगा वो फिर मेरे इमेजेस को देख नहीं पाएगा। तो पब्लिक, और अगेन मैं यहाँ पे ओनरशिप का यूज़ करूँगा, मैसेज डॉट सेंडर, ठीक, और यहाँ पे मैं करूँगा यूज़र, और इसको कर दूंगा फॉल्स। अब भाई क्योंकि मैंने इस यूज़र का ओनरशिप तो कैंसिल कर दिया, बट ये सेम चीज़ मुझे अपनी लिस्ट में भी मेंटेन करनी है, क्योंकि मैं लिस्ट को भी तो एक तरह से अपनी डैप में मेंटेन कर रहा हूँ, तभी तो मैं जब शेयर क्लिक करता हूँ तो मुझे लिस्ट पता चल जाती है कि अच्छा इन लोगों को मैंने एक्सेस दिया हुआ है। तो भैया मुझे इस पर्टिकुलर एड्रेस को, जो जिस यूज़र का मैंने एड्रेस जिसको मैंने रिवोक किया है, जो, जो मेरी इमेजेस को अब नहीं देख सकता, इसको भी अब मुझे यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो भैया मुझे क्या करना पड़ेगा, एक एरे रन करनी पड़ेगी, U I N T I equal to zero, I should be less than access list message dot sender dot length. तो भैया मुझे पूरी एरे छाननी पड़ेगी कि कहाँ पे है ये पर्टिकुलर एड्रेस, कौन सा address, if access list message dot sender, ठीक है, सेंडर डॉट यूज़र, ठीक है, मैं क्योंकि स्ट्रक्चर को एक्सेस कर रहा हूँ, राइट, एक्सेस लिस्ट मैसेज डॉट सेंडर में क्या है, हमारा स्ट्रक्चर ही तो है, तो मैं उस स्ट्रक्चर के यूज़र वाले डेटा को एक्सेस कर रहा हूँ। और अगर ये चीज़ यूज़र की इक्वल है, मतलब इस यूज़र के इक्वल है, तो मैं क्या करूँगा, मैं ओके एक चीज़ यहाँ पे और भी होगी, राइट, आई भी होगा, क्योंकि मैं एरे के भी तो डेटा को एक्सेस कर रहा हूँ। अगर भैया किसी को कन्फ्यूजन है तो मैं बता दे रहा हूँ मैं कर क्या रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो ये एक्सेस लिस्ट है, मेरा एक्सेस लिस्ट, तो मैं एक्सेस लिस्ट लिख रहा हूँ, एक्सेस लिस्ट, ठीक। अब मैं एक्सेस लिस्ट में पहले तो मैसेज डॉट सेंडर डालूंगा क्योंकि ये एक मैपिंग है, तो मतलब जो भी एड्रेस होगा फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पे मैंने एड्रेस की डेटा डाला, ठीक। फिर मैं क्या कर रहा हूँ, फिर मुझे भैया इस एरे को एक्सेस करना होगा ना, इसमें तो बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, तो मैं किस एलिमेंट को एक्सेस करना चाहता हूँ। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे लगाया एक करली ब्रेसेस और, क्योंकि अब ये जो एक्सेस लिस्ट है एक तरह से आप समझ सकते हो ये इसको पॉइंट कर रही है। अब मैं कहता हूँ कि भैया मुझे इस एरे के एड्रेस पे जाना है, मतलब इस एरे पे जाना है, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, वन लिखूंगा कि नहीं लिखूंगा। मैंने वन लिखा। अब मैं इस पर्टिकुलर एरे पे पॉइंट करने लगा। पहले ये पूरे पे पॉइंट कर रहा था, एक्सेस लिस्ट एड्रेस पूरे पे पॉइंट कर रहा था, इस पूरी मैपिंग पे पॉइंट कर रहा था, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे वन लगा दिया। जब मैंने वन लगाया तो मैं इस पर्टिकुलर एरे के एलिमेंट पे पॉइंट करने लगा। अब इस एरे एलिमेंट के पॉइंट करने के बाद भी तो मुझे इस यूज़र तक पहुंचना है कि नहीं पहुंचना है भैया, मैंने इसलिए यहाँ पे डॉट यूज़र लगाया है। समझ में आया? जो लोग कंफ्यूज हो रहे थे भैया क्या कर दिया मैंने, अब समझ में आ गया होगा, राइट। तो पहली चीज़ हमने क्या किया, हमने एक्सेस लिस्ट का यूज़ किया और इसमें एड्रेस डाला। कोई भी एड्रेस आप डाल सकते हो। अब उस एड्रेस से एसोसिएटेड हमें ये पूरी लिस्ट मिल गई। हमें पूरी लिस्ट चाहिए नहीं, हमें चाहिए लेट से ये डेटा, ये डेटा। तो अगर हमें ये डेटा चाहिए मतलब कि हमें सेकंड एलिमेंट पे पहुंचना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा सेकंड, क्योंकि ये इसको पॉइंट कर रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया इस ये चीज़ पूरे को पॉइंट कर रही है, पूरे लिस्ट को। तो मुझे सेकंड पे जाना था, मैंने सेकंड लिखा और मुझे इसमें इसको एक्सेस करना था। हो सकता है मैं इसको भी करूँ, बट अभी के लिए मुझे इसको एक्सेस करना है, तो मैंने लिखा डॉट यहाँ पे यूज़र, बस हो गया हमारा काम। समझ में आया ये चीज़? I hope अब ये चीज़ क्लियर हुई होगी, राइट। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे की है कि भैया जिस भी एड्रेस पे, मतलब जिस भी मैं एरे, मतलब जिस भी मैपिंग पे मैं चेक कर रहा हूँ, उसके एरे के यूज़र की वैल्यू और इस यूज़र की वैल्यू ट्रू है, उस केस में मैं क्या करूँगा, सीधी सी बात है, access list message dot sender I और डॉट यूज़र लगा के उसको फॉल्स कर दूंगा, सॉरी not access को फॉल्स, राइट, कि मैंने इस पर्टिकुलर यूज़र का एक्सेस रिवोक कर दिया, ठीक है। तो इसमें भी अगर आप एक चीज़ ध्यान से देखो तो मैंने इस यूज़र की, जो भी यूज़र था उसकी एड्रेस को डिलीट नहीं किया, क्योंकि मैं इसको डिलीट कर भी नहीं सकता, ये blockchain है, राइट। मैं डेटा को चेंज कर सकता हूँ, बट मैं इस एरे एलिमेंट को थोड़ी गायब कर दूंगा। अगर मेरी एरे एलिमेंट दस एलिमेंट का है, मान लो मेरी एरे जो है वो दस की है, टेन साइज़ की है, तो क्या मैं इसको नाइन कर दूंगा क्या? ये चीज़ तो पॉसिबल नहीं है, राइट, ये चीज़ बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उस एरे का एक डेटा पॉइंट चेंज कर रहा हूँ जो कि उसके एक्सेस को मैं फॉल्स कर दे रहा हूँ, ठीक है।
अब मान लो मान लो जिसको मैंने डिसअलाउ किया है, जिस यूज़र को, कल को मैं फिर से उसको अलाउ करना चाहता हूँ, तो अगर मैं उसको फिर से अलाउ करूँगा तो होगा क्या, उसका एड्रेस तो मैंने यहाँ से हटाया नहीं है, आप देख सकते हो मैंने डिसअलाउ में सिर्फ और सिर्फ उसके एक्सेस को फॉल्स किया था, तो फिर से उसका एड्रेस यहाँ पे पुश हो जाएगा। आप देख रहे हो, मैं फिर से उसके एड्रेस को यहाँ पे पुश कर दूंगा, because वो यूज़र को चेक करेगा, फिर उसके एक्सेस ओनरशिप को ट्रू करेगा, और फिर वो ये तो चेक ही नहीं कर रहा कि ये यूज़र पहले से प्रेजेंट है, तो ये इसको ऑलरेडी फिर से कर देगा, मतलब उसको फिर से एक एड्रेस को ऐड कर देगा और उस यूज़र की वैल्यू को ट्रू कर देगा। तो एक यूज़र है, मतलब वही एड्रेस जो पहले प्रेजेंट था, राइट, उसका हमने एक्सेस रिवोक कर दिया था, जैसे मान लो वो डी ई एफ था और उसके एक्सेस को हमने कर दिया था फॉल्स। अब हमने उसको फिर से एक्सेस यहाँ पे दे दिया, जिसकी वजह से होगा क्या कि ज़ीरो क्रॉस डी ई एफ को हो जाता है वैल्यू ट्रू, है ना। तो दो एड्रेसेस हो गए हमारे पास सेम वैल्यू के, और उनके जो एक्सेस पॉइंट है वो डिफरेंट हो गए। तो ये चीज़ सही नहीं है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग कहोगे कि सर आप ऐसा करते हैं ना, डी ई एफ की वैल्यू को ही चेंज कर देते, आप इसको ज़ीरो कर देते, कर सकते थे, बट तब भी हमारा जो एरे का लेंथ है वो तो हम तब भी नहीं चेंज कर पाते, राइट। तो मैंने दिमाग ये लगाया कि भैया ऐसा नहीं करते हैं, प्रीवियस डेटा को मेंटेन करते हैं। तो जस्ट लाइक नोड जेएस में आपके होता है ना, कुकीज़ होता है, सेशंस होते हैं, मैंने प्रीवियस डेटा को भी मेंटेन करने की सोची। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, मैं चेक करूँगा एक चीज़ और, if previous data message dot sender and user is true, अगर ये वैल्यू पहले से ट्रू है तो उस केस में क्या होगा, मैं यहाँ पे एक लूप रन करूँगा यहाँ पे, इसलिए मैंने कहा था ये Smart Contract हल्का सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, पहले मैं चेक कर रहा हूँ कि प्रीवियस डेटा पहले से ट्रू तो नहीं है। अगर पहले से ट्रू है, ये प्रीवियस डेटा का भी मतलब आपको समझ में आ जाएगा। Point I zero I should be less than access list gain message dot sender और dot length and then I plus plus, okay. और यहाँ पे मैं चेक करूँगा access list message dot sender I dot user equal to user है कि नहीं। अगर वो यूज़र है तो मैं फिर से क्या करूँगा, देखो मैं यहाँ पे यही चीज़ कर रहा हूँ। अब मैं सिंपली इस चीज़ को यहाँ से कॉपी करूँगा और ट्रू कर दूंगा, ओके। तो अगर आप इनिशियली देखोगे तो प्रीवियस डेटा तो फॉल्स होगा, क्योंकि बुल की वैल्यू ऑलरेडी फॉल्स है, तो पहले तो ये रन नहीं करेगा, पहली बार में ये रन नहीं करेगा। इसीलिए मैं एक और एल्स कंडीशन लगाऊंगा, ठीक है, एक एल्स कंडीशन भी मैं लगाऊंगा, एल्स। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको ट्रू करूँगा और फिर मैं प्रीवियस डेटा को, इस प्रीवियस डेटा को कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे इसको मैं, अब देखो इससे होगा क्या, जब पहली बार किसी को अलाउ किया जाएगा, पहली बार किसी यूज़र को अलाउ किया जाएगा तो ये तो ट्रू हो गया, फिर वो ये देखेगा तो ये तो फॉल्स हो जाएगा, है ना, क्योंकि पहली बार में तो जैसे कि मैंने बताया बुलियन वैल्यू स्टोर कर रहा है तो ये इनिशियली फॉल्स होती है बुलियन वैल्यू, तो ये फॉल्स हो जाएगा और ये रन नहीं करेगा, ये रन नहीं करेगा तो ये रन करेगा और इसको ट्रू कर दिया जाएगा और प्रीवियस डेटा को भी ट्रू कर दिया जाएगा कि मेरा प्रीवियस डेटा के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो ट्रू है।
अब मैंने मान लो इसी यूज़र को डिसअलाउ किया, ठीक है, डी एफ की बात करते हैं, चलो। तो अभी डी एफ को यहाँ पे आप देखोगे एक्सेस मिल गया, राइट, और इस चीज़ को आप हटा सकते हो, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, कंफ्यूज मत हो जाओ, ये ज़रूरत नहीं है। मान लो मैंने डी एफ को यहाँ पे एक्सेस दे दिया, ठीक, डी एफ को एक्सेस दे दिया और ये भी वैल्यू अब ट्रू हो गई है, ओके। अब मैंने मान लो डी एफ के एक्सेस को रिवोक किया, तो सीधी सी बात है फिर ओनरशिप को मैंने फॉल्स किया, फिर से मैंने इस लूप को रन किया और मैंने डी एफ को यहाँ पे कर दिया फॉल्स, ठीक। अब मैंने डी एफ को यहाँ पे फॉल्स किया तो डेफिनेटली सीधी सी बात है ये यहाँ पे भी फॉल्स हो ही गया होगा अब, राइट। ये चीज़ आपको समझ में आ रही है क्योंकि भाई स्टेट वेरिएबल है, तो मैंने वहाँ पे भी फॉल्स किया तो वहाँ पे भी अपने आप फॉल्स हुआ, अगर प्रीवियस डेटा अभी भी ट्रू है, राइट। अब जब नेक्स्ट टाइम मैं डी एफ को फिर से पुश करूँगा, फिर से मैं उसको एक्सेस देने की कोशिश करूँगा, तो ये फिर से ट्रू हो जाएगा और फिर ये चेक करेगा क्या प्रीवियस डेटा पहले से ट्रू है, वो कहेगा हाँ भैया प्रीवियस डेटा पहले से ही ट्रू है। तो वो कहेगा कि भैया अब इसको फिर से पुश मत करो, क्योंकि अगर फिर से पुश किया तो डबल एड्रेस हो जाएंगे। वो जाएगा और इसमें इस डेटा पॉइंट को वापस से तो, या फिर ये देखो मैंने एक गड़बड़ यहाँ पे मैंने खुद भी कर दी है, यहाँ पे पुश कर दिया मैंने, सॉरी फॉर that अगर आप लोग कंफ्यूज हुए हो तो। यहाँ पे मुझे ये नहीं करना था, मुझे यहाँ पे सिर्फ इसके एक्सेस को true, right, sorry for that, हाँ हो जाता है गड़बड़ किया, या मैंने गड़बड़ ये किया कि यहाँ पे मुझे आई रखना, ठीक है। तो बस मैंने इसके एक्सेस को जो मैंने पहले फॉल्स यहाँ पे किया था वापस से अब मैं यहाँ पे इसको क्लियर हो गया होगा गाइज, I hope. अगर अभी भी कोई कन्फ्यूजन तो यार एक बार फिर से वीडियो को हल्का सा रिवाइंड कर लेना, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप कहो तो एक शॉर्ट से फिर से एक बार बता ही देता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। एक जल्दी से करते हैं यार, जिसको भी लग रहा है कि यार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, थोड़ा सा आगे बढ़ जाओ यार, मगर ये चीज़ मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है, समझ में आनी चाहिए, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो एक थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ। तो बस अब एक बार लास्ट टाइम मैं अब ये फिर से बता रहा हूँ कि मैं कर रहा हूँ क्या कर क्या रहा हूँ। यहाँ पे मैं सिंपली लेट से डी एफ को एक्सेस देना चाहता हूँ। मैंने डी एफ को एक्सेस देने की कोशिश की तो ये चीज़ ट्रू हुई, बिल्कुल सही है। तो उसने देखा प्रीवियस डेटा क्या ट्रू है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इनिशियली ये फॉल्स होगा, तो ये यहाँ पे गया और इसने डी एफ को एक्सेस दे दिया, ठीक। ये चीज़ आपको अब समझ में आ गई होगी, राइट। डी एफ के अगर मैं एक्सेस पॉइंट की वैल्यू की बात करूँ तो वो भी ट्रू है इस समय, है ना। मैंने डी एफ का भैया मुझे गुस्सा आ गया, मुझे डी एफ पे मैंने कहा ये बदतमीज़ लड़का है, मुझे नहीं देना इसको एक्सेस। तो भैया मैंने क्या किया, फिर से मैंने डी एफ को खोज निकाला इस लूप के थ्रू और मैंने उसके एक्सेस को यहाँ पे फिर से रिवोक कर दिया, ठीक। और यहाँ पे जब मैंने किया तो सीधी सी बात है ये भी रिवोक हो ही गया है, राइट, ये भी फॉल्स हो ही जाएगा। और याद रखना अभी ये ट्रू ही था ना, ये चेंज नहीं हुआ है। अब मैंने कहा यार मेरा डीएफ तो बहुत अच्छा दोस्त है यार, जाने देते हैं ना यार, उसने गलती एक ही बार तो की है, क्या होता है। तो मैंने फिर से उसको एक्सेस देने की कोशिश की। अभी आप देखोगे मैंने एरे से उसका डेटा रिमूव नहीं किया है, ठीक है, बस उसकी इन्फॉर्मेशन को फॉल्स किया है। अब मैंने कहा यार यार मेरा दोस्त है ये, ऐसा कैसे मैं कर दूँ उसके साथ, तो मैं भैया गया ऊपर, मैंने फिर से उसको एक्सेस देने की कोशिश की तो डीएफ के पास फिर गया, मैंने इसको ट्रू किया। अब वो देखेगा क्या प्रीवियस डेटा में पहले से ही है कुछ, तो कहेगा ट्रू है, बिल्कुल ये देखो ट्रू है, तो वो इसी के अंदर चला जाएगा और वो सिंपली अब डीएफ के एक्सेस पॉइंट को यहाँ से ट्रू कर देगा।
अब देखोगे तो मैंने एरे में ना कोई डिलीशन किया, एरे में बस एक जगह मैनिपुलेशन किया, वो भी डॉट एक्सेस में। हो सकता है कि डेफिनेटली आप इससे कुछ और भी अलग तरह का लॉजिक बना सकते हो, दैट्स अप टू यू. ये मेरे दिमाग में क्लिक किया तो मैंने इस तरह से, ठीक है गाइस, आई होप आप ये चीज़ समझ में आई होगी। अब यहाँ पे दूसरा फंक्शन बनाएंगे जो कि हमारा डिस्प्ले फंक्शन होगा, जो कि हमारी सारी इमेजेस को डिस्प्ले करेगा किसी भी यूज़र की, जिसका भी हम एड्रेस यहाँ पे पास करेंगे। और ये भी हम एक्सटर्नल बना लेते हैं यार, एक्सटर्नल व्यू रिटर्न्स, और ये पूरी पूरी स्ट्रिंग को हमें रिटर्न करके देगा। तो यार ये होगा मेमोरी, अरे मेमोरी एंड भाई ये किया मैंने, तो यार थोड़े स्पेस भाई पहले तो मैं चेक कर लूँ भैया आपके पास एक्सेस है भी कि नहीं, आप मुँह उठा के चले आए हो मेरा डेटा देखने, तो पहले ये चेक कर लो यार। तो user equal to message dot sender है कि नहीं, और यहाँ पे मैंने किया ownership user message dot sender ना। मैं अब ओनरशिप को भी चेक करूँगा, इसलिए मैंने इसको बनाया भी था। आप चाहो तो इक्वल टू ट्रू लगाओ, नहीं भी लगाओगे तो काम बन जाएगा, बिकॉज इसमें ऑलरेडी बुलियन वैल्यू ही स्टोर है, राइट। अदरवाइज हम यहाँ पे थ्रो कर देंगे error, you don't have access, ठीक है। और अगर सब कुछ सही रहा तो हम उस यूज़र की जो मैपिंग में हमने सारा डेटा स्टोर किया था वो सब कुछ पे रिटर्न कर देंगे। क्लियर है गाइस, राइट। और एक लास्ट में एक और फंक्शन बनाएंगे, इसका नाम होगा शेयर एक्सेस, जो कि हम शेयरिंग के, हम जिसको जिसको शेयर करना चाहते हैं, जिसको भी मतलब जिसके साथ भी शेयर किया है उसकी लिस्ट को फेच करने के लिए। तो मैं यहाँ पे पब्लिक और यहाँ पे व्यू गेन रिटर्न्स एक्सेस, और यहाँ पे मैंने किया मेमोरी, और अब मैं करूँगा रिटर्न, और एक्सेस लिस्ट को जो मैंने बनाई थी बड़ी मेहनत से, मैं भैया उस पूरी लिस्ट को यहाँ से रिटर्न। ओके गाइस, तो इस तरह से आप देखोगे हमारा ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। एक बार जल्दी से आपको ये रन करके भी दिखा देता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन आपको ना रहे। तो अभी के लिए मैं कर रहा हूँ, आप देखोगे डिप्लॉय, ठीक। फिर देखोगे आप यहाँ पे मैं जाता हूँ ऐड पे, तो मैं कुछ पहले यूआरएल ऐड करता हूँ। मैं इसी को एड्रेस को कॉपी कर रहा हूँ, सेम एड्रेस, और यहाँ पे देते हैं, और यहाँ पे मैं लेट से एक A B C U R L transact कर देता हूँ। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल है, बिल्कुल सक्सेसफुल है। और एक इसी एड्रेस ने दो इमेजेस को मान लो स्टोर कराया। डेफिनेटली अभी इमेजेस अपलोड हमने नहीं किए हैं, बट आप मानते हुए चलो कि हो रही हैं, तो ट्रांजैक्ट, तो दो इमेजेस इसने अपलोड करा दी हैं। चेक कर सकते हैं हम लोग उसे। तो डिस्प्ले पे जाएंगे तो देखना ये दोनों यूआरएल को हमें फेच करके दे देगा, एबीसी और डीईएफ। आई होप आपको दिख रहा होगा, एबीसी और डीईएफ इसने हमें रिटर्न कर दिया। हल्का सा जूम कर देता हूँ आपकी सहूलियत के लिए। देखो अब एबीसी और डीएफ इससे हमें रिटर्न कर दिया, मतलब कि इस यूज़र ने जो जो इमेजेस स्टोर की थी उसकी इन्फॉर्मेशन हमारी Blockchain पे आ चुकी है। अब मान लो ये यूज़र किसी को एक्सेस देना चाहता है, तो ये इस अलाउ वाले बटन को यूज़ करेगा। तो मैं यहाँ से मान लो इसको एक्सेस दे रहा हूँ ए बी एट को, मैंने इसका एड्रेस कॉपी किया और मैं गया अलाउ पे, मैंने अलाउ किया। तो अब तो अब इस यूज़र को इस भाई साहब का एक्सेस मिल चुका है, और ये चीज़ हम चेक भी कर सकते हैं। तो ये यूज़ भाई साहब अगर जाएंगे अपना, अब ये भाई साहब बेसिकली अगर जाएंगे और इसको कॉल करेंगे, कहाँ गया भाई, डिस्प्ले वाला, ये रहा डिस्प्ले। इसको जब ये कॉल करेंगे, क्योंकि अब इनकी ओनरशिप हो चुकी होगी ट्रू, क्योंकि जब इनको अलाउ किया गया था तो इनकी ओनरशिप हो गई थी ट्रू, तो ये इनके, इन भाई साहब का, इन यूज़र का भी डेटा देख पाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इनको कॉल कराऊंगा और आप देखोगे ये इसने ए बी सी और डी एफ रिटर्न कर दिया है, जो कि इस एड्रेस का डेटा था, राइट, ज़ीरो फाइव बी का। अगर आप इसका खुद का एड्रेस देखोगे, इसने तो कुछ अपलोड कराया नहीं है, तो आप देखना यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा। ओके, ये प्रॉब्लम इसलिए हो रही है I think क्योंकि मैंने गलत अकाउंट को सेलेक्ट किया हुआ है, तो मुझे इस अकाउंट को सेलेक्ट करना चाहिए था, सॉरी फॉर that. अब मैं करूँगा डिस्प्ले, तो आप देखोगे इन भाई साहब को एक्सेस नहीं है। और सेम अगर आपको कन्फ्यूजन है तो मैं वापस से कॉपी करूँगा, फिर से इस एड्रेस को पेस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं ज़ीरो इन भाई साहब का डेटा एक्सेस करने वाला हूँ इस अकाउंट से, आप देखना। तो मैंने किया डिस्प्ले, तो आप देख सकते हो कि इसने इन भाई साहब का भी अकाउंट का डेटा शो कर दिया है। तो ज़ीरो फाइव बी थ्री ने जिसको एक्सेस दिया था सिर्फ वही उनका डेटा देख सकता है। और ये चीज़ भी आप चेक कर सकते हो। अगर मान लो इस अकाउंट ने ये कोशिश की होती यही चीज़ करने की, ज़ीरो फाइव बी डी इस पर्टिकुलर एड्रेस के डेटा को एक्सेस करने की, तो आप देखोगे ये हमें रिवर्ट कर दे रहा है, you don't have access, right. The transaction has been reverted to the initial state and the you don't have access. Okay, तो इस तरह से ये चीज़ वर्क कर रही है। अब मान लो मैं एक्सेस लिस्ट को चेक करना चाहता हूँ, ये आप देखोगे, इसलिए हमारे शेयर एक्सेस को चेक करना चाहता हूँ, तो मुझे वापस से जाना पड़ेगा ज़ीरो फाइव बी थ्री पे और ये कॉल करेगा शेयर एक्सेस पे। तो आप देखोगे ज़ीरो फोर बी एट जिसको इसने एक्सेस दिया था उसकी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ट्रू आ रही है, देख रहे हो आप, ट्रू आ रही है। तो इसने इसको एक्सेस दिया भी था और ये चेक भी कर पा रहा था। अब मान लो मैं इसका एक्सेस रिवोक करना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इस एड्रेस को यहाँ से कॉपी करूँगा, भैया का मैं एड्रेस को रिवोक कर दूँ, डिसअलाउ। तो अब मैं शेयर एक्सेस पे जब क्लिक करूँगा तो आप देखोगे शेयर एक्सेस में इनकी वैल्यू हो चुकी है फॉल्स। पहले ये ट्रू थी, अब ये हो चुकी है फॉल्स। अब कल को मैं वापस से इनको एक्सेस देना जब चाहूँगा तो मैं फिर से कॉपी करूँगा और फिर से यहाँ पे इनको अलाउ के लिए एक्सेस दूंगा, तो अब इनका एड्रेस फिर से पुश नहीं होगा, अब ये वैल्यू बस ट्रू हो जाएगी। मैंने किया शेयर एक्सेस और आप देख सकते हो, तो इससे क्या हुआ, डबल टाइम हमारी एरे में सेम डेटा स्टोर नहीं हुआ। क्लियर है गाइस? I hope अब पूरी तरह से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर अभी भी नहीं हुई है, बस यही कहूँगा एक बार थोड़ा सा रिवाइंड करके एक बार अपने से ट्राई करना, क्लियर हो जाएगा। मैंने कोशिश की है वैसे कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं अपने वी एस कोड पे, जहाँ पे अब हम लोग अपने रिएक्ट जेएस के थ्रू इस चीज़ का फ्रंट एंड डेवलप करेंगे। तो चलिए अब इंस्टॉल करते हैं कुछ डिपेंडेंसीज जो कि हमारे जी ड्राइव 3.0 को बनाने में हेल्प करेंगी। तो पहली डिपेंडेंसी जो होगी वो होगी हमारी Hardhat, जिसको हम इंस्टॉल कर लेंगे। तो dash dash save dash dev और यहाँ पे Hardhat एट टू पॉइंट, मैं भाई इस वर्जन को यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है।
इंस्टॉलेशन के लिए, ताकि आपको भी ये मैं बता दे रहा हूँ ताकि कभी फ्यूचर में अगर आपका कोड ब्रेक कर रहा है तो भाई आपको यही वर्जन यूज़ करना है, ठीक है। बट फिलहाल परेशान मत होइए, इतनी जल्दी नहीं करेगा, बट स्टिल मैंने ये चीज़ सीखी है कि भैया ब्रेक करे, तैयारी के साथ रहो। ओके, तो चलिए इसको इंस्टॉल होने देते हैं और उसके बाद मैं इसको आगे प्रोसीड करता हूँ। ओके, तो ये वाला इंस्टॉलेशन तो हमारा हो गया है। अब यहाँ पे मैं करूँगा N P X Hardhat, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इंटर कर लेना है क्रिएट अ जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट पे ही, enter enter and then enter, ठीक है। और जैसे आप ये चीज़ करोगे आपको ये कुछ एक्स्ट्रा डिपेंडेंसीज के बारे में बोलेगा इंस्टॉल करने को, तो सिंपली यहाँ से कॉपी कर लेना आप और इन एक्स्ट्रा डिपेंडेंसीज को भी इस तरह से प्यारे तरीके से इंस्टॉल कर लेना। ओके, तो यहाँ पे हमारा Hardhat इंस्टॉल हो गया है। अब मैं इंस्टॉल करूँगा क्रिएट रिएक्ट ऐप को, npm install right create react app. Okay, और अब मैं यहाँ पे करूँगा npx create react app और मैं अपने फोल्डर का नाम रख रहा हूँ क्लाइंट। डेफिनेटली ये आपकी मर्जी है, बट क्लाइंट सूटेबल रहता है तो मैं यहाँ पे क्लाइंट फोल्डर क्रिएट करूँगा। ओके, तो हमारा इंस्टॉलेशन अब कंप्लीट हो गया है और इस चीज़ को एक बार चेक कर लेते हैं। करूँगा क्लाइंट, क्लियर कर देते हैं सब, फिर मैं करूँगा npm start. भाई अगर सब कुछ सही रहा तो हमारे रिएक्ट जेएस रन करेगा, हमारा लोकल होस्ट रन करने लगेगा और हमारे पास एक रिएक्ट की एप्लीकेशन लोगों के साथ शो होने लगे। देखते हैं ये शो हो रही है कि नहीं वैसे। ओके नाइस, तो आप देख सकते हो हमारी रिएक्ट एप्लीकेशन पूरी तरह से अब रेडी है। तो आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, वो ये है कि हम लोग जो भी डिप्लॉयमेंट होगा अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का वो हम लोग Hardhat की नोड पे करेंगे। तो जैसे गनाश एक लोकल Blockchain होती है, राइट, उसी तरह से Hardhat का एनवायरनमेंट भी हमें एक लोकल Blockchain रन करने को देता है जो कि हमारे सी एल आई पर रन करती है। तो अगर हम उसे रन करना होता है हमें सिंपली लिखना होता है N P X Hardhat और नोड। तो जैसे ही आप ये कमांड लिखते हो आपकी Blockchain जो है वो रन करना शुरू हो जाती है और इस ट्यूटोरियल के थ्रू आउट हम लोग इसी इसी Blockchain पे अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करेंगे। तो आप देखोगे जैसे ही मैंने ये Blockchain रन की तो आप देखोगे यहाँ पे कई सारी अकाउंट्स आ गए और उनसे एडिट प्राइवेट किया गई और इन्हीं अकाउंट्स को हम लोग अपने मेटामास्क में भी यूज़ करेंगे। तो इसलिए मैं आपको एक बार बस दिखा देता हूँ कि किस तरह से आप इन अकाउंट्स को अपने मेटामास्क में इंपोर्ट कर सकते हो। तो जैसे कि मान लो मैं यहाँ से कोई एक रैंडम अकाउंट चूज़ कर लेता हूँ, I hope वो मैंने पहले से इंपोर्ट ना किया हो, तो मैं उसकी प्राइवेट की, ना कि मैं अकाउंट, मैं प्राइवेट की को यहाँ से कॉपी करूँगा। मैं यहाँ पे जाऊँगा क्रोम पे और मैं अपने मेटामास्क में उस इनका इस अकाउंट को इंपोर्ट करूँगा। बट इंपोर्ट करने से पहले आपको ये भी देखना होगा कि आपके पास Hardhat है कि नहीं आपके मेटामास्क में। अगर आपके पास Hardhat नहीं है तो आपको सिंपली क्या करना होगा, सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में आपको जाना होगा नेटवर्क्स में और यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा ऐड नेटवर्क पे। अब देखो मेरे केस में मेरे पास Hardhat है तो मैं ऐड नेटवर्क पे नहीं क्लिक करूंगा क्योंकि मुझे आपको कॉन्फ़िगरेशन दिखानी है जो आपको फिल आउट करनी है। तो आप ऐड नेटवर्क पे क्लिक करना। मैं अभी Hardhat पे क्लिक कर रहा हूँ। मैं इसलिए क्लिक कर रहा हूँ ताकि आप जो भी मेरा डेटा है उसे आप कॉपी पेस्ट कर लो अपने भी आ, उसमें, मतलब अपने भी ऐड नेटवर्क वाले टैब में। तो जैसे ही आप ऐड नेटवर्क वाला टैब ओपन करोगे आपके सामने एक ब्लैंक इस तरह का एक वो आ जाएगा फॉर्म और आपको सिंपली जो ये इन्फॉर्मेशन मेरी स्क्रीन पे दिख रही है वो अपने भी फॉर्म में फिल आउट कर देनी है। तो Hardhat नेम आप देना चाहो तो ये दे दो, ये आर पी सी यू है, इसे गलत मत करना, और ये चेन आईडी है, इसे भी गलत मत करना, और इसमें आप कुछ भी दे सकते हो, ये भी एक टोटल ऑप्शनल फील्ड है। तो ये सारी फील्ड्स आपको फिल आउट करनी है। जैसे ही आप फिल आउट करोगे आपको ऐड नेटवर्क पे क्लिक करना है और आपका Hardhat का नेटवर्क भी यहाँ पे रेडी हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि जब तक आपका N P X node run नहीं करेगा तब तक ये कनेक्ट नहीं करेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका पास Hardhat रन होते रहना चाहिए, N P X Hardhat node run, N P X Hardhat node करके, फिर इसके बाद आप इसको फिल आउट करेगा, अदरवाइज ये इशू क्रिएट कर सकता है। अब आपको क्या करना होगा, जब आप Hardhat को इंपोर्ट कर लोगे, मतलब ऐड कर लोगे, तो आपके पास हो सकता है कि जो अकाउंट्स शो करे वो एम्प्टी अकाउंट्स हो। तो जैसे कि आपके अकाउंट्स में अगर मैं दिखाऊं तो आपके अकाउंट हो सकता है एम्प्टी हो। जैसे अभी यहाँ पे आप देखोगे मेरे अकाउंट में इतने सारे ईथर दिखा रहे हैं, बट हो सकता है कि आपके अकाउंट अभी एम्प्टी दिखा रहे हो। तो उस केस में आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना होगा, इंपोर्ट अकाउंट पे क्लिक करना होगा, और जो प्राइवेट की अभी हम लोगों ने कॉपी की थी उसको सिंपली यहाँ पे पेस्ट करना होगा और यहाँ पे इंपोर्ट कर देना होगा। तो जैसे ही आप इंपोर्ट करोगे आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे शो होने लगेगा, साथ ही साथ उससे रिलेटेड जो भी ईथर्स हैं वो भी यहाँ पे शो होने लगेंगे। तो ये चीज़ बस आपको करनी है क्योंकि हम इसका यूज़ करेंगे अपने मेटामास्क में। तो जैसे कि मैंने बोला हम लोग पूरा डेवलपमेंट Hardhat पे ही करने वाले हैं, तो यहीं पे हम अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करेंगे, तो इसलिए हमारे अकाउंट में कुछ ईथर्स होने चाहिए, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे आपको इंपोर्ट करके दिखा दिया है। तो आप भी अपने अकाउंट में ऐसे कर लेना, अपने मेटामास्क में ऐसे कर लेना, ओके। और अब अपनी रिमिक्स आईडी से मैं ये कॉन्ट्रैक्ट कॉपी कर लूँगा, सिंपली गोइंग बैक, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर में, लॉग डॉट सॉइल में, लॉग डॉट सॉल में, और यहाँ पे मैं कर दूँगा इसे पेस्ट। तो ये हो गया हमारा कॉन्ट्रैक्ट रेडी। ये सारी चीज़ें चाहो तो हटा दो, क्वालिटी वालिटी है, और सेव कर लेते हैं इसे। अब यहाँ से इसका नाम भी थोड़ा चेंज कर देते हैं और इसका नाम रख देते हैं यहाँ पे भी अपलोड, ओके। तो ये हो गया हमारा कॉन्ट्रैक्ट। अब यार यहाँ पे अगर आपको ये डिलीट करना है टेस्ट फोल्डर तो आप डिलीट कर सकते हो, because इसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और हमारे स्क्रिप्ट्स डिप्लॉय डॉट जे एस में सिंपली ये कोड अभी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, Github की लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप ये सिंपली कोड पेस्ट कर देना। तो बेसिकली यहाँ पे कुछ कर नहीं रहे, यहाँ पे हम लोग सिंपली डिप्लॉय करने का अपना यहाँ पे स्क्रिप्ट रख रहे हैं, ठीक है, मतलब स्क्रिप्ट लिख रहे हैं। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करूंगा, इसका इंस्टेंस क्रिएट करूंगा। ठीक इसी तरह से अपने Hardhat कॉन्फ़िगरेशन में भी एक चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे मैं ये पेस्ट कर दे रहा हूँ। डेफिनेटली आप यहाँ पे वर्जन चेंज करना चाहो तो चेंज करके लेटेस्ट वर्जन भी रख सकते हो, ये आपकी मर्जी है। मैं ऐसे ही बस यहाँ पे लिख रहा हूँ नाइन, वैसे कुछ भी लिखो कोई अभी ज़्यादा फर्क पड़ने नहीं वाला है। और यहाँ पे आप देखो कि मैंने एक नई चीज़ ऐड की है जो कि पाथ्स है। बेसिकली ये मेक श्योर करेगी जो हमारे आर्टिफैक्ट्स हैं, जब भी हम कंपाइलेशन करेंगे तो हमारा जो ए बी आई और बाइट कोड है वो किस जगह पे फोल्डर क्रिएट हो। तो अभी आप देखोगे तो जब हमारा एक कंपाइलेशन होगा, जब हम लोग अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करेंगे, कंपाइल करेंगे, बेसिकली जब कंपाइल जब डिप्लॉय करेंगे तो अपने आप ही वो पहले कंपाइल होगा। तो कंपाइलेशन के दौरान आप देखोगे क्लाइंट फोल्डर के अंदर ही, जैसे कि यहाँ पे लिखा है क्लाइंट फोल्डर के अंदर, सोर्स फोल्डर के अंदर, जो कि ये फोल्डर है, यहीं पे हमारा एक आर्टिफैक्ट्स फोल्डर भी क्रिएट हो जाएगा। तो ये तो हो गया भाई बेसिक सेटअप जो हमें करना था, ठीक है।
और इसको भी अब क्लोज कर देते हैं। अब जो हमारा काम होगा वो हमारा सब कुछ अपने क्लाइंट फोल्डर के अंदर होगा। क्लाइंट फोल्डर के अंदर भी आपको जाना है अपने सोर्स फोल्डर के अंदर, ये आप देख रहे हो। और इस सोर्स फोल्डर के अंदर हम एक फोल्डर और बनाएंगे, मतलब बेसिकली एक फोल्डर क्या, इसके अंदर बहुत, इस फोल्डर के अंदर बहुत सारे फोल्डर्स बनाएंगे। और ये मैं शुरू में ही बना दे रहा हूँ ताकि हम लोग ईजिली बस फिर उसको यूज़ करें और कोई इशू ना हो। तो कंपोनेंट्स फोल्डर, और इस कंपोनेंट्स फोल्डर के अंदर मैं कई सारे कंपोनेंट्स बनाऊंगा। तो यहाँ पे एक कंपोनेंट होगा हमारा फाइल अपलोड डॉट जे एस, ठीक है। दूसरा कंपोनेंट होगा हमारा यहाँ पे डिस्प्ले डॉट जे एस। अब ये सारे कंपोनेंट्स कैसे वर्क करते हैं मैं सब कुछ बताऊंगा, don't worry about it. और तीसरा कंपोनेंट होगा हमारा यहाँ पे मॉडल डॉट जे, और इनसे इनसे रिलेटेड सारी सी एस एस फाइल भी यहीं पे डाल देते हैं। तो डिस्प्ले डॉट सी एस एस, ठीक है, और यहाँ पे दूसरा डाल देते हैं मॉडल डॉट सी एस एस, तीसरा डाल देते हैं अपना यहाँ पे अगर आप देखोगे फाइल अपलोड, राइट। भाई ये सारी सी एस एस फाइल हम लोग रेडी कर लेते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे मैंने सी एस एस में सारा कोड भी पेश कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हो। Github में इसकी भी लिंक मैं शेयर कर दूंगा, मतलब Github में सारी <laughs> लिंक मैं एक्चुअल में शेयर कर दूंगा। तो ये सारी चीज़ें भी आप Github से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ें मैं इसलिए कर दे रहा हूँ जल्दी जल्दी ताकि you know time waste ना हो हमारा। अब जल्दी से सारे कंपोनेंट्स को भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मैं बनाऊंगा मॉडल कंपोनेंट को, एक्चुअली not model, modal होता है, राइट। मैं प्रोनाउंसिएशन बहुत ही ख़राब है मैं, तो ये है और ये मैंने किया रिटर्न। अभी इन सब चीज़ों में हम सारी चीज़ें डालेंगे, बट अभी के लिए मैं बस इसलिए कर रहा हूँ ताकि जल्दी जल्दी हमारा ये काम। एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट राइट, और यहाँ पे किया मैंने कॉपी, और यहाँ पे किया पेस्ट। अब मॉडल की जगह क्या हो जाएगा डिस्प्ले, यहाँ पे भी हो जाएगा डिस्प्ले। ठीक उसी तरह से आ जाएंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे और वहीं यहाँ पे भी हो जाएगा, क्या कर रहा हूँ, पागल हो गया मैं भाई, पागल हो गया हूँ। तो यहाँ पे हो जाएगा भाई फाइल अपलोड, इतना बड़ा कौन लिखे, मैं करूँगा कॉपी आनू मैं, और मैंने किया इसको भी सेव। ओके, तो ये तो हो गया हमारे सारे कंपोनेंट्स रेडी, ताकि झंझट ना रहे यार बाद में फिर कंपोनेंट्स बनाने का। सिंपली हम लोगों ने ये सारी चीज़ें कर ली। अब ऐप डॉट जे एस में जाते हैं और भैया ये जितना भी कोड लिखा है इन सब चीज़ों को उड़ा देते हैं, इन सबको हमें कोई काम नहीं है। और ये सारी चीज़ें मैंने की उड़ा दी। ओके, तो ये भी उड़ा दो यार यहाँ से, इसका भी। तो यार अभी के लिए जो सबसे पहला काम मुझे करना होगा वो है कि अपने N P x Hardhat की नोड को रन करना होगा। तो पहले क्या करते हैं, एक एक कंपोनेंट को उठाते हैं, उनको डिज़ाइन करते हैं। तो हमें मोडाल की ज़रूरत पड़ेगी तो मोडाल को भी डिज़ाइन कर लेंगे। पहले मोडाल को ही डिज़ाइन या तो कर लेते हैं और फिर हम अपने फाइल अपलोड कर लेंगे। क्या करना चाहिए, पहले मोडाल करना चाहिए, पहले फाइल अपलोड करना चाहिए, पहले फाइल अपलोड करना चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि फाइल अपलोड करेंगे तो ठीक हो जाएगा। तो ये कर लेते हैं और इसको भी हटा देते हैं, अभी इसकी भी ज़रूरत नहीं है। अपलोड ऑल सॉल को रहने देते हैं ताकि कोई कन्फ्यूजन हो तो हम भैया इसको यहाँ पे रिफर कर सकें। ऐप डॉट जे एस में अब सबसे पहले हमें जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट है वो है ए बी आई की, और ए बी आई हमें मिलेगा भैया अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करके ही। तो यार यहाँ पे मैं देखो इसको क्लिक कर रहा हूँ, स्प्लिट कर रहा हूँ अपने टर्मिनल को, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने अपने टर्मिनल को फिर से स्प्लिट किया है।
और यहाँ पे मैं रन करूँगा Ganache, sorry not Ganache, actually मैं Hardhat की ही लोकल नोड को यहाँ पे रन करूँगा, ठीक है। जैसे कि आप जब Truffle यूज़ करते हो तो गनाश रन करते हो, राइट, गनाश सी एल आई का ऑप्शन होता है, गनाश जी यू आई का ऑप्शन होता है, बट मैं यहाँ पे Hardhat की ही नोड को रन करना चाहता हूँ, तो मैं बस उसको यहाँ पे रन कर लूँगा। तो मैं करूँगा N P X Hardhat और यहाँ पे करूँगा मैं नोड। तो इससे हमारी Hardhat की blockchain एक लोकल blockchain रन करना शुरू हो जाएगी और इसी blockchain पे फिर मैं क्या करूँगा, अपने Smart Contract को डिप्लॉय कर दूंगा। तो आप देखोगे अगर तो यहाँ पे आपके पास सारे अकाउंट्स आ जाएंगे, ठीक है, ये देख सकते हो कई सारे अकाउंट्स हैं, इन्हीं को अभी हम मेटामास्क में इंपोर्ट कर लेंगे ताकि हम इनका यूज़ कर सकें। अब यहाँ पे जब ये चीज़ हो जाएगी, हमारे वाला काम हो जाएगा, तो हमें सिंपली क्या करना होगा, अपने Smart Contract को डिप्लॉय करना होगा। तो मैं लिखूंगा N P X Hardhat और हमने टेस्ट कर ही लिया है तो I think कोई इशू नहीं आना चाहिए। N P X Hardhat और यहाँ पे रन, यहाँ पे डैश डैश नेटवर्क, और क्योंकि लोकल होस्ट पर रन करेगा तो लोकल होस्ट, और हमारी स्क्रिप्ट किस में है, स्क्रिप्ट्स फोल्डर के अंदर, राइट, स्क्रिप्ट्स फोल्डर के अंदर डिप्लॉय डॉट जे एस हमारे डिप्लॉयमेंट माइग्रेशन स्क्रिप्ट जो है, बेसिकली अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखोगे आप ये स्क्रिप्ट फोल्डर के अंदर डिप्लॉय डॉट जे एस, तो इसको मैं डिप्लॉय कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे हमारा Smart Contract डिप्लॉय हो जाएगा। देखो पहले ये कंपाइल हुआ, पहले डिप्लॉयमेंट के पहले हमेशा कंपाइलेशन होता है, तो आप देखोगे और ये हमारा डिप्लॉयड कोड यहाँ पे आ गया है, ठीक है, जीरो फाइव एफ बी। और ये कोड क्यों आ रहा है, ये कोड इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने इसके लिए इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं अपने यहाँ पे, क्या नाम है, डिप्लॉय डॉट जे एस में, अगर आपको दिखाऊँ तो, वरना ये नहीं आता। यहाँ पे आप देख रहे हो ना, मैंने कंसोल कराया है इसीलिए ये कंसोल हो रहा है, अदरवाइज़ ये नहीं कंसोल होता। तो इसलिए मैंने आपको दिखा भी दिया ताकि कभी कन्फ्यूजन ना हो आपको फ्यूचर में भी। तो आप यहाँ देखोगे ये हमारा पूरा कोड, हमारा एड्रेस आ गया कॉन्ट्रैक्ट का, और यहाँ पे ये डिप्लॉय भी हो चुका है। ओके, अच्छा, अब इस चीज़ को क्योंकि मैं करने वाला हूँ और ये एक कन्फ्यूजन हो सकता है आपको इन फ्यूचर, तो मैं इस चीज़ को पहले ही क्लियर कर देता हूँ। तो यार ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर आपने अपना वी एस कोड बंद किया है ना, अगर आपने अपना वी एस कोड बंद किया या फिर आपने अपना टर्मिनल बंद किया, तो ये याद रखना आपका ये जो गनाश, मतलब बार बार मेरे मुंह से गनाश निकल रहा है, ये जो नोड है, राइट, ये जो Hardhat की लोकल नोड है, ये लोकल नोड है। तो जब भी आप अपने टर्मिनल को बंद करोगे या फिर अपने वी एस कोड को बंद करोगे तो ये blockchain एक तरह से आप डिस्ट्रॉय कर रहे हो। तो उस केस में आपको रीडिप्लॉय करना पड़ेगा अपने Smart Contract को। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हो सकता है कि आप लोग ये ट्यूटोरियल कर रहे हो और बीच में आपने छोड़ दिया, मतलब छोड़ दिया अंदर से आपने कहा यार चलो थोड़ी देर बात करते हैं, तो उस केस में अगर आप फिर से इसको रीडिप्लॉय नहीं करोगे तो भैया आपके पे एरर आएगा। तो अगर बाई चांस आप इस टर्मिनल को बंद करते हो किसी भी वजह से, वी एस कोड को बंद करते हो किसी भी वजह से, तो रीडिप्लॉय करना और रीडिप्लॉय के बाद जो Smart Contract का एड्रेस आएगा उसको फिर पेश करना, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैंने शुरू में ही बता दिया, तो प्लीज़ कमेंट में मत करना यार ये क्यों हो रहा है ऐसा, ठीक है। तो जैसे ही आप देखोगे मैंने ये चीज़ डिप्लॉय की, कंपाइलेशन हुआ, कंपाइलेशन के बाद आप देखोगे आर्टिफैक्ट्स फोल्डर के अंदर कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर आ गया है और इसमें देखो अपलोड डॉट जेसन भी आ गया है, राइट। और यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी भी थी, अगर आपको याद हो, Hardhat कॉन्फ़िगरेशन फाइल में मैंने यही चीज़ लिखी थी कि यहाँ पे कि आर्टिफैक्ट क्लाइंट फोल्डर के अंदर, सोर्स फोल्डर के अंदर आर्टिफैक्ट्स को क्रिएट करना। तो देखो यही हुआ है, आर्टिफैक्ट्स आया, सोर्स कहाँ पे है, क्लाइंट के अंदर, क्लाइंट क्लाइंट के अंदर सोर्स, सोर्स के अंदर आर्टिफैक्ट्स, आर्टिफैक्ट्स के अंदर कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर है, मतलब आर्टिफैक्ट्स के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन है कॉन्ट्रैक्ट्स अपलोड डॉट जेसन के बारे में। और ये अपलोड डॉट जेसन क्या है, ये अपलोड डॉट जेसन भैया आपके ABI को और आपके बाइट कोड को कंसिस्ट करता है। और इसके बारे में भी भैया मैंने बहुत बार बताया हुआ है, ऐसा मत कहना कि नहीं बताया है। जब भी आपका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय होता है, सॉरी कंपाइल होता है, तो दो पार्ट्स में स्प्लिट होता है, ABI में आप जो यहाँ पे देख सकते हो ABI, और दूसरी चीज़ आपका बाइट कोड, जो कि थोड़ा आप नीचे जाओगे तो आपको दिख जाएगा। ये दोनों पार्ट्स में यहाँ पे स्प्लिट होता है और हमें ABI की ज़रूरत होती है अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ इंटरेक्शन करने के लिए। और इसके लिए मैं क्या करूँगा, उसको यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा ताकि मैं अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ थोड़ी बातचीत कर पाऊँ। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इसको इंपोर्ट लोड फ्रॉम, मैंने फाइल अपलोड फ्रॉम, और ये जो हमारा अपलोड डॉट जेसन है ये कहाँ पे अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा मैं सारी फाइल्स को फालतू वाली बंद कर देता हूँ, आपको कन्फ्यूजन होना मुझे तो हो ही जाएगा। <laughs> ये मैं सोचना कि मैं आप पे कन्फ्यूजन की बात कर रहा हूँ, मुझे हो जाएगा यार। तो ऐप डॉट जे एस, और आप देखोगे ओके आप थोड़ा साफ सुथरा लगे। तो अब यहाँ पे आप देखोगे अपलोड मैं कर रहा हूँ कहाँ से, मैं अपलोड डॉट जेसन यहाँ से फेच करना चाहता हूँ। तो ऐप डॉट जे एस यहाँ पे है, तो करंट डायरेक्टरी में ही, राइट, करंट डायरेक्टरी में ही आर्टिफैक्ट्स फोल्डर के अंदर अगर आप देखोगे हमारा है कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर। कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर के अंदर मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए अपलोड डॉट सॉल और अपलोड डॉट सॉल। ये देखो यहाँ पे अपलोड डॉट सॉल एक्चुअली में दिख नहीं रहा है, पर ये देखो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट्स और यहाँ पे अपलोड डॉट सॉल लिख के आ रहा है, थोड़ा साइड में ये येलो वाला जो आ रहा है, थोड़ा सा फिर से करता हूँ, ये देख रहे हो contracts, artifacts, contracts and upload dot sol. फिर उसके अंदर मुझे चाहिए अपलोड डॉट जेसन। तो यहाँ से मैंने अपने ABI को फेच कर लिया है। ओके, अब यहाँ पे मैं अपनी कोडिंग शुरू करूँगा और कोडिंग के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी भैया बहुत सारी चीज़ों की, बहुत सारे स्टेट्स की। तो इसीलिए not actually states in the sense, बहुत सारे हुक्स की, तो मैं उनको यहाँ पे ही इंपोर्ट कर ले रहा हूँ। तो मुझे ज़रूरत पड़ने वाली है यूज़ स्टेट की और यूज़ इफेक्ट की फ्रॉम, इसको मैं करूँगा रिएक्ट से। और मुझे एक्चुअली में सारे कंपोनेंट्स की भी इसी में ज़रूरत पड़ेगी, तो उसको भी इंपोर्ट कर लेंगे, बट उससे पहले ईथर्स को भी कर लेते हैं, ईथर डॉट जे एस लाइब्रेरी को, इसकी भी हमें ज़रूरत पड़ेगी ताकि हम इंटरेक्शन कर सकें अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के साथ। सो ईथर्स मैं ये पहले इसलिए कर देता हूँ ताकि यार बाद में वो एरर वेरर ना आए, मुझे बहुत ख़राब लगता है जब एरर आ जाता है तो बुरा लग जाता है दिल से। फाइल अपलोड वाला कंपोनेंट यहाँ पे मैं वो कर रहा हूँ, इंपोर्ट कर रहा हूँ, और सारे कंपोनेंट्स बेसिकली मैं ऐप डॉट जे एस को अपना एक तरह से पेरेंट फाइल रखने वाला हूँ और इन सारे कंपोनेंट्स को इसकी चाइल्ड रखने वाला हूँ। तो अब इंपोर्ट कर रहा हूँ दूसरा कंपोनेंट अपना display dot J S, display यहाँ पे कुछ गड़बड़ किया है, डॉट करंट डायरेक्टरी में कंपोनेंट्स के अंदर हमारा डिस्प्ले डॉट।
राइट। और इसी तरह से लास्ट इंपोर्ट बस करना है हमें मोडाल का, आया था क्या ऑप्शन फ्रॉम, कभी कभी यार ये वी एस कोड बढ़िया से नहीं, और यहाँ से भाई मैंने कर दिया अपने मोडाल को। तो यार यही सारी चीज़ें हमें एक्चुअली में ज़रूरत पड़ती और मैंने सारी चीज़ों को अभी इंपोर्ट कर लिया है, तो सब कुछ सही है, कोई एरर नहीं आएगा, तो सब कुछ सही है, सारा कंपोनेंट सही से बन, चेक कर लेते हैं यहाँ पे। ओके ठीक है, अभी ये सब आ रहा है एरर्स कि मैं मतलब इनको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, जिसको अब मैं यूज़ करूँगा। तो अगर आप लोगों ने मेरा यार पहला वाला डैप वाला वीडियो देखा है जो अभी मैंने रिसेंटली अपलोड किया था, चाय पी लो वेबसाइट जो मैंने लॉन्च की थी, अगर आपने देखा है तो मैंने वहाँ पे बेसिक पूरी तरह से क्लियर कर दिए थे और मैंने बताया था कि जब भी आपको you know कभी भी Hardhat के थ्रू अपना Smart कॉन्ट्रैक्ट के साथ इंटरेक्शन करना है तो कुछ चीज़ें बस आपको करनी है और वही सेम चीज़ें मैं आपके सामने फिर से करके दिखाऊंगा। तो इसमें मुझे ज़रूरत पड़ेगी अकाउंट की, तो मैं अकाउंट को यहाँ पे ले लेता हूँ, अकाउंट सेट अकाउंट, ठीक है, ये यूज़ स्टेट और ये किया मैंने, ठीक है। इसी तरह से मुझे और भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है कॉन्ट्रैक्ट की। अब देखो मैं उस बार में, मैं इस बार क्या करूँगा, मैं सारे कंपोनेंट्स को मतलब सारी चीज़ों को अलग अलग करूँगा। मतलब अगर आपको याद हो, कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको याद ही हो, मतलब मैंने उस पर्टिकुलर वीडियो में चाय पी लो वाले में क्या किया था कि मैंने एक ऑब्जेक्ट बना के किया था। मैं इस बार सबको अलग अलग करके दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, ताकि ये भी आपको पता हो, एक वेरिएशन जिसे आप कहते हैं। बट करूँगा at the end of the day वही सेम चीज़ जो मैंने वहाँ पे भी की। प्रोवाइडर सेट प्रोवाइडर, ठीक है, और यूज़ स्टेट, फिर से मैंने किया नल, एंड then हमारे पास आएगा भाई मोडाल के लिए। ये मोडाल के लिए हमें काम बढ़ने वाला है क्योंकि हम मोडाल को भैया करेंगे कभी और कभी बंद करेंगे, हैं, इसीलिए इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। ओके, और ये मैंने किया फॉल्स। अब जल्दी से कोड लिखते हैं जिसके थ्रू हम अपने Smart कॉन्ट्रैक्ट के साथ इंटरेक्शन कर सकें, और इसके लिए मैं बनाऊंगा अपने यूज़ इफेक्ट को, इसलिए भैया मैंने इंपोर्ट पहले ही कर लिया, कोई एरर वेरर ना देना। और यहाँ पे अब मैं वो लॉजिक लिखूंगा जिसके थ्रू मैं अपने Smart कॉन्ट्रैक्ट के इंस्टेंस को क्रिएट करूंगा। तो सबसे पहले उसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगी प्रोवाइडर की, सो प्रोवाइडर, ठीक है, और इसके लिए मैं यूज़ करूँगा ईथर्स डॉट जे एस लाइब्रेरी का। अच्छा, प्रोवाइडर का काम क्या होता है, ये आपकी Blockchain से डेटा को रीड करने में हेल्प करता है, सिर्फ और सिर्फ रीड करने में, राइट करने में नहीं। और उसके लिए हमें ज़रूरत, अगर हमें राइट करना है तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है किसकी, कि भैया आपके साइनर की। ये चीज़ मैंने बताई है ना बेसिक्स में। ये सो ये हो गया हमारा प्रोवाइडर। तो यहाँ पे मैंने विंडो डॉट Ethereum का यूज़ किया है जो कि इंजेक्टेड करता है, कौन जो कौन इंजेक्ट करता है, हमारा मेटामास्क इंजेक्ट करता है, तो मैंने उसको यहाँ से यूज़ कर लिया है। और फिर यहाँ पे मैं बनाऊंगा एक फंक्शन प्यारा सा, कॉन्स्ट लोड प्रोवाइडर, ओके, और ये मैंने किया, ओके। अब इसके अंदर मैं पहले चेक कर लूँगा कि भैया मेरे पास मेरा प्रोवाइडर है कि नहीं है। पता चला नहीं हुआ तो बेईमानी हो जाएगी हमारे साथ, है। और अगर है तो मैं क्या करूँगी, मैं यहाँ पे अपने प्रोवाइडर डॉट सेंड करके अपने मेटामास्क अकाउंट को ओपन करेगी, ठीक है। यहाँ पे यार सही से बोलता हूँ ना, लोगों का कमेंट करेंगे क्या बोल रहे थे आप ये सब। रिक्वेस्ट, और यहाँ पे मैंने किया अकाउंट्स, तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली मेरे मेटामास्क अकाउंट को ओपन कर देगा जैसे ही मेरी डैप रन करेगी। आप चाहो तो यहाँ पे बटन वाली फंक्शनैलिटी भी लगा सकते हो, ये आपके ऊपर है। मैंने कहा भाई जैसे ही कोई डैप ओपन करे मेरा मेटामास्क ओपन हो जाए, तो इसलिए मैंने इस तरह की फंक्शन लगाई है। ओके, मैंने यहाँ पे इसको एसिंक नहीं किया इसलिए एरर आ रहा है कि अवेट क्यों यूज़ कर रहे हो भाई साहब। और इसके बाद मैं यहाँ पे कॉन्स्ट साइनर, क्योंकि भैया मैंने बताया था अगर आपको Blockchain पे डेटा राइट करना है तो साइनर की ज़रूरत पड़ती है, तो get signer, okay. And then अगर मुझे एड्रेस जानना है तो एड्रेस, क्योंकि जानना पड़ेगा भी, क्योंकि इसका हमें काम पड़ता है, राइट, अभी काम पड़ेगा, तो इसीलिए जब आपने देखा ना मैंने जब डैप बनाई थी तो स्टार्टिंग में ही मैंने एड्रेस को शो किया था कि भैया कौन सा अकाउंट कनेक्टेड है, तो इसीलिए मैं यह चीज़ यहाँ से फेच कर ले रहा हूँ। अवेट और साइनर डॉट गेट एड्रेस, ठीक है। मैं चाहता हूँ भाई जैसे ही मुझे एड्रेस मिले अपने अकाउंट को सेट कर दूँ कि ये लो मेरा ये अकाउंट है, ओके। और यहाँ पे फिर मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट के एड्रेस को डालूंगा, because मुझे अगर अपने Smart Contract के इंस्टेंस को क्रिएट करना है तो मुझे तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, और ये चीज़ मैंने बताई हुई है। मुझे कॉन्ट्रैक्ट के एड्रेस की ज़रूरत है, मुझे ए बी आई की ज़रूरत है, और मुझे साइनर या फिर provider depending upon the need मुझे उसकी ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को पेस्ट करूँगा, ठीक है। और ये यहाँ पे देखो मैंने दिया भी है, इसीलिए मैंने यहाँ पे पेस्ट कॉपी करा, मतलब कंसोल कराया था। और याद रखना अगेन फिर से मैं यही चीज़ बोल रहा था कि अगर बाई चांस आपने अपने नोड को बंद किया और आपने रीडिप्लॉय किया तो हो सकता है आपके कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस चेंज हो जाए, तो प्लीज़ उस चीज़ को ध्यान रखना, अदरवाइज़ एरर देगा। और अब मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट के इंस्टेंस को क्रिएट कर लूँगा भाई, जल्दी से क्रिएट करूँगा, जल्दी से। और ये मैंने किया न्यू ईथर्स डॉट कॉन्ट्रैक्ट, और इसमें मैंने चीज़ें पास कर दी, कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस, और यहाँ पे अपलोड डॉट ए बी आई, तो मैंने ए बी आई को फेच कर लिया, इसी की ज़रूरत भी है हमें, और साइनर को भी मैंने पास कर दिया, ठीक। और जैसे ये सारी चीज़ें हो जाएंगी मैं यहाँ पे सेट कॉन्ट्रैक्ट कर दूंगा कॉन्ट्रैक्ट से, ठीक। और फिर मैं यहाँ पे सेट प्रोवाइडर भी कर दूंगा क्योंकि मेरे पास प्रोवाइडर भी आ गया है, इन सब चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो ये प्रोवाइडर नहीं है, क्योंकि अगर ये चीज़ सही है तो सही सब तो अच्छी बात है, पर अगर आई चांस नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, एल्स, और हम यहाँ पे एक अलर्ट मैसेज रन कर सकते हैं, या फिर कहो तो अभी के लिए कंसोल ही रन कर देते हैं कि console dot error that MetaMask is not install, is not, या फिर मेटामास्क, ठीक है चलो इज़ नॉट इंस्टॉल, ओके, अब ये क्या मैंने सेव किया है और यहाँ पे अभी मैंने देखो इस फंक्शन को कॉल नहीं कराया तो इसलिए अभी हाईलाइटेड भी नहीं है। तो पहले मैं इसे कर लेता हूँ यहाँ पे कॉल प्यार से, ये ना मेरा फंक्शन का या ये। तो पहले मैं एक चीज़ चेक कर लूँगा अपने फंक्शन को कॉल करने से पहले, वो ये है कि मेरे पास प्रोवाइडर आया है कि नहीं। प्रोवाइडर के बिना मैं इसे कॉल नहीं करूँगा, भाई ये एरर थ्रो कर देगा कि ये प्रोवाइडर आया नहीं, तू कैसे रन कर रहा है मेरे को। और यहाँ पे मैं करूँगा लोड प्रोवाइडर तो कॉल। ओके, तो यार ये चीज़ हो गई है पूरी तरीके से तैयार। देख लेते हैं एक बार पूरे कॉन्ट्रैक्ट को, कोई इशू तो नहीं है। ओके, आप लोगों को एक बार मैं रन करा के भी दिखा देता हूँ कि कंसोल करा के भी दिखा देता हूँ कि हमारा यहाँ पे कंसोल कॉन्ट्रैक्ट कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट आया है कि नहीं आया। ठीक है, तो इससे कहा कि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। अगर सब कुछ सही रहा भैया तो कोई एरर नहीं आएगा, कोई एरर नहीं आया। जल्दी से चलते हैं वापस से अपने रिएक्ट एप्लीकेशन पे। यहाँ पे कंसोल ओपन कर रहा हूँ। Oh my god, oh my god, what is happening, oh my god. Actually मैं ये कॉन्ट्रैक्ट आप देखोगे बहुत सारे इंस्टेंस रन कर रहे हैं। रीज़न बीइंग कि मैंने भैया डिपेंडेंसी एरे नहीं प्रोवाइड कराई, तो हर रेंडर के साथ ये रन कर रहा है, तो मैं नहीं चाहता। तो मैं यहाँ पे, अरे यार अब देखोगे आप, मैं एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूँ। तो अब आप देखोगे यहाँ पे दो बार ये रन कर रहा है। दो बार क्यों रन कर रहा है? Because of the React strict mode. तो रिएक्ट 18 में एक अपडेट हुआ है जिसके थ्रू आपका यूज़ इफेक्ट दो बार रन करता है। बात करेंगे अभी इसके बारे में थोड़ा, बट अभी के लिए आप देख सकते हो कि हमारे कॉन्ट्रैक्ट का इंस्टेंस पूरी तरह से रेडी है। ठीक है, ये देखो आपका कॉन्ट्रैक्ट का, ये आपका एड्रेस आ गया कॉन्ट्रैक्ट का। तो अगर आप एक आपकी स्क्रीन पे भी आपका कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस इस तरह से रन हो रहा है तो भैया आप सही डायरेक्शन में चल रहे हो, आपने एकदम अभी तक का स्टेप सही से फॉलो किया है। अगर आपका ये इंस्टेंस नहीं क्रिएट हो रहा है तो भैया डायरेक्शन कुछ गड़बड़ है, आपको अपने डायरेक्शन को चेंज करने की ज़रूरत है। ओके, तो अब आगे चलते हैं और आगे अपनी ऐप को कंप्लीट करते हैं। तो ऐप की शुरुआत में जैसे कि आपने देखा था कि वहाँ पे एक एच वन टैग था, राइट, और उसमें हमारा था डिसेंट्रलाइज वॉलेट, या फिर not wallet actually, decentralise file system, या फिर मैं यार कहूँगा इसको थोड़ा ज़्यादा बेहतर तरीके से भाई जी ड्राइव 3.0, राइट, 2.0 और 3.0, 3.0, वेब 2.0 होता है, 3.0 या 3.0 का। तो भाई यहाँ पे मैंने किया जी ड्राइव 3.0, यहाँ की स्टाइलिंग मैं डाल दे रहा हूँ, ठीक है, स्टाइलिंग यहाँ पे डाल दे रहा हूँ, कलर यहाँ पे मैंने कर दिया इसको वाइट। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे जल्दी से कुछ सी एस एस वाली चीज़ों को मैं ऐड कर देता हूँ, डिव क्लास जी, ओके, तो ये थोड़ा हमारे ऐप की शोभा बढ़ाने के लिए है और कुछ नहीं। बी जी बी जी टू और यहाँ पे B G B G three, okay, और फिर यहाँ पे हमारा आएगा भाई अकाउंट। तो अकाउंट को हम लोग यहाँ पे इस तरह से डिस्प्ले करेंगे अकाउंट, और अगर हमारे पास हमारा अकाउंट होगा, जो कि आप देखोगे हमने सेट कराया है वैसे तो, राइट, यहाँ पे ये सेट अकाउंट कराया है, तो अगर हमारे पास हमारा अकाउंट है तब तो बहुत ही अच्छी बात है। अदरवाइज़ हम क्या करेंगे, ओके, अदरवाइज़ हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे मैं टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर हमारा अकाउंट है तो अकाउंट शो कर दो, अदरवाइज़ प्लीज़ कनेक्ट मेटामास्क, या फिर अकाउंट नॉट कनेक्टेड, कुछ भी आप चाहो तो कर सकते हो। नॉट कनेक्टेड लिख देते हैं, ज़्यादा अच्छा लगेगा, नॉट कनेक्टेड। क्या कर रहा हूँ, स्पेस ही इतनी ज़्यादा दे सही दिया था यार मैंने पहली बार में, कनेक्टेड, और इस तरह से मैं इसको क्लोज़ कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पे भी स्टाइलिंग एक दे दूँगा, स्टाइल ये हो जाएगी हमारा वाइट, ठीक है। और करता हूँ इसे सेव। और यार सही है, एक बार अपने ब्राउज़र पे भी देख लेते हैं। तो यार यहाँ वाइट कह रहा है not defined, oh my god what is happening. See यार मैंने यहाँ पे कह रहा है वाइट नॉट, मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर दी, राइट, यहाँ पे मैंने ऐसे नहीं किया, ओके नाइस। तो यहाँ पे मेरा मेटामास्क ओपन हो गया है। यहाँ पे मैं पहले मेटामास्क भी कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे कुछ शो क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि मैंने I think C S S वाले पार्ट में अभी चेंजेस नहीं किए हैं आपके, तो प्लीज़ यार उसको भी मैं कॉपी पेस्ट कर ले रहा हूँ। मैं कहूँ यार ये क्या चक्कर चल रहा है मेरे दोस्त, ऐसे कैसे हो गया। तो मैंने किया सेव, वापस से चेक करते हैं, या अब थोड़ा अच्छा लग रहा है ना, थोड़ा बढ़िया आप डिस्प्ले आ रहा है। मैंने कहा यार चल क्या रहा है, मैंने कहा यार मैंने इतनी सी एस एस लिखी है इसके लिए और ये सब रन ही नहीं कर रही है, और अब हमारा ये थोड़ा सुंदर लग रहा है, ठीक है यार। चलो चलते हैं वापस से। सुंदरता यार बहुत ज़रूरी होगी आज के ज़माने में, अगर आप सुंदर नहीं बना रहे हो तो भाई लोग आपका वीडियो भी नहीं देखते। इस चीज़ को मुझे ध्यान में रखते हुए मैंने ये सारी चीज़ों को षड्यंत्र रचा। अब मैं वापस से चलता हूँ ऐप डॉट जे एस में, और ऐप डॉट जे एस में यार एक चीज़ आप देखो, मैं एक चीज़ यहाँ पे मेटामास्क में ऐड करना ज़रूर चाहूँगा, अभी कर देता हूँ ताकि बाद में मैं भूलूँ नहीं। तो अभी आप देखोगे मैं यहाँ पे अगर अकाउंट चेंज करूँगा फॉर एग्जांपल मेटामास्क में, लेट से देखो अभी ये अकाउंट है, मैं लेट से इस अकाउंट को सेलेक्ट करता हूँ, तो आप देखोगे ये अकाउंट चेंज यहाँ पे डिटेक्ट नहीं हुआ, राइट। मुझे इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा तभी ये अकाउंट यहाँ पे डिटेक्ट हो रहा है। तो इसीलिए मेटामास्क हमें कुछ स्क्रिप्ट प्रोवाइड करता है, उसी स्क्रिप्ट का हम लोग यूज़ करके ये चीज़ को पॉसिबल कर सकते हैं। वो चीज़ क्या है, जल्दी से उसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ ताकि आप लोग भी इसको पेस्ट कर लेना बाद में। और ये मैंने की पेस्ट। तो यहाँ पे आप देखोगे मेटामास्क हमें दो चीज़ें प्रोवाइड करता है, एक तो ये है window dot Ethereum dot on, मतलब अगर आपकी चेंज चेंज होती है तो उस केस में भी आपका ये विंडो रीलोड हो जाता है, और अगर आपके अकाउंट में भी कोई चेंज होता है तब भी आपकी विंडो रीलोड हो जाती है। तो अगर अब वापस से मैं जाऊँगा और अब मैं फिर से इसको रन करूँगा तो आप देखना मेरा मेटामास्क है ये, और मैं यहाँ पे इस अकाउंट को सिलेक्ट करूँगा तो आप देखना क्या होगा, ये रीलोड हो गया और हमारे यहाँ पे अकाउंट भी चेंज हो गया। तो थोड़ा इस चीज़ को करने के लिए, मतलब थोड़ा देखने में अच्छा लगे इसलिए मैंने ये चीज़ यहाँ पे की हुई है।
अब हमें क्या करना है, अब हमें अपने फाइल अपलोड वाले उसको बनाना है, कंपोनेंट को बनाना है। और फाइल अपलोड कंपोनेंट को बनाना है तो उसके लिए भैया हमें कुछ चीज़ें ट्रांसफ़र करनी पड़ेंगी। ये हमारा जो फाइल अपलोड कंपोनेंट है वो कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट करता है, तो वो सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे मैं करूँगा अपना फाइल अपलोड कंपोनेंट यूज़, और क्योंकि हमारा फाइल अपलोड कंपोनेंट हमारे अकाउंट के साथ इंटरेक्ट करेगा तो इसलिए मैं अकाउंट को एज अ प्रॉप पास कर दूंगा। साथ ही साथ ये हमारे प्रोवाइडर को भी एक्सेस करेगा, तो इसलिए प्रोवाइडर भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो देखो मैंने ये सारी चीज़ें पहले से बना ली हैं तो मुझे बार बार बनाने की अब ज़रूरत नहीं पड़ रही है, मैं सिंपली इसका यूज़ कर सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे पास कर दूँगा। ओके, अब मैं यहाँ पे जाऊँगा file upload dot J S में और यहाँ पे इन सारी चीज़ों को फेच कर लूँगा। तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट, मेरा अकाउंट और मेरा प्रोवाइडर, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे पास कर दी। ओके, तो अब फाइल अपलोड डॉट अगर मुझे जे एस को यूज़ करना है तो मुझे यहाँ पे मतलब मेरा वो लॉजिक होगा। तो यार अब मुझे अपने फाइल अपलोड को यूज़ करना है, और अगर मुझे अपने फाइल अपलोड को यूज़ करना है तो बेसिकली मैं यहाँ पे वो फंक्शनैलिटी लिखूंगा जहाँ पे मैं अपनी डैप में जो भी इमेजेस अपलोड करना चाहता हूँ। आपने देखा था ना जब मैंने आपको ट्यूटोरियल दिखाया था, एक डेमो दिखाया था कि इंसान इमेज अपलोड पे क्लिक करेगा और इमेज फिर अपलोड हो जाएगी, है ना, और फिर वो स्टोर हो जाएगी। तो यही वाला लॉजिक मैं अपने फाइल अपलोड डॉट जे एस में लिखूंगा। यहाँ पे मैं पिनाटा का यूज़ करूँगा, ठीक है। और क्योंकि मुझे पिनाटा के साथ इंटरेक्शन करना है, बातचीत करनी है, तो मुझे एक लाइब्रेरी की ज़रूरत होगी जिसका नाम है एक्सियोस। तो मुझे इसको भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ओके मेरे पास तीन टर्मिनल पहले ही से रन कर रहे हैं, तो मुझे यार इसी को क्लोज़ करना पड़ेगा के लिए फ़िलहाल। और मैं यहाँ पे इंस्टॉल करूँगा एक्सियोस को, एक्सियोस, ठीक है, स्पेलिंग मैंने सही नहीं लिखी, ए एक्स आई ओ एस। तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर रहा हूँ एक्सियस को, तो ये हमारी हेल्प करेगा पिनाटा से इंटरेक्शन करने में। भैया पिनाटा हमें ये अपलोड, ये इमेज अपलोड करनी है, तो एक्सियोस हमारी हेल्प करेगा उसमें। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ हो गई है। ओके, और अब मैं यहाँ पे एक्सियोस को इंपोर्ट भी कर सकता हूँ, बट मुझे एक चीज़ और भी चाहिए होगी भैया, हमारे हुक्स, जिनके बिना हमारा काम नहीं चलता, तो हमें यूज़ स्टेट हुक की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो मैं इसको भी इंपोर्ट करता हूँ। और यार ये मैं करता हूँ React, and then we will import our Axios, ये हमें इसकी भी ज़रूरत पड़ने वाली है, और इंपोर्ट करेंगे फ्रॉम एक्स, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। और सीधी सी बात है यार, मैंने इतनी सी एस एस लिखी है तो इंपोर्ट कर लो सी एस एस को भी, फाइल पेरेंट डायरेक्टरी में file upload dot C S S. तो रिटर्न में ही पहले अपनी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बना लेते हैं। तो यहाँ पे पहले मैं डिव क्लास नेम टॉप, ठीक है, और इसके अंदर मैं एक फॉर्म बनाऊंगा, ठीक है, फॉर्म, इसका भी क्लास नेम हो जाएगा हमारा फॉर्म, और ये बेसिकली कॉल करेगा ये फॉर्म हमारे हैंडल सबमिट को। तो अब ये हैंडल सबमिट क्या करेगा, यही हमारे मतलब जब मैं बेसिकली सबमिट करूँगा, जब मैं अपलोड करूँगा, बेसिकली चूज़ इमेज करके अपलोड करूँगा, राइट, अपलोड फाइल पे क्लिक करूँगा, तो हमारा हैंडल सबमिट कॉल हो जाएगा। और ये हैंडल सबमिट ही हमारे पिनाटा के थ्रू हमारी इमेजेस को IPFS में स्टोर कराएगा। तो अभी के लिए मैं फ्रंट एंड वाले पार्ट को थोड़ा डेवलप कर रहा हूँ। फिर इसके बाद मुझे यहाँ पे एक लेबल चाहिए, और ये लेबल किस लिए होगा, HTML for file upload. तो मुझे फाइल अपलोड करना है, right. So file upload, file upload, ठीक, क्लास नेम, और यहाँ पे अब इसके बाद लेबल में मैं लिखूँगा चूज़ इमेज। तो आपको याद होगा मैं यहाँ पे चूज़ कर सकता हूँ ताकि इमेजेस को यहाँ पे मैं बनाऊँगा एक इनपुट, तो यही हमारी हेल्प करेगा फाइल के इनपुट को लेने में। अब ये चीज़ समझ में आएगी जब मैं इसको आपको शो करूँगा, ऐसे थोड़ा नहीं समझ में आएगा। अब इसको मैं आपको शो करूँगा तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा, तब मैं आपको समझा भी ज़्यादा बेहतर तरीके पाऊँगा। अभी के लिए टाइप फाइल होगा because file हमें अपलोड करना है। आईडी इसकी मैं डाल दूँगा file upload, file upload, and then name है इसका डेटा एंड ऑन चेंज। तो ये ऑन चेंज, जब ये चेंज होगा, अब वही मैं कहूँगा, जैसे कि अभी मैं इसको जब आपको दिखाऊंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो मैं एक फंक्शन को कॉल करूँगा जिसका नाम होगा रिट्रीव फाइल फंक्शन, और ये रिट्रीव फाइल फंक्शन रिट्रीव करने में हमें हेल्प करेगा फाइल को करने के बाद ही समझ। तो पहले यार ये वाले दोनों फंक्शंस बना लेते हैं। एक तो हमारे हैंडल सबमिट की हमें ज़रूरत पड़ेगी, पहले यहाँ पे बना लेता हूँ हैंडल सबमिट, फिर आपको रन करके दिखाता हूँ कि कैसा ये लगेगा, तब आपको ये चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी। एसिंक सही होगा, इवेंट बेसिकली अभी क्यों चाहिए पता चल जाएगा। और दूसरी चीज़ हमें यहाँ पे चाहिए होगी रिट्रीव फाइल फंक्शन, ठीक है, इसकी भी हमें ज़रूरत पड़ेगी, ये एरर ना दे। और यहाँ पे यार मुझे अपने इमेज का जो नाम है, आपने देखा होगा जब मैं इमेज को अपलोड कर रहा था तो उससे एसोसिएटेड मुझे नाम भी शो हो रहा था कि यार मैंने कौन सी इमेज को अपलोड किया है, राइट। तो उसकी इन्फॉर्मेशन अगर मुझे शो करानी है तो भैया मैं यहाँ पे उसकी डेटा को भी सेव कराऊंगा। और अभी के लिए मान लो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेम्प्रेरी, भी मैं डालूंगा इसमें टेम्प्रेरी डॉट पी एन जी, अभी ऐसे ही डाल दे रहा हूँ, बट डेफिनेटली अभी मैं इसको सही करूँगा। इसमें मैं रियल टाइम जो भी इमेज मैं अपलोड कर रहा हूँ उसी का डेटा मैं यहाँ पे शो करूँगा। और इसका क्लास नेम कर देंगे हम लोग टेक्स्ट एरिया। बस ये लास्ट में मुझे ये सारी चीज़ें करने के बाद मुझे इसे अपलोड भी करना है। तो अपलोड करने के लिए मुझे चाहिए एक बटन, और बटन में भैया टाइप होगा इसका सबमिट, क्योंकि हम इस फॉर्म को सबमिट करेंगे इसकी हेल्प से। और ये कर देंगे हम लोग ये क्लास नेम, और इसमें रख देंगे भैया अपलोड। नाइस। तो यार ये हो गया है हमारा फ्रंट एंड वाला पार्ट, ताकि हमारा फॉर्म देखने में थोड़ा सही लगे। अब इस चीज़ को पहले आपको रन करके दिखा देता हूँ, ताकि जब मैं लॉजिक लिखूँ तो कोई कन्फ्यूजन ना हो। कि एन पी एम स्टार्ट, पुरानी वाली को यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ। नाइस, ओके, यहाँ पे अभी मुझे सही करना पड़ेगा, मैंने कुछ गड़बड़ कर दी है, बट ठीक है। अभी के लिए आप देखोगे ये हमारा अकाउंट आ गया है, ये चूज़ इमेज का बटन आ गया है। एक बार मैं वी एस कोड पे वापस चलता हूँ, और मैंने I think यहाँ पे बटन नहीं लिखा है, सो ये अपलोड फाइल कर देंगे, राइट। अब इसको वापस से देखते हैं।
ओके, अब देखो ये बढ़िया लग रहा है, है ना। तो अब देखो इसमें क्या है, चूज़ इमेज। तो ये चूज़ इमेज किस लिए हेल्प करेगा, हमारी इमेज को चूज़ करने के लिए। आप देखो कि बस मैंने एच टी एम एल में जो भी लिखा उसके थ्रू मैं इमेजेस को सेलेक्ट कर पा रहा हूँ। तो कोई इसमें हाई, कोई मैंने अपना साइंस नहीं यूज़ की है, सिंपली इन एच टी एम एल के कोड के ही थ्रू मैंने क्या कर लिया है, अपनी इमेज को चूज़ कर लिया है। और जो भी डेटा है आप देखोगे यहाँ पे इमेज, यहाँ पे कॉलन और इसके बाद temporary P N dot P N G. तो जो भी इमेज मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा, अभी फ़िलहाल तो नहीं दिखाएगा क्योंकि अभी हमने यहाँ पे डेटा में चेंज नहीं किया है, वही डेटा बेसिकली हमें यहाँ पे ये शो कर रहा है। देख रहे हो आप यहाँ पे जो मैंने इस तरह से किया हुआ है। तो अब यही चीज़ हम लोग अब लॉजिक के साथ करेंगे। अभी तो हम लोगों ने एक हार्ड कोडेड डेटा यहाँ पे कर दिया है, अब इसको थोड़ा लॉजिक के साथ करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने अकाउंट लिख दिया है, ये ठीक है, मैंने इसलिए किया है ताकि अगर अकाउंट नहीं भी है तो ये तब ये रन ना कर पाए, तब ये ना रन कर पाए। उसी तरह से अगर आप चाहो तो और भी चीज़ों में कर सकते हो, बट ठीक है अभी वो हम लोग बाद में करेंगे। तो सबसे पहले तो यार मुझे चाहिए होगा हमारा यूज स्टेट की मदद। तो मैं यहाँ पे कुछ यूज स्टेट के थ्रू यहाँ पे अपने डेटा को बनाऊँगा, data in the sense variables को बनाऊँगा, फाइल और यूज़ स्टेट, और यहाँ पे मैं इनिशियली इसको नल कर देता हूँ, ठीक है। उसी तरह से मैं एक और बनाऊँगा फाइल नेम, जहाँ से मैं अपने फाइल नेम को सेट करूँगा। तो सेट फाइल नेम और यहाँ पे यूज़ स्टेट, और इसके बाद अभी के लिए मैं कर देता हूँ इसमें कि नो इमेज सेलेक्टेड। तो इससे क्या होगा कि अगर कोई इमेज सेलेक्ट नहीं है तो अभी आप देखोगे मैंने यहाँ पे क्या किया था, ये कर दिया था, राइट। अब इसकी जगह मैं क्या कर दूंगा, मैं सिंपली इसको हटा दूंगा, फाइल नेम में जो भी डेटा होगा उसको यहाँ पे शो कर दूंगा, फाइल। अभी फाइल नेम में डेटा कैसे चेंज होगा वो तो हम करेंगे ही, बट अब क्या होगा कि हमारे ये वहीं से नो इमेज सेलेक्टेड वाले को ही पकड़ लेगा, मतलब जो भी हमने यहाँ पे इनिशियली सेट किया हुआ है। ओके, अब हैंडल सबमिट में आते हैं, और क्योंकि हैंडल सबमिट अगर आप देखोगे ये एक एक्चुअली में फॉर्म है, राइट, जिसको हम जब सबमिट करेंगे तो ये हैंडल सबमिट रन कर जाएगा, है ना। तो आप देखोगे यहाँ टाइप सबमिट है अपलोड फाइल का, और इसी को हम सबमिट करेंगे, तो इस फॉर्म को हम पूरा सबमिट करेंगे। तो मैं नहीं चाहता कि यार जब मैं फॉर्म को सबमिट करूँ तो ये पूरा रीलोड हो जाए, तो इसीलिए मैं यहाँ पे ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट का यूज़ करूँगा ताकि पूरा डेटा हमारा रीलोड ना हो जाए। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हम लिखेंगे if file. अब ये फाइल में क्या होगा, तो अभी तो हम लोगों ने फाइल सेट नहीं की है, बट जब हम लोग ये रिट्रीव फाइल वाला फंक्शन कॉल करेंगे तब हमारी फाइल यहाँ पे सेट होगी। तो जब हम लोग बेसिकली यहाँ से चूज़ इमेज करेंगे तो हमारे पास हमारी फाइल आ जाएगी और तब हमारा रिट्रीव फंक्शन कॉल हो जाएगा और वहीं पे फिर हम लोग अपनी फाइल की वैल्यू को सेट करेंगे। बट अभी नहीं किया है तो कोई बात नहीं, बट हम इसको अभी पिनाटा के पॉइंट ऑफ व्यू से पहले समझते हैं। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं एक ट्राई कैच ब्लॉक लगा दूंगा ताकि अगर कोई एरर आता है हमारे पिनाटा में अपलोड करने के दौरान तो उसको भैया कैच कर लिया जाए। तो मैंने लगाया कैच, ये ई, और यहाँ पे मैं अलर्ट कर सकता हूँ, ठीक है, कि Unable to upload to Pinata, ठीक है। अलर्ट कर सकते हो या फिर आप चाहते हो यार नहीं अलर्ट नहीं करना है मुझे कंसोल करना है तो आप कंसोल भी कर सकते हो, ठीक है। Unable to upload to, unable to upload to Pinata, unable to upload image to Pinata, right, तब ज़्यादा अच्छा लगेगा। ओके, अब स्ट्राइक के अंदर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे जो कि हमारे फॉर्म डेटा में हम असाइन करेंगे और इसी के थ्रू हम बेसिकली अपने इस फाइल को आ, जो है पिनाटा पे सेंड करेंगे, ठीक है। तो ये न्यू डेटा और इसमें मैं फॉर्म डेटा में अटैच कर देता हूँ एक की जिसका नाम है फाइल। तो मैं अपनी फ़ाइल के साथ इस की को अटैच कर रहा हूँ, जो फाइल मैं यहाँ पे पास करूँगा, ठीक है। जो भी इमेज मैं पास करूँगा वही मैं अटैच कर रहा हूँ। एक तरह से मैं एक की है और ये मेरी वैल्यू है, ओके। और उसके बाद आपको गाइस सिंपली ये कोड पेस्ट कर देना है। ये कोड क्या है? ये कोड बेसिकली मेक श्योर करेगा कि हमारी जो इमेज है वो कहाँ पे स्टोर हो जाए, वो हमारे पिनाटा पे स्टोर हो जाए। बट डेफिनेटली इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उसमें आपको ज़रूरत पड़ेगी पिनाटा की एपीआई की की और पिनाटा की सीक्रेट एपीआई की की। अब ये चीज़ें कैसे मिलती हैं, चलिए इसको देखते हैं। और सारी चीज़ें ये सब मुझे पिनाटा ही से मिली हैं, तो ये मेरे ऐसा कुछ नहीं कि मैंने इन्वेंट की हैं। तो आप देखोगे इन्होंने भी एक्सियस का यूज़ किया है कनेक्शन के लिए और सिंपली मैंने उसी को यहाँ से कॉपी पेस्ट किया हुआ है। तो अब इस चीज़ को पहले हमें समझना होगा, पहले ये हमें एपीआई की को लाना होगा और पिनाटा की सीक्रेट एपीआई की को लाना होगा ताकि हम अपने इस फाइल को मतलब इस चीज़ को पूरी तरह से रन कर सकें। ओके, यहाँ पे कुछ डेटा डिफाइन नहीं है, चलिए इसको भी देख लेंगे। पहले यहाँ पे आते हैं पिनाटा पे, तो पिनाटा और यहाँ पे इंटर, मतलब इंटर कह रहा हूँ, साइन अप। अगर आपका साइन अप नहीं है तो आपको साइन अप करना पड़ेगा। मेरा पहले से ही साइन अप है तो मैं लॉगिन करूँगा। तो क्योंकि मैं पहले से ही साइन अप हूँ तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। और यहाँ पे आप I think मुझे याद यहाँ पे जाना है, फाइल्स में जाना है, राइट, डेवलपर्स में जाना है, हाँ डेवलपर्स में जाना है। डेवलपर्स में जाओगे और यहाँ पे आपको न्यू की पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप न्यू की पे क्लिक करोगे तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ये सारी चीज़ों को एक्सेस दे देना है। और ये की का आप कुछ नाम देना चाहो तो दे सकते हो, जैसे डेटा पॉइंट, कुछ भी आप दे सकते हो, ये आपके ऊपर है। डेटा पॉइंट और पिनिंग, सारी चीज़ों को देख लेना ऑन है, ठीक है, ओके, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पे ऑन है। और यहाँ पे अब मैं करूँगा क्रिएट की। तो आपके सामने मैं ऐसे ही एक रैंडम क्रिएट कर रहा हूँ। तो आप देखोगे जैसे ही मैंने क्रिएट किया किया क्रिएट की किया बेसिकली आप मेरे सामने मेरी एपीआई की आ गई, एपीआई सीक्रेट की आ गई, और इन्हीं चीज़ों को आपको सिंपली कॉपी पेस्ट करना है। तो अगर मैं वापस से चलूँ तो यहाँ पे आप देखोगे मेरी पिनाटा की एपीआई की है, तो ये हमारी एपीआई की हो गई, और फिर हमारी सीक्रेट की है, देख रहे हो एक पिनाटा सीक्रेट एपीआई की, जो कि हमारे यहाँ से आई है। बहुत ही सिंपल है I think, right. बस सिंपली आपको कॉपी पेस्ट कर लेना है और उसको फिर रन कर लेना है, और और कुछ आपको यहाँ पे चेंज नहीं करना है। सिंपली यही चीज़ आपको कॉपी पेस्ट करनी है। Github में लिंक मिल जाएगी आपको, Github में लिंक मिल जाएगी, मैं कह रहा हूँ मतलब लिंक Github की मिल जाएगी, आप वहाँ से इसे कॉपी पेस्ट कर सकते हो। ओके, यहाँ पे एक एरर आ रहा है, कह रहा है कि भाई data is not defined. Okay, तो यहाँ पे हमारा ये एरर आ रहा है कि data is not defined, right. Okay, मैंने गड़बड़ कर दी है I think.
ये न्यू डेटा कर दिया है, सॉरी फॉर that, ये फॉर्म डेटा होगा, सब सही है, है ना। तो इस तरह से आपका ये वाला फंक्शन फिर रन कर जाएगा जैसे ही हमारी फाइल यहाँ पे पहुँचेगी। अब अपने इमेज हैश को हमें यहाँ से कलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो जैसे ही मतलब ये रन करेगा, एक्सियस हमारा यहाँ पे रन कर जाएगा और ये हमारे फॉर्म डेटा को जो भी इमेज हमने अपलोड की है वो हमारे I P F S पे स्टोर कर देगा using Pinata as a service. उसके बाद मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ पे एक वेरिएबल बनाऊँगा इमेज हैश, जो कि हमारे इमेज की हैश को कंटेन करेगा, बैकटिक्स I P F S और कॉलन, तो ये बेसिकली ताकि हम अपनी इमेज को एक्सेस कर सकें। फिर यहाँ पे हमारा ये हो गया डॉलर और यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के अंदर रेस फाइल डॉट डेटा डॉट। अब ये सारी चीज़ें आपको यार I P F S के डॉक्यूमेंटेशन में मिल जाएंगी कि मैं किस तरह से ये सब फेच कर रहा हूँ I P F S से। और फिर मैं सिंपली जो भी मेरे पास इमेज हैश आएगा गाइस, मैं उसी इमेज हैश को अपने क्या करूँगा, नॉट एक्चुअली साइनर, मैंने अपना कॉन्ट्रैक्ट भेजा हुआ है राइट। फिर मैं यहाँ पे सिंपली अब इसको अपने blockchain पे स्टोर करा लूँगा, साइनर यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट, तो आप देखोगे मैंने ऊपर कॉन्ट्रैक्ट पास भी किया था, connect signer get signer and then we will simply signer dot add. तो ऐड फंक्शन अगर आपको याद हो मैंने Smart Contract में बनाया था राइट, अगर आपको याद हो तो ये देखो ये वाला फंक्शन, मैं इसी फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ऐड और इसके बाद मैं सिंपली अपने अकाउंट का एड्रेस, तो जो भी हमारा मेटामास्क में अभी इस समय कनेक्टेड अकाउंट होगा, मैंने सेट किया भी था आपके सामने ऐप डॉट जे एस में, और साथ ही साथ यहाँ पे मैं इमेज हैश को पास कर दूंगा। ओके, I think जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ एक बार इसको चेक कर लेंगे, बट कि मुझे I think इसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, because मैंने कॉन्ट्रैक्ट के अंदर पहले से ही साइनर डिफाइन कर दिया है, तो मुझे I think इसकी ज़रूरत नहीं भी पड़ेगी। तो मैं वो अभी यहाँ से हटा देता हूँ और मैं डायरेक्टली कॉन्ट्रैक्ट को ही यूज़ करता हूँ, because मैंने कॉन्ट्रैक्ट के इंस्टेंस जब क्रिएट किया था तो मैंने पहले ही साइनर प्रोवाइड कर दिया है, तो I think मुझे अब इसकी इस लाइन की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो अब इसको मैं करता हूँ यहाँ पे सेव। ओके, तो सब कुछ अभी यहाँ पे सही है। ओके, तो आप देखोगे इसी तरह से हमने क्या किया, जैसे ही हम अपनी इमेज अपलोड करेंगे, जिसको भी हम रिट्रीव फंक्शन, रिट्रीव फाइल वाले फंक्शन में मतलब यहाँ पे इसकी वो लॉजिक लिखेंगे, जैसे ही ये फाइल यहाँ पहुँचेगी, ये फाइल फिर हमारी अपलोड होगी हमारे पिनाटा, मतलब आप समझ सकते हो I P F S पे। फिर उसके बाद जो भी हैश आएगा मैं उस हैश को लूँगा और उसको अपनी blockchain पे यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट डॉट ऐड फंक्शन को कॉल करा के, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में हमारा इंस्टेंस है राइट, यहाँ पे आप देखोगे मैंने कॉन्ट्रैक्ट पास किया था, मैंने उसी के ऐड फंक्शन को कॉल कराया, आ गया यार ऐड फंक्शन, यार ये रहा, हाँ ऐड फंक्शन को कॉल कराया, यूज़र को पास किया, जो भी मेटामास्क में कनेक्टेड अकाउंट है उसको पास किया, और फिर उसके साथ उसका यूआरएल, तो आप देखोगे मैंने इमेज का हैश यूआरएल के साथ अटैच कर दिया था और इसको मैंने भेज दिया, ठीक है, और सिंपली यहाँ पे इसको ऐड कर दिया। तो ये तो बहुत ही सिंपल था, आप समझ सकते हो, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई। अब एक चीज़ बस ये कर लेंगे कि जब ये काम पूरी तरीके से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ पहले कर देते हैं, यहाँ पे वेट लगा देते हैं, ठीक है, ताकि कोई डिले हो तो।
ये वो कर, और फिर उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ें कर लेंगे कि भैया हमारा सारा काम हो गया है, तो अलर्ट, और अलर्ट के बाद हम यहाँ पे मैसेज डाल देंगे कि सक्सेसफुली सक्सेसफुली इमेज अपलोडेड, ठीक है। और साथ ही साथ सेट फाइल नेम। अब क्या करेंगे, देखो मैं क्या कर रहा हूँ, अब ये लॉजिक वैसे मुझे रिट्रीव फाइल के बाद लिखना चाहिए, तो बेसिकली मैं कर ये रहा हूँ कि जो भी फाइल मैंने भाई अपलोड की थी तो उसका यहाँ पे नेम आएगा, वो फाइल यहाँ पे अपलोड होगी, राइट। तो मैं वापस से इसको इनिशियलाइज कर दे रहा हूँ, मतलब मैं वापस से इसको revert back to original state पे ले जा रहा हूँ, जो कि है नो इमेज सेलेक्टेड। तो ये हमारा वापस से मैंने क्या किया भैया, मतलब इमेज तो अपलोड हो ही चुकी है ना, अब दूसरी इमेज को अपलोड करना है, तो मैंने वापस से स्टेट में चेंज कर दिया कि भैया ठीक है, अब आप फिर से नई इमेज को अपलोड कर सकते हो, और फाइल फाइल को भी नल कर दिया ताकि आप दूसरी इमेज को भी अपलोड कर पाओ। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे हमारा ये हैंडल कंप्लीट, क्या बोलूँ, हैंडल सबमिट पूरा फंक्शन कंप्लीट होता है, ठीक। अब आते हैं हमारे रिट्रीव फाइल फंक्शन पे। तो रिट्रीव फाइल फंक्शन बेसिकली क्या करेगा, ये हमारी इमेजेस के डेटा को फेच करने में हमारी हेल्प करेगा, क्योंकि आप देखोगे जो हमारा डेटा रहता है वो क्या होता है, वो पूरा जैसे पीएनजी के फॉर्म में, राइट, इमेज जो है वो पीएनजी के फॉर्म में, तो उसको मुझे थोड़ा डेटा फॉर्मेट में लाना होता है जिसको मैं ईजिली अपलोड कर सकूँ, रिट्रीव कर सकूँ, ताकि मैं उस फाइल का नेम और कोई इन्फॉर्मेशन जो मुझे चाहिए वो सारी चीज़ें मैं निकाल सकूँ, क्योंकि मेरा कंप्यूटर कोई इमेज तो समझता नहीं है, वो समझता है डेटा पॉइंट ऑफ व्यू से। अब वही चीज़ मैं यहाँ पे करूँगा रिट्रीव फाइल फंक्शन पे। तो अब इस रिट्रीव फाइल में हम लोग एक इवेंट को कैप्चर करेंगे। तो बेसिकली होगा क्या कि जब हम अपनी फाइल को चूज़ करेंगे, राइट, चूज़ इमेज बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारी फाइल चूज़ होगी, और जैसे ही हम फाइल को चूज़ करेंगे और जैसे ही फाइल हमारी चूज़ होगी तो ये वाला इवेंट हमारा ऑन चेंज इवेंट ये रन कर जाएगा, ठीक है। तो हमारा ये जो ऑन चेंज इवेंट है वो रन कर जाएगा। तो ये इवेंट जैसे ही रन करेगा मैं उसको यहाँ से कैप्चर कर लूँगा, और फिर मैं क्या करूँगा, सिंपली इस इवेंट का यूज़ करके अपने जो फाइल का डेटा है उसको ले लूँगा। तो e dot target dot files. अब ये फाइल्स में क्या होगा, फाइल्स ऑफ ज़ीरो में क्या होगा, बेसिकली बेसिकली ये जो हमारी फाइल्स है, राइट, ये एक एरे होती है जो कि हमारे जो भी हम फाइल सेलेक्ट करते हैं उसके ऑब्जेक्ट को ये रखती है, ठीक है। तो ये बेसिकली जो हमारी यहाँ पे फाइल्स मैंने लिखी है ना, ये एक्चुअली में एरे ऑफ फाइल्स ऑब्जेक्ट है। तो उसमें से क्योंकि मैं सिर्फ एक ही इमेजेस को सिलेक्ट कर रहा हूँ, एक ही इमेज को सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो मुझे जीरोथ इंडेक्स वाली फाइल को सिलेक्ट करना होगा। समझ रहे हो आप? जैसे अगर मैं मल्टीपल फाइल्स को यहाँ पे सिलेक्ट करता, मान लो पांच फाइल्स को सिलेक्ट करता, तो अगर मुझे जीरोथ इंडेक्स एक्सेस करना है तो मैं जीरोथ इंडेक्स वाली फाइल को एक्सेस करता, फर्स्ट इंडेक्स वाले को एक्सेस करना है तो फर्स्ट इंडेक्स वाले को एक्सेस करता। तो जैसे ही मैं ये चूज इमेज पे बटन पे क्लिक करूंगा, हमारी फाइल में चेंज होगा, ऑन चेंज इवेंट रन कर जाएगा, मतलब ये वाला, और इसके थ्रू हमारा रिट्रीव फंक्शन कॉल कर जाएगा। और मैं इसके थ्रू, इस फाइल्स ऑब्जेक्ट के थ्रू, जो कि एक एरे ऑफ फाइल्स ऑब्जेक्ट को कैप्चर करता है, उस फाइल ऑब्जेक्ट को ले लूँगा, मतलब अपनी इमेज को यहाँ पे ले लूँगा। और ये चीज़ मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं आपको कंसोल करा के दिखाऊँ, लॉग डेटा सेव, ठीक है, और वापस से चलते हैं अपने ब्रेव ब्राउज़र पे, और यहाँ पे आपके लिए मैं कंसोल ओपन कर देता हूँ। ओके, अभी यहाँ पे कुछ मैंने क्लास यूज़ कर लिया है तो मैं इसको चेंज कर दूँगा।
ओके, और यहाँ पे आप देखना क्या होगा, जैसे ही मैं चूज़ इमेज पे जाऊँगा, ओके मैंने कोई दूसरा अपना कर लिया है, गो टू पिक्चर्स। ओके, अब यहाँ पे आप देखोगे मैं लेट से इसको सेलेक्ट करता हूँ या फिर लेट से इसको ही सेलेक्ट करता हूँ, ओपन। तो आप देखोगे जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया यहाँ पे, आप देखोगे हमारे पास उस फाइल की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई है, देख रहे हो आप। तो आप देखोगे कि ये फाइल कब बनी थी, कब लास्ट मॉडिफाइड हुई थी, इस फाइल का नाम क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन इस डेटा वाले वेरिएबल में आ गई है। तो मैंने जैसे आपसे बोला था राइट, एक फाइल का हमारे पास ऑब्जेक्ट है और उस फाइल के ऑब्जेक्ट में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो आप देख सकते हो उसका नेम, डेट, सब कुछ, मॉडिफिकेशन कब हुआ है, साइज़ कितना है, सारी इन्फॉर्मेशन इस डेटा में आ चुकी है। अब मुझे बस इस डेटा को ही यूज़ करना है और इसको क्या करना है, जल्दी से अपने हैंडल सबमिट वाले फंक्शन को पास कर देना। मतलब हैंडल सबमिट वाले को क्या पास करना है, यहाँ से मुझे अपनी फाइल को सेट कर देना है ताकि हैंडल सबमिट जो कि यहाँ पे हमारी फाइल्स को एक्सेस कर रहा है उसको वो एक्सेस कर सके। ओके, तो ये चीज़ हो गई। अब मैं यहाँ पे फाइल को रीड करूँगा, रीडर और न्यू विंडो डॉट रीड। तो ये बेसिकली हमारी फाइल को रीड करने में हेल्प करेगा, फाइल रीडर, ठीक है। और इससे रिलेटेड मैं आपको रिसोर्सेज शेयर कर दूंगा, अगर आपको डेप्थ में जानना है कि ये सारी चीज़ें कैसे वर्क करती हैं तो आप वहाँ से देख सकते हो। और मैं जो रीड वाला काम करूँगा वो एज अ बफर करूँगा, सो रीड्स एरे बफर, और यहाँ पे मैं अपना डेटा पास कर दूंगा। तो ये जो डेटा है ना, मैंने यहाँ पे इसको पास कर दिया ताकि मैं इस डेटा को, इस फाइल को रीड कर सकूँ। और जैसे ही ये रीड वाला प्रोसेस खत्म हो जाएगा, अभी हम कैसे पता करेंगे कि हमारी फाइल को हमने पूरी तरह से रीड कर लिया है, तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा reader dot on load end. तो भैया जब आपने पूरी तरह से फाइल को रीड कर लिया हो, क्योंकि आपकी फाइल एक डेटा के फॉर्म में थी, राइट, जैसे मैंने दिखाया था नेम था उसमें, मॉडिफिकेशन डेट थी, बहुत सारी चीज़ें थी। तो मैं यही कह रहा हूँ कि जब मैंने अपनी फाइल को पूरी तरह से रीड कर लिया हो तब आप क्या करो, सिंपली फाइल को सेट कर दो, set file e dot target dot files, यहाँ से मैंने अपनी फाइल को सेट कर दिया। ओके, और इसके बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, अपनी फाइल का नेम भी सेट कर दूंगा। जब हमारा ये सारा काम हो जाएगा, फाइल नेम को भी मैंने यहाँ पे e dot target dot files zero, तो आपने देखा भी था कि उसके फाइल्स के ऑब्जेक्ट पे जो हमारी नेम प्रॉपर्टी भी थी, राइट, तो वापस ओपन करूँ तो आप देखोगे यहाँ पे नेम प्रॉपर्टी थी, राइट, डॉट नेम, जिसको मैं एक्सेस कर रहा हूँ इस ऑब्जेक्ट की इस प्रॉपर्टी को, तो उसको भी मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा। और लास्ट में यहाँ पे रहेगा ई डॉट प्रिवेंट डिफॉल्ट, ताकि ये रीलोड ना हो, ठीक है। तो भाई इस तरह से मैं अपनी पूरे डेटा को क्या कर लूँगा, रीड कर लूँगा। और इसको अब हम कर लेंगे सेव। तो अब एक बार इसको पूरी तरह से देख लेते हैं कि आखिर में ये पूरा पेज कर क्या रहा है, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेज है, इसी में सबसे ज़्यादा चीज़ें हम लोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप पूरे पेज को देखोगे तो सिंपली हमारे पास, यहाँ पे पहले आता हूँ, W browser. तो ये हमारा जो ये वाला पूरा पोर्शन है बेसिकली ये हमारे फाइल डॉट जे एस की ही कृपा से है, है ना। तो यहाँ पे आप देखोगे हमारे पास चूज़ इमेज का ऑप्शन है, अपलोड फाइल का ऑप्शन है। तो जब मैं चूज़ इमेज पे क्लिक करूँगा तो कोई भी इमेज जैसे मैं सेलेक्ट करूँगा, ये इमेज मैंने सेलेक्ट किया तो आप देखोगे ये तुरंत से रन कर जाता है। अब जब मैं अपलोड फाइल पे क्लिक करूँगा तो क्या होगा कि हमारा ये देखोगे आप अनेबल टू अपलोड इमेज हो गए, तो यहाँ पे कुछ एरर आ गया, मतलब मैंने कुछ गड़बड़ की है। तो चलो अच्छा है मैंने वहाँ पे ट्राई एंड कैच लगा दिया था। तो let's see कि क्या गड़बड़ की है। एक बार यार इंटरनेट कनेक्शन भी चेक कर लूँ, कभी कभी इंटरनेट का भी इशू हो जाता है। ओके यार मैंने यहाँ पे तो एक गड़बड़ कर दी, यहाँ पे होगा डॉट अपेंड, मैंने अपेंड नहीं लगाया था, तो पहले चेक कर लेते हैं हम, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं और रिफ़्रेश करेंगे, फिर से मैं एक बार ट्राई करूँगा, इमेज सेलेक्ट अपलोड फाइल, अभी भी कुछ इशू है, let's go back. Okay guys, I think मैंने प्रॉब्लम सॉल्व कर ली है कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। ओके गाइज, एक्चुअली में मैंने इशू का पता लगा लिया है। इशू कहाँ पे था, वो अवेट वाले पार्ट में था, तो इसकी वजह से ही ये इशू हो रहा था। तो अवेट कर रहा था तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। बट अगर यहाँ से आप अवेट हटा दोगे और वापस से चलेंगे, और अब मैं वापस से चूज़ इमेज करूँगा और let's say इस इमेज को चूज़ कर लेते हैं और यहाँ पे मैं करता हूँ अपलोड फाइल, तो आप देखोगे आपको इशू नहीं आएगा। तो अब ये देखो सक्सेसफुली इमेज अपलोडेड। तो एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट कभी कभी मुझे भी कंफ्यूज कर देती है, ठीक है। बट ओके, यहाँ पे अभी कुछ आ रहा है रिजॉल्वर और A D R is not configured for, ठीक है इस एरर को देखते हैं अभी क्या इशू आ रहा है। Let's go back for example for now. ठीक है, पहले तो चेक कर लेते हैं कि एक्चुअली में इमेजेस सही से हमारे स्टोर हो भी रही हैं कि नहीं कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर हमारे में स्टोर ही नहीं हो रही है इमेजेस तो डेफिनेटली वैसे भी कुछ ज़्यादा कर नहीं पाएंगे, चेक नहीं कर पाएंगे। तो पहले एक बार चेक कर लेते हैं, मतलब चेक करने के लिए हम चले जाते हैं डिस्प्ले डॉट जे एस में, और जैसे कि मैंने बताया बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। पिनाटा पे अब स्टोर हो गई है, मतलब I P F S पे at the end of the day, और यहाँ पे हमने यूज़ किया है रिट्रीव फाइल वाले फंक्शन को ताकि हम फाइल का डेटा फेच कर सकें, और फिर हैंडल सबमिट के थ्रू अपने डेटा को हमने I P F S पे भेज दिया है। और ये वाली फंक्शनलिटी किस लिए, ताकि हम अपनी इमेजेस को चूज़ कर सकें। और यहाँ पे एक चीज़ ये कर सकते हैं कि अभी आप देखोगे अपलोड बटन पूरे टाइम एक्टिव है, राइट। तो इवन दो कोई फाइल भी नहीं है तब भी एक्टिव है, तो कोई भी क्लिक कर सकता है इस पर। तो इस चीज़ को रोकने के लिए मैं यहाँ पे इसको डिसेबल कर दूंगा जब तक कि हमारे पास फाइल आ नहीं जाती। Disabled equal to not file. तो बेसिकली जो हम लोगों ने स्टेट लिखा हुआ है, राइट, अगर आपको याद हो यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे फाइल के स्टेट को सेट भी कर रहे हैं, राइट, इस जगह पे यार यहाँ पे सेट फाइल, तो इसको यहाँ पे सेट कर रहे हैं। तो जब तक ये सेट ना हो जाए तब तक हम इसको चेंज नहीं करेंगे, मतलब तब तक हम इसको डिसेबल ही रखेंगे। तो अगर मैं वापस से चलता हूँ और आप देखोगे अब ये डिसेबल हो गया। तो जब मैं चूज़ कर लूँगा इमेज कोई, तो अब ये अपने आप एक्टिव हो जाएगा, ठीक है।
Now go back to display dot J S ताकि हम पहले चेक कर सकें कि कॉन्ट्रैक्ट में एक्चुअली में इमेजेस स्टोर हो रही हैं कि नहीं, क्योंकि यही सबसे बड़ी बात है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट में एक्चुअली में यूआरएल स्टोर हो रहे हैं कि नहीं, फिर उसके बाद बात की बात करेंगे। अब डिस्प्ले डॉट जे एस में भी हमें अगेन ज़रूरत पड़ेगी हुक्स की, तो मैं यहाँ से करूँगा हुक्स को इंपोर्ट। यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी मुझे यूज़ स्टेट हुक की, फ्रॉम रिएक्ट से जो मैं करूँगा इंपोर्ट, ठीक है। और यहाँ पे भी इंपोर्ट कर लेते हैं अपने सी एस एस को, तो डायरेक्टली यूज़ डॉट सी एस एस। और यहाँ पे भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी एक्चुअली मैं कॉन्ट्रैक्ट की और हमारे प्रोवाइडर की, तो मैं यहाँ पे डिस्प्ले कंपोनेंट को यूज़ कर लेता हूँ। मैंने पहले इंपोर्ट कर लिया था तो कोई इशू भी नहीं है अब। और इसमें मैं पास कर देता हूँ कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट, और यहाँ पे पास कर दूँगा अपना अकाउंट, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी हमारे डिस्प्ले डॉट। और यहाँ पे मैं एज अ प्रॉप इसको फिर कॉन्ट्रैक्ट और अकाउंट। तो पहले चलिए यहाँ पे जल्दी से अपने रिटर्न स्टेटमेंट को लिख लेते हैं, फिर सारे फंक्शंस जो भी हमें रिक्वायर्ड होंगे उसके हिसाब से बनाएंगे। तो पहले तो यार जल्दी से ब्यूटीफुल सी एस एस की ज़रूरत पड़ेगी और वो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे इमेज लिस्ट का, ताकि जो भी इमेजेस अपलोड हो वो लिस्ट के फॉर्म में शो हो। और यहाँ पे ही बेसिकली हम अपनी इमेजेस को शो करेंगे इन दोनों ब्रैकेट्स के विदिन। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इमेज डिस्प्ले अभी के लिए, डेफिनेटली बाद में इसे हम चेंज कर देंगे, यहीं पर हम अपनी इमेज को डिस्प्ले करेंगे। फिर उसके बाद मुझे यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी इनपुट की, ताकि मुझे अगर किसी यूज़र से स्पेसिफिक किसी यूज़र का डेटा देखना है, किसी यूज़र की इमेजेस देखनी है, तो उससे रिलेटेड हम यहाँ पे उसका एड्रेस डालेंगे। और टाइप टेक्स्ट होगा, प्लेस होल्डर में डाल देंगे इंटर एड्रेस जिसका भी आपको एक्सेस करनी है इमेज, और फिर यहाँ पे क्लास नेम और इसमें भी एड्रेस लिख देंगे, ठीक है। ये हमारा ब्यूटीफुल सा सी एस एस। ओके, इसके बाद यहाँ पे हमें एक बटन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, जिसके थ्रू हम अपने फंक्शन को कॉल कराएंगे जो कि हमें गेट डेटा करके देगा। ओके, और यहाँ पे क्लास नेम सेंटर, ये सारी चीज़ें मैंने सी एस एस में प्रोवाइड कराई हैं, तो डोंट वरी। और ये बेसिकली बटन क्या करेगा, एक गेट डेटा फंक्शन को कॉल करेगा जो अभी हम बनाएंगे, ठीक, गेट डेटा, ठीक है। यहाँ पे मैं कर देता हूँ गेट डेटा, ठीक है। यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं गेट डेटा को ताकि कोई एरर ना आए, const get data data this, okay. और यहाँ पे एसिंक अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो, और मैंने किया सेव, डॉट जे एस को भी सेव कर लेते हैं, ठीक है। एक बार पहले चेक कर लेते हैं कि डिस्प्ले कैसा लग रहा है। ये काफ़ी नीचे आ गया है, ओके ओके I think वो इसलिए आया है बिकॉज अभी हम लोगों ने यहाँ पे चेंजेस नहीं किए हैं, जो कि अभी कर देंगे तो ये नहीं आएगा। ये एक्चुअली मैं इसकी वजह से ये कर रहा है क्योंकि मैंने टेक्स्ट लिख दिया है, बट ठीक है वो भी हम लोग सही कर देंगे। तो यहाँ पे हम एक पहले स्टेट डिफाइन कर लेते हैं जो कि हमारे डेटा को सेट करने में काम आएगा, मतलब हमारी इमेजेस के डेटा को। तो डेटा सेट डेटा, ओके, ठीक है, सेट डेटा यूज स्टेट, इसको इनिशियली कर देते हैं, ओके। एंड then अपने इस गेट डेटा फंक्शन में अब हमें क्या करना होगा, हमें अपने बेसिकली जो भी हमारे पास किसी भी यूज़र का यूआरएल है, जो कि हम कैसे कॉल करेंगे, डिस्प्ले फंक्शन कॉल करेंगे। और ये डिस्प्ले फंक्शन हमें क्या देगा, एरे देगा, राइट। एरे किसकी देगा, एरे ऑफ एक्सेस देगा, मतलब कि ये वाली array, sorry not array of access, actually array of string देगा, राइट, जिसमें कि हमारे यूजर से रिलेटेड जितना भी यूआरएल है वो हमें फेच करके यहाँ पे मिल जाएगा और इसी यूआरएल को फिर हम शो कर पाएंगे अपने यूज़र को। तो ये चीज़ हमें करना है और इसके लिए पहली चीज़ हमें क्या करनी पड़ेगी, यहाँ पे एक वेरिएबल चाहिए होगा, let data array, okay. And यहाँ पे पहले मैं क्या करूँगा, पहले मैं देखूँगा कि कोई अदर एड्रेस आया है कि नहीं, मतलब कि किसी ने यहाँ पे कोई एड्रेस तो नहीं पुट ऑन किया है। अगर किसी ने कोई एड्रेस पुट ऑन किया है तो भैया उसको हम फेच कर लेंगे, अगर नहीं, अगर पुट ऑन, क्या कह रहा हूँ मैं, मैं कह रहा हूँ कि अगर किसी ने अपना एड्रेस डाला है तो उसको हम गेट कर लेंगे, ठीक है। अदरवाइज़ फिर हम उसी यूज़र का एड्रेस गेट करेंगे जिसने इसको कॉल किया हुआ है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और यहाँ से मैं डॉट एड्रेस वाली वैल्यू को फेच कर लूँगा, here but here right dot value. तो बेसिकली मैंने क्या किया है, अरे रेक्ट, ठीक है। तो मैंने क्या किया है, सिंपल आपको बता देता हूँ कि जो भी यूज़र इसमें इनपुट करेगा, कोई एड्रेस अगर इनपुट करेगा तो मैं उसको यहाँ से क्या कर लूँगा, फेच कर लूँगा। अच्छा, यहाँ पे मैंने क्लास नेम गलत दिया हुआ है, ठीक है, अब ये सही है। अब यहाँ पे अदर एड्रेस हम यहाँ पे फेच कर लेंगे। तो पहले हम चेक कर लेंगे कि अदर एड्रेस हमारे पास है कि नहीं है, अदर एड्रेस हमारे पास है कि नहीं है। अगर हमारे पास अदर एड्रेस है तो हम क्या करेंगे, डेटा एरे में, डेटा एरे में अवेट कॉन्ट्रैक्ट डॉट डिस्प्ले और यहाँ पे मैं उस एड्रेस से रिलेटेड डेटा को बुला लूँगा, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे अगर आप जाओ वापस अपलोड डॉट सॉल्व में, तो यहाँ पे आप देखोगे मैं क्या कर रहा हूँ, एड्रेस पास कर रहा हूँ। तो अगर मैंने किसी का एड्रेस इंटर किया है तो मैं उसका एड्रेस यहाँ पे डालूंगा और पहले चेक होगा कि भैया कहीं मतलब आपको ओनरशिप है भी कि नहीं, क्योंकि आप तो रियल ओनर हो नहीं इसके, तो वो चेक करेगा ओनरशिप है कि नहीं। अगर ओनरशिप है तो वो आपको एरे रिलेट, इससे जो भी रिलेटेड एरे है वो आपको यहाँ पे रिटर्न कर देगा, ठीक है। और ये चीज़ मैं आपको करके भी दिखा दूंगा कंसोल डॉट लॉग करके, ठीक है, ताकि आपको पूरी तरह से दिख भी जाए। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब कि अगर मान लो आपकी एरे नहीं आती है, तो उस केस में हम डेटा एरे को क्या करेंगे, अवेट जो भी कनेक्टेड अकाउंट है, इसलिए मैंने को वहाँ पे अकाउंट को भी पास कराया था एज अ प्रॉप, तो मैं उसी का डेटा फिर यहाँ पे शो करा दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ इस तरह से हम लोग कराएंगे, ओके। तो ये चीज़ हम यहाँ से ऐसे करा लेंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम एक और वेरिएबल बनाएंगे जिसका नाम है इज एम्प्टी। तो बेसिकली ये भी तो हो सकता है कि जिसने इस फंक्शन को कॉल किया उसके पास कोई यूआरएल ही ना हो, राइट, हो सकता है ना उसके पास कोई यूआरएल ही ना हो, अब वो उसने ज़बरदस्ती कॉल कर लिया है। तो इसी चीज़ को हम पहले चेक कर लेंगे कि object dot keys data array dot length is equal to zero और नॉट. तो अगर ये ज़ीरो है तो डेफिनेटली इसको एग्जीक्यूट करने का कोई मतलब नहीं है। अगर हमारे पास डेटा एरे में कुछ भी नहीं है तो उसको एग्जीक्यूट करने का कोई भी मतलब नहीं है। हम क्या करेंगे, डायरेक्टली आगे बढ़ जाएंगे। बट अगर ये एम्प्टी नहीं है, if it is not empty, it is not empty, then हम क्या करेंगे, एक एस टी आर वेरिएबल बनाएंगे, S T R और data array dot to string में कन्वर्ट करेंगे, because जो भी यहाँ पे वैल्यूज़ होंगी बेसिकली वो हमारे ऑब्जेक्ट फॉर्म में होंगी, तो इसीलिए मुझे उनको कन्वर्ट करना होगा किस फॉर्म में, उनको कन्वर्ट करना होगा मुझे स्ट्रिंग के फॉर्म में। और फिर मैं क्या करूँगा, इस स्ट्रिंग का मैं एरे बनाऊंगा, because अभी क्या है कि जो भी हमारे पास स्ट्रिंग आएगी वो एक पूरी कॉन्कैटिनेटेड फॉर्म में होगी। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, उनको स्प्लिट करूँगा इसके अकॉर्डिंगली, उसको स्प्लिट करूँगा मैं कॉमा के अकॉर्डिंगली। अभी आपको ये चीज़ थोड़ी ज़्यादा समझ में आएगी जब मैं इसको थोड़ा रन करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो अभी के लिए इसको एक बार सेव करते हैं, ओके, और एक बार इसको चेक करते हैं कि क्या अभी तक हिसाब किताब कैसा चल रहा है ना। एक बार इसको पहले चेक कर लेते हैं। तो लेट्स गो बैक, और यहाँ पे पहले यार जो पहले से रिलेटेड कंसोल डॉट लॉग है उनको यहाँ पे पहले वो कर देते हैं, म्यूट कर देते हैं ना, वो इशू क्रिएट कर देंगे। और फिर हमारे ऐप डॉट जे एस में हमने शायद कॉन्ट्रैक्ट को भी कंसोल कराया था, तो इसको भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ ताकि ये बार बार डिस्प्ले ना हो जब हम लोग अपना डिस्प्ले डॉट जे एस को, मतलब डिस्प्ले डॉट जे एस को चेक करें बेसिकली। एक बार इसको रिफ्रेश कर देते हैं, ओके। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, <clears throat> बेसिकली इस इमेज, इस यूज़र ने अभी कुछ इमेजेस अपलोड की थी, राइट। तो देखते हैं कि इसका डेटा फेच हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। बट यार अभी तो फेच होगा नहीं, बट ठीक है, एक चीज़ हो जाएगी, गेट डेटा में जो भी कंसोल किया है वो रन कर जाएगा, राइट। जो भी हम लोगों ने कंसोल किया तो उसको हम चेक कर पाएंगे। गेट डेटा, ओके, देखो यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, रिजॉल्वर और ए डी डी आर, ओके यहाँ पे कुछ है जो एक बार मुझे देखना पड़ेगा। अनकॉट प्रॉमिस एरर रिजॉल्वर और A D D R is not configured for E N S argument name, तो ये चीज़ उस समय भी आई थी। Okay, let me check this issue. तो दोस्तों मुझे पता चल गया कि गड़बड़ी कहाँ पर थी, और मैंने एडिटिंग के टाइम पे जब आपको शायद शुरुआत में पॉइंट आउट कर दिया है, अगर आप लोगों ने ध्यान दिया हो तो, मैंने एक्चुअली में कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस ही गलत कॉपी पेस्ट किया था, जिसकी वजह से ये एरर आ रहा था। तो अगर आपको अभी मैं दिखाऊं, मैं करता हूँ गेट डेटा, तो आप देखते हो ना ये एरर आ जाता है, राइट। ये एरर इसीलिए आ रहा है बिकॉज अगर मैं लेके चलूँ अपने वी एस कोड पे, तो आप देखोगे मैंने कॉन्ट्रैक्ट के एड्रेस को ही गलत कॉपी पेस्ट किया था, और जिसकी वजह से ये एरर आ रहा था। आप देख रहे हो ना, जी ड्राइव वाइफ सब लिख के आ गया है, मतलब मैं कुछ भी कर रहा हूँ, मैं कुछ भी कर रहा हूँ, आप देख रहे हो। आप लोग भी सोचोगे क्या चल रहा है भाई, ये सब कुछ भी कर रहे हो क्या आप? तो यार सही कर देता हूँ कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस। तो कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस ये है हमारा, ये सही कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस है। अब मैं जब इसको रन करूँगा तो देखना कोई एरर नहीं आएगा। लेट से मैं गेट डेटा कॉल करूँगा, ठीक है, अभी कोई एरर इसलिए नहीं आएगा। ओके, मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, फिर करते हैं गेट डेटा को कॉल, ठीक है। अभी कुछ हो नहीं रहा है, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी, वो तो अभी हम चेक कर लेंगे, बट आप देखोगे कोई अब एरर नहीं आ रहा है, ठीक है। और यार सॉरी फॉर दैट, ये क्या मैं करता रहता हूँ ना, कभी कभी आप लोग भी सोचते होगे कि यार क्या चल रहा है सब। चलो ठीक है, मगर हमारे कॉन्सेप्ट में अभी कोई गड़बड़ी नहीं है, हम लोगों ने कोड भी एकदम सही किया है, वहाँ कोई इशू नहीं है। मेरी ही गलती थी, मैंने कॉन्ट्रैक्ट के एड्रेस को गलत कॉपी पेस्ट कर दिया था। तो यार वापस से चलते हैं वी एस कोड पे, और डिस्प्ले डॉट जे एस के लॉजिक को हम लोगों ने अधूरा ही समझा था, अब इसको पूरी तरह से समझते हैं। तो फिलहाल जैसे कि अभी तक हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि ये हमारी डेटा एरे है, यहाँ पे हम जो भी एड्रेस डालेंगे, फिलहाल अभी हमने कोई एड्रेस डाला नहीं है, हमने एम्प्टी रखा है। तो क्योंकि हमने एम्प्टी रखा है तो सीधी सी बात है ये वाला लॉजिक कॉल नहीं हुआ होगा, है ना, क्योंकि अदर एड्रेसेस में कुछ डाला ही नहीं, कुछ भी इनपुट में हमने डाला नहीं, हमने डायरेक्टली गेट डेटा को कॉल कराया।
तो जब मैंने ये किया होगा तो सीधी सी बात है ये रन किया होगा, तो उस अकाउंट के पास अगर कोई इमेज होगी तो वो हमारी डेटा एरे में आई होगी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, इसने चेक किया कि जो डेटा एरे हमारे पास आई है वो एम्प्टी तो नहीं है, उसकी लेंथ ज़ीरो तो नहीं है। अगर उसकी लेंथ ज़ीरो है तो डेफिनेटली फिर वो इस लॉजिक को रन नहीं करेगी और वो फिर इसको रन करेगी। If it is not empty then run this and otherwise run this. तो हुआ क्या है कि एक्चुअली मैं जब मैं अपलोड कर रहा था तो मैंने कुछ इमेजेस अपलोड कर दी थी एक्चुअली में, जब मैं टेस्ट कर रहा था कि गड़बड़ी क्या है तो मैंने कुछ इमेज इस अकाउंट से अपलोड की हुई है। तो हुआ क्या है, इसी वजह से ये एल्स वाले पार्ट में न जाके इस वाले पार्ट में आ गया है। तो इस पार्ट को भी आपको मैं शो कर देता हूँ। तो यहाँ पे लेट से मैं आपको cons not cons actually console करके दिखा देता हूँ, कंसोल लॉग, तो एस टी आर को भी कंसोल करा के दिखा देता हूँ और आपको साथ ही साथ मैं ये भी कंसोल करा के दिखा देता हूँ कि आखिर में हुआ क्या है वहाँ पे, लॉजिक क्या, क्यों मैंने इस तरह की चीज़ें की हैं। तो आपको ये चीज़ पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। मैंने किया सेव, एक बार वापस से चलते हैं बैक, मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ और एक बार मैं गेट डेटा फिर कॉल करूँगा। तो आप देखोगे यहाँ पे यही चीज़ों को मैं बता रहा था। यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे हमारे पास ये लिंक आ गई है और मैंने क्या किया है उसको एरे के फॉर्मेट में इस तरह से वो कर लिया है। एक तरह से यहाँ पे आप देखोगे एक तरह से मैंने इसको एरे के पार्ट में काफ़ी बढ़िया तरीके से रिप्रेजेंट कर लिया है। अगर ये चीज़ तब ज़्यादा समझ में आएगी अगर मैं एक और इमेज यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ और मैं लेट से किसी और इमेज को यहाँ पे अपलोड करता हूँ। ओपन किया मैंने, किया अपलोड फाइल, थोड़ा मैं वेट करना होगा, ओके। तो जैसे ही मैं करूँगा यहाँ पे मेटामास्क ओपन हो जाएगा। और यार एक चीज़ ध्यान देना कि जब आप ये चीज़ कर रहे हो, सेलेक्ट कर रहे हो इमेज को, राइट, तो बस एक चीज़ ध्यान देना कि आपका मेटामास्क Hardhat से ही कनेक्टेड हो, ठीक है। क्योंकि मैं अभी इससे पहले एक और गड़बड़ ये भी कर रहा था कि मैं मेटामास्क को मैंने गोरेली से कनेक्ट किया हुआ था, जिसकी वजह से अपलोड नहीं हो रही थी इमेज। तो इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें बता दे रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी की हैं गड़बड़ियाँ, तो आप ये मत करना, अदरवाइज़ आपको भी इशू होगा। मैं कर रहा हूँ कन्फर्म, अगर सब कुछ सही रहा तो हमारी इमेज अपलोड हो जाएगी और आप देख सकते हो ट्रांजैक्शन इज़ कन्फर्म्ड। और अब मैं अगर यहाँ पे गेट डेटा पे क्लिक करूँगा तो आप देखोगे ये मेरे पास इस तरह से आ, जो नाइनटीन्थ वाला पार्ट है, मतलब एस टी आर वाला पार्ट है ये, तो ये जो पार्ट है मैंने इसको कन्वर्ट किया स्ट्रिंग के फॉर्म में, तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, इसको कन्वर्ट कर दिया in a form of array, तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो देखो ये जीरोथ इंडेक्स पे ये वाली लिंक हो गई और फर्स्ट इंडेक्स पे ये वाली लिंक हो गई। और ये लिंक है क्या, ये लिंक एक्चुअली में अगर आप ध्यान दोगे तो ये हमारी एरे की, सॉरी not array की, हमारी ये इमेजेस ही हैं, ओके। ये हमारी इमेजेस हैं जो कि स्टोर हुई हैं I P F S पे। तो जब हम लोगों ने चूज़ इमेज किया तो फाइल अपलोड वाला फंक्शन रन किया होगा और फाइल अपलोड वाले फंक्शन ने हमारी इमेजेस को I P F S पे स्टोर किया और उसकी लिंक जनरेट की। वही लिंक अब मैंने क्या किया है, जब मैंने ये देखो ये थोड़ा स्लो है अभी मेरा नेटवर्क, बट ठीक है कोई इशू नहीं है। तो जब मैंने डिस्प्ले डॉट जे एस किया तो उसने क्या किया, उसने हमारे इस पर्टिकुलर यहाँ वाले इस वाले पर्टिकुलर पार्ट को कॉल करके अवेट कॉन्ट्रैक्ट डॉट डिस्प्ले, मतलब इस पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल किया, ये वाले फंक्शन को, और उसने उस यूज़र का, कौन से यूज़र का, जो ये हमारा कनेक्टेड यूज़र है, कहाँ गया यार, जो हमारा कनेक्टेड यूज़र है, अगर इसने कोई भी इमेज अपलोड की थी तो उसने उसका यूआरएल हमें फेच करके दे दिया, और जो कि हम लोगों ने डिस्प्ले डॉट जे एस में फेच कर लिया, उसको एक एरे के अंदर हमने कन्वर्ट कर दिया। तो यही सारी चीज़ें अभी तक हम लोग कर रहे हैं। अभी हम लोगों ने इसको डिस्प्ले के लिए कोई भी आ, मतलब वो नहीं लिखा है, लॉजिक नहीं लिखा है, अभी हम लोगों ने सिर्फ फेचिंग वाला काम किया है। अब हम लोग क्या करेंगे, जो ये हमारा इफ़ वाला पार्ट है, ठीक है, तो अब मैं इसको यहाँ से हटा दे रहा हूँ, कमेंट आउट कर दे रहा हूँ, आप लोग बाद में इसको रेफर कर सको। तो मेरे पास आपने देख लिया ना, इसमें क्या आ गई है, मेरे पास लिंक्स आ गई हैं इमेजेस की। अब मैं इन लिंक्स का यूज़ करूँगा इनको डिस्प्ले करने के लिए, और इसके लिए मुझे मैपिंग का यूज़ करना पड़ेगा। Const images S T R array dot map, और इसमें हमारा होगा आइटम कॉमा आई, और यहाँ पे बेसिकली होंगे हमारा रिटर्न स्टेटमेंट, जिसके अंदर हम लोग अपने इमेज टैब को यूज़ करेंगे। और इस इमेज टैब में, not actually image tag, tag कह रहा हूँ, टैब बार बार कह रहा हूँ, टैग सॉरी, और मैं इसे क्या करूँगा, एक हाइपर लिंक के थ्रू, क्योंकि मुझे यहाँ पे एक हाइपर लिंक भी रखनी है ताकि जब मैं इमेजेस को अपलोड करूँ और वो इमेजेस जब डिस्प्ले हों तो जैसे ही मैं इमेजेस पे क्लिक करूँ तो वो क्या करें, मुझे लेके चली जाएँ उसके फुल डिस्प्ले पे। ये चीज़ भी मैंने आपको डेमो के टाइम दिखाई थी, राइट। तो इसीलिए मैं एच रेफ में क्या करूँगा, आइटम की वैल्यू ले लूँगा, ठीक है, और की को ले लेते हैं आई, ताकि वो वाला इशू ना आए कि भाई you know मतलब की आपको प्रोवाइड करनी होती है जब भी आप एरे के एलिमेंट्स को इस तरह से रेंडर कर रहे हो तो रिएक्ट पे। और यहाँ पे कर दो इसे ब्लैंक, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने कर दी। अब इसी के अंदर हम लोग अपना इमेज टैग लिखेंगे। तो अब इस इमेज टैग में भी हम लोग की की डिफाइन कर दी मैंने आई, स्पेस कम कर देते हैं, और यहाँ पे हमारा आएगा सोर्स। तो सोर्स क्या है, ये वही सोर्स है जहाँ पे हमारी इमेजेस बेसिकली शो होंगी। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे बैकटिक्स लगाऊंगा और मैं यहाँ पे आप देखोगे मैंने पिनाटा का एक तरह से यूआरएल, जो डिफ़ॉल्ट यूआरएल होता है आईपीएफएस को एक्सेस करने का, वो डिफ़ॉल्ट यूआरएल मैंने पहले लिख दिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा टेम्पलेट स्ट्रिंग को, यहाँ पे मैंने क्या कर्ली ब्रेसेस, और जो भी मेरा आइटम है, राइट, मतलब जो भी हमारे पास लिंक्स आ रही हैं उसमें से मैं सब स्ट्रिंग सब स्ट्रिंग सिक्स से शुरुआत करूँगा। अब इसका क्या मतलब है मैं आपको अभी बता देता हूँ। फिलहाल पहले इसको जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ये क्यों किया है। इसका क्लास नेम दे देते हैं इमेज लिस्ट, ताकि इमेज जो है हमारे लिस्ट की फॉर्म में डिस्प्ले हो। और भैया मैंने किया इसे क्लोज। ओके, अब मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देखोगे आइटम डॉट सबस्ट्रिंग करके मैंने ये चीज़ की है, मेक श्योर की है कि जैसे कि अभी क्या होगा कि अगर मैं आपको वापस से लेके चलूँ तो यहाँ पे आप देखोगे ये इमेजेस के पास ये पूरा यूआरएल है, राइट। तो ये मुझे पूरा यूआरएल नहीं चाहिए, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पहले से ही जो H T T P S gateway dot pinata dot cloud slash I P F S के बाद वाली लिंक को यूज़ करना चाहता हूँ। इन द सेंस अगर मैं इसे आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे मैंने देखो ये यूआरएल प्लेस किया, ठीक है, ये यूआरएल, और इसके बाद मुझे सिर्फ और सिर्फ ये चाहिए, राइट, मुझे सिर्फ ये चाहिए। तो मैंने उसी चीज़ को यहाँ से एक्सेस किया। तो आप देखोगे ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। तो मुझे इसके बाद का डेटा चाहिए, तो मैंने सिर्फ इसके बाद का डेटा यहाँ पे इस तरह से क्या कर दिया है, अटैच कर दिया है, ताकि जब मैं इंटर करूँ तो ये गेटवे ऑफ पिनाटा से थ्रू हमें I P F S image fetch करके दे दे। तो ये चीज़ है। बेसिकली मैंने ये भी ट्राई किया था कि मैं डायरेक्टली इस तरह से भी करने की कोशिश कर रहा था, जहाँ पे मैं कोशिश कर रहा था कि यार मैं डायरेक्टली इसी लिंक से एक्सेस कर लूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे इस पर मैं क्लिक करता हूँ या फिर यहाँ से इसे मैं कॉपी करता हूँ और इसको भी एक्सेस करता हूँ, तो ये देखो ये हमें शो कर देता है, राइट। ओपन ब्राउजर जाता हूँ ये शो कर देता है। बट जब यही चीज़ मैं इमेज सोर्स के साथ कर रहा था तो वो चीज़ वहाँ पे वर्क नहीं कर रही थी। तो इसीलिए मैंने क्या किया, मैंने दिमाग लगाया, मैंने क्या किया, यहाँ पे पिनाटा का एक गेटवे वाला जो लिंक था वो मैंने शुरुआत में अटैच कर दिया और फिर बाद में मैंने क्या किया, जो हैश था हमारी इमेज का उसको सिंपली इसके साथ कॉन्कैटिनेट कर दिया। और इसी चीज़ के लिए मैंने यहाँ पे आइटम डॉट सबस्ट्रिंग सिक्स कर दिया है, तो हमें उस इमेज की सबस्ट्रिंग मतलब एक तरह से उसका हैश मिल गया और बस हमने उसको अटैच कर दिया इसके साथ। ओके, और जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तो यहाँ पे हम लोग सेट कर देंगे अपनी डेटा को विथ this images value, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बनाया था राइट स्टेट, हाँ, तो ये चीज़, और यहाँ पे हमारी इमेजेस हो जाएंगी सेट। देख लेते हैं कोई एरर तो नहीं आ रहा है, टर्मिनल एक बार ओपन कर लूँ, हाँ कोई एरर नहीं है। और अब हम क्या करेंगे, इन इमेजेस को यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे। तो अभी यहाँ पे मैं इमेज डिस्प्ले ऐसे ही आ, लिख रहा था, राइट। अब मैं इसको क्या करूँगा, सिंपली इसको ले लेते हैं और अपने डेटा, क्योंकि इसी में देखो मैंने सेट किया इमेजेस को, तो ये पूरी इमेजेस अब मेरे इस डेटा वेरिएबल में है, तो मैं उसको यहाँ पे अब शो कर दूंगा और इसको एक बार अब हम चेक कर सकते हैं। तो वापस से जाते हैं रिएक्ट पे, तो रिफ्रेश मार लेते हैं एक बार ताकि कोई इशू ना आए। और यहाँ पे मैंने किया गेट डेटा, तो आप देख सकते हो, राइट। जैसे ही मैंने गेट डेटा पे क्लिक किया, इसने हमें ये इमेज ला के शो कर दी और साथ ही साथ ये इमेज भी ला के शो कर दी, क्योंकि हमने दोनों ही इमेज अपलोड की थी। तो अब मैं फिर से अगर चूज़ इमेज करूँगा और मैं किसी और इमेज को यहाँ पे डालता हूँ, let's say bridge वाली इमेज को डाल देता हूँ और मैं करता हूँ अपलोड फाइल, तो ये इमेज सक्सेसफुली अपलोड हो गई है। अब ये मेटामास्क पे ट्रांजैक्शन के लिए वो कर रहा है डिमांड। तो let's confirm this. I hope सब कुछ सही से वर्क कर जाएगा और अगर वर्क कर जाएगा तो हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो मुझे सिंपली फिर से गेट डेटा को रन करना पड़ेगा ताकि हमें ये इमेज अपलोड करके प्रोवाइड कर दे। तो ये हमारा ट्रांजैक्शन आप देख सकते हो कंफर्म हो गया है। मैं इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ। अरे यार मैंने क्या कर दिया, मैं इसको एक बार ओके रिफ्रेश हो ही गया है। अब मैं गेट डेटा पे क्लिक करूँगा तो अभी देख रहे हो मेरी इमेज तुरंत से नहीं आई है, बट थोड़ी देर बाद ये आ जाएगी। तो अगर आपकी इमेज का साइज़ ज़्यादा बड़ा है ना तो ये थोड़ा टाइम लगेगा, तो घबरा मत जाना कि यार मेरी इमेज क्यों नहीं आ रही है। कभी कभी क्या होता है कि इमेज का साइज़ अगर आप बहुत बड़ा रख देते हो तो पिनाटा से उसको रिट्रीव करने में, अपलोड करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इसी वजह से ये चीज़ हो रही है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे मैंने इंटर एड्रेस वाले का भी डेटा यहाँ पे लिखा ही हुआ है। तो मतलब कि अगर कोई इंटर करता है कोई इनपुट में इस फील्ड में, अगर कोई डेटा डालेगा तो क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको वैसे एक्सप्लेन तो कर ही दिया है, फिर एक बार आइडिया दे देता हूँ कि हमारा ये वाली वैल्यू फिर क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी, और फिर डेटा एरे में उस पर्टिकुलर एड्रेस की सारी इमेजेस आ जाएंगी, मतलब एक तरह से यूआरएल्स आ जाएंगे, और फिर हम उस डेटा एरे के साथ यहाँ पे मैनिपुलेशन करेंगे, ठीक है। बट वो तब करेंगे जब हम लोग बना लेंगे अपने शेयर बटन को, राइट। अगर आपको याद हो जब मैंने आपको ट्यूटोरियल दिखाया था तो यहाँ पे एक शेयर बटन भी था जिसके थ्रू मैं अपनी इमेजेस का एक्सेस किसी और एड्रेस को दे सकता हूँ। तो अब वो चीज़ हमें करनी होगी ताकि फिर हम इस फंक्शनैलिटी को भी टेस्ट कर सकें फाइनली, ओके। और इसमें हाँ यार एक चीज़ लास्ट में, अगर मैं इस पर देखो क्लिक करता हूँ तो देखो ये हमारी इमेजेस एक नए टैब में ओपन हो जा रही है बड़े पेज पे, राइट। तो ये क्यों हो पा रहा है, because of this functionality जो हमने यहाँ पे लगाई है, ये वाली जो मैंने इसको देखो, इसीलिए इसको मैंने इसके एंकर टैग के अंदर रखा हुआ है अपनी इमेज वाले को, ताकि जो भी आइटम है तो जो भी उसकी लिंक होगी मैं उस पर क्लिक करूँगा और उसके थ्रू ये हमें क्या ले जाएगा, IPFS के नेटवर्क पे ले जाएगा और वहाँ पे हमारी इमेज को फुल साइज़ में डिस्प्ले कर देगा। Okay, that's great. अब हमें बस फाइनली अब क्या करना है, अब हमें अपना शेयर बटन बनाना है और इसके लिए हमें मोडाल का यूज़ करना पड़ेगा भाई, मोडाल का यूज़ करना पड़ेगा। और मोडाल जी को यूज़ करने के लिए मुझे यहाँ पे आना होगा और इसकी के ऊपर मैं मोडाल जी को डिफाइन करूँगा, ठीक है। अभी के लिए यहाँ पे मैं करूँगा मोडाल जी भाई साहब, ठीक है, मोडाल मोडाल। और इसमें मुझे चीज़ें चाहिए होंगी कुछ, जैसे set open, set modal open, तो ये पूरा एक फंक्शन जो मैंने बनाया ऊपर, राइट, अपने यूज़ स्टेट का यूज़ करके वो पास करूँगा। साथ ही साथ मुझे कॉन्ट्रैक्ट के इंस्टेंस की ज़रूरत पड़ेगी तो वो पास करूँगा। बस इतना ही मुझे अभी काम होगा, फिर इसको हम लोग बाद में सही करेंगे। और अभी के लिए क्योंकि मुझे इसको पूरा एक में डाल देना चाहिए, अदरवाइज इसी तरह से एरर रिएक्ट फ्रेगमेंट चाहिए। तो अभी के लिए अब मोडाल जी को बनाते हैं, ये कैसे वर्क करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, ये क्या कर रहा हूँ मैं, सबसे पहले मुझे यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा क्या भाई, यूज़ इफेक्ट को, उसके बिना तो हमारा काम ही नहीं चलता है ना भाई। और उसके बाद अपने इंपोर्ट करेंगे हम CSS को ताकि कोई इशू ना आए। तो मोडाल करंट डायरेक्टरी में मोडाल डॉट सी एस एस पहले बना लेते हैं भैया अपना सुंदर से मोडाल को, तो देखने में कैसा है। तो इसके लिए अगेन मैं div class name modal background ground, तरह से एक और मुझे भैया क्लास चाहिए होगी, div class name modal container, and then we will have our another class name. वही हमारा कंटेनर की तरह वर्क करेगा ताकि हमारा मोडाल थोड़ा देखने में अच्छा लगे। और इसके अंदर हमारा टाइटल होगा it's say that is share with, जिसके साथ भी मैं शेयर करना चाहता हूँ। इसके बाद मुझे एक और डिव की ज़रूरत पड़ेगी, क्लास नेम होगा इसका बॉडी, ठीक है। और इसी के अंदर हम अपने इनपुट टैग को रखेंगे ताकि मैं जिसके साथ शेयर करना चाहता हूँ उसका एड्रेस यहाँ पे डाल सकूँ। तो इनपुट और type is equal to text, double quotes में रख टेक्स्ट, और क्लास नेम इसका होगा एड्रेस, एंड प्लेस होल्डर में कि भैया इसमें एंटर करो एड्रेस को जिसके साथ भी आप शेयर करना चाहते हो, enter address, and then we will close this, and then we will close this as well. Body को भी क्लोज कर देंगे। अब यहाँ पे मुझे एक फॉर्म चाहिए, ठीक है, अभी समझ में आएगा because इसी के अंदर हम अपने बेसिकली जो एड्रेसेस हैं, राइट, जिनको हमने फेच किया है, जिन जिनको साथ हम शेयर करेंगे, उन सारे एड्रेसेस को हम यहीं पे शो करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेलेक्ट, यहाँ पे आईडी, सेलेक्ट नंबर, और यहाँ पे मेरा होगा ऑप्शन। तो ये सारे ऑप्शंस हमारे होंगे, क्लास नेम, इसका एड्रेस, और यहाँ पे हम डाल देंगे पीपल विथ एक्सेस, यहाँ पे इसको भी कैपिटल कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं मोडाल का पूरा ढांचा बना रहा हूँ, जो आपने देखा भी था जब मैंने ट्यूटोरियल दिखाया भी था आपको कि हमारी एप्लीकेशन किस तरह से वर्क कर रही है। और उसके बाद हम यहाँ पे अपने फुटर को डिज़ाइन कर लेंगे, जहाँ पे हम अपने बटन्स को और सारी चीज़ों को रखेंगे, ठीक है, फुटर, और यहाँ पे होंगे हमारे बटन, और इसके थ्रू हम बेसिकली कॉल करेंगे एक शेयर फंक्शन को, नहीं बेसिकली शेयर फंक्शन को भी, शेयर फंक्शन को नहीं, इसके थ्रू हम कॉल करेंगे अपने क्लोज बटन को, ताकि हम अपने मोडाल को बंद कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने किया कॉल किसको, अपने सेट ओपन मोडाल फंक्शन को, जिसको मैंने एज अ पैरामीटर पास भी किया था, आपने अभी देखा भी, राइट, मैंने कंपोनेंट ऐप कंपोनेंट से पास किया था, और उसको मैं वापस से सेट कर दूंगा फॉल्स से, ताकि हम अपने मोडाल को वापस से बंद कर सकें। और यहाँ पे आईडी होगी हमारी कैंसिल बी टी एन, और हमारे पास एक और बटन होगा जिसके थ्रू हम शेयरिंग करेंगे। तो ये होगा बटन ऑन क्लिक, और इसके थ्रू हम कॉल करेंगे एक नए फंक्शन को जिसका नाम होगा शेयरिंग। तो शेयरिंग अभी इसको हम बना लेंगे, और ये करेगा हेल्प हमारी शेयर करने में, तो शेयर। और एक बार ये फंक्शन यहाँ बना भी लेते हैं ताकि कोई एरर ना आए। तो कॉन्स्ट शेयरिंग, तो दिस इज़ डन गाइस। एक बार इसको चेक कर लेते हैं कोई एरर तो नहीं आ रहा है। यहाँ से मैंने किया सेव, ये कोई एक इशू आ रहा है, लेट्स सी क्या इशू आ रहा है। कह रहा है set open modal is not defined, sharing is not defined. Okay, मैंने स्पेलिंग आई थिंक गड़बड़ की है, शेयरिंग में होगा आर, और मैंने सेट, ओके मैंने यहाँ पे पास किया नहीं, बेसिकली मैंने ये देखो ना यहाँ पे ये सेट मॉडल ओपन पास किया था ना, ये वाला फंक्शन सेट मॉडल ओपन, तो मैंने ये फंक्शन पास किया था, तो मैंने यहाँ पे इसको वो नहीं किया है, एज अ प्रॉप रिसीव नहीं किया है। तो सेट ओपन मॉडल और कॉन्ट्रैक्ट, लेट्स सी नाउ. तो आप देख सकते हो, ओके <laughs> मैंने बेचारा मेरा कैंसिल बटन तो गायब ही हो गया, आ गया यार कैंसिल।
यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं, ठीक है, तो कैंसिल सेव। तो यहाँ पे हमारा देखो पूरी मोडाल की जो स्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से डिज़ाइन हो चुका है। यहाँ पे हमारा शेयर विथ है, यहाँ पे हमारा इंटर एड्रेस होगा जिसका भी हम एड्रेस इंटर करेंगे उसके साथ शेयर हो जाएगा। ये वो लिस्ट है जिसमें कि हम पीपल जिनको भी एक्सेस देना चाहते हैं उस लिस्ट को हम यहाँ पे शो करेंगे। और फिर यहाँ पे शेयर बटन है जिसके थ्रू हम शेयरिंग वाले फंक्शन कॉल करेंगे, और ये कैंसिल बटन है जो इस मोडाल को बंद कर देगा, जो अभी बंद नहीं होगा because of obvious reason, जो अभी हम लोगों ने ऐप डॉट जे एस में चेंजेस नहीं किए, जो कि अब अभी हम लोग करेंगे। तो लेट्स गो बैक और ऐप डॉट जे एस पे चलते हैं। अभी आप देखोगे मैंने इसको क्या किया है, हमेशा के लिए शो किया हुआ है। तो ये हमेशा के लिए शो हुआ है इन द सेंस हमेशा ये दिखेगा हमें, बट ये चीज़ हम नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि भैया ये तभी शो हो जब हमारा ये वाला पार्ट मॉडल ओपन जो है वो ट्रू हो, राइट। तो अभी क्या है, ये इनिशियली तो फॉल्स है, तो जब ये फॉल्स है तब ये ना शो हो। तो यही चीज़ हम यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे मैं करूँगा पेरेंथेसिस मॉडल ओपन एंड, और यहाँ पे मैं अपने बटन को यूज़ करूँगा, राइट, जिसके थ्रू अगर आपको याद हो मैंने टॉप लेफ्ट कॉर्नर में, कॉर्नर कह रहा हूँ, कॉर्नर में मैंने आपको दिखाया था ना बटन, तो वो बटन मैं यहाँ पे बनाऊँगा ताकि हम अपने मोडाल को जब चाहे तब क्लोज़ कर सकें, जब चाहे तब ऑन कर सकें। और यहाँ पे क्लास नेम हो जाएगा हमारा शेयर, और अगेन यहाँ पे ऑन क्लिक, ये ऑन क्लिक क्या करेगा, ये हमारे मोडाल की ट्रू कर देगा। तो जैसे ही कोई इस पर क्लिक करेगा इसकी वैल्यू ट्रू हो जाएगी। Set open, sorry set modal open, open, और यहाँ पे मैं कर दूंगा ट्रू, और इसे मैं करता हूँ अब क्लोज, और इस बटन के अंदर हमारा शेयर वाला ऑप्शन होगा। ओके, तो यहाँ पे क्या है कि अगर मोडाल ओपन नहीं है मतलब कि ये फॉल्स है, ठीक है, तो अगर ये फॉल्स होगा इनिशियली तो ये फॉल्स है, तो जब ये फॉल्स होगा तो सीधी सी बात है इस पूरे वैल्यू एक्सप्रेशन की वैल्यू ट्रू हो जाएगी, तो फिर ये नेक्स्ट वाले एक्सप्रेशन पे जाएगा और इसके थ्रू हमें अपना बटन शो हो जाएगा। अगर मैं सेव करता हूँ, अभी वापस से चलता हूँ, तो एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं। ओके, अच्छा अभी के लिए मैंने इसको अभी भी अबेंडन नहीं किया ना, तो ये वाले पार्ट को मुझे अबेंडन भी करना होगा जो अभी भी शो हो रहा है। और इसको मैं कैसे करूँगा अबेंडन, मैं यहाँ पे लिख दूँगा कि यहाँ पे पहले करते हैं कि मॉडल अगर ओपन है, मतलब अगर ये वैल्यू ट्रू है तभी भैया हमको ये वाली वैल्यू शो करो। कौन वाली, अपना ये पूरा कंपोनेंट कट किया मैंने, इसको यहाँ पे पेस्ट किया, और सिंपल सी बात है मैंने इसको फिर पूरा करली ब्रेसेस के अंदर कर लिया। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर मॉडल की ओपन वैल्यू, इसकी वैल्यू ट्रू है तभी इसको शो करो, अगर ये फॉल्स है तो सीधी बात है इसे शो मत करो। मैंने किया सेव, वापस चलते हैं। ओके, एक बार रन करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। अभी भी ये गया नहीं, मतलब कुछ मैंने लेफ्ट का आउट कर दिया है। ओके, आई थिंक यहाँ पे मैं एक गड़बड़ कर दी भैया, इसको सही से कॉल नहीं किया था, अब सही है आई थिंक। अब एक बार रिफ्रेश करते हैं। Yes, now it is good. Actually मैं मैंने बिना फंक्शन कॉल के मैंने इसको डायरेक्टली ही कॉल करा लिया था, राइट। तो जैसे कि मैं इसको बार बार कॉल करा रहा था तो ये ट्रू हो जा रहा था, जब ये ट्रू हो जा रहा था तो सीधी सी बात है ये हमेशा शो कर रहा था, ये हमेशा डिस्प्ले कर रहा था। तो दैट वॉज क्या कहूँ, ब्लाइंडर कहते हैं ना शायद, मिस्टेक ब्लाइंडर जो भी कह लो, तो ये इस वजह से यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब ये सही है। तो अब मैं देखो यहाँ पे सेव किया है तो सब कुछ सही है। तो अब मैं जब इस शेयर बटन पे क्लिक करूँगा तो हमारा मोडाल ओपन हो जाएगा। जब मैं कैंसिल करूँगा तो अभी वहाँ पे मुझे I think मैंने फंक्शनैलिटी नहीं डाली है, बट यहाँ से अभी मैं पीछे तो नहीं जा सकता because अभी I think मैंने कैंसिल वाले बटन की फंक्शनैलिटी नहीं डाली है अपने मॉडल डॉट जे एस पे। अभी इसको भी देख लेते हैं, बट फिलहाल के लिए ये अब वर्क कर रहा है, राइट। एक बार चेक कर लेते हैं कि मैंने डाली है कि नहीं। Let's go and let's check our modal dot J S. यार कैंसिल वाली तो मैंने यहाँ पे डाली है तो ये कैंसिल हुआ नहीं। हम्म, क्यों हुआ ऐसा, क्यों हुआ ऐसा? जल्दी से एक बार चेक कर लेते हैं फिर से। Cancel, cancel is not working. Okay, तो मैंने एक्चुअली में प्रॉब्लम फाइंड कर ली है। प्रॉब्लम ये है कि जब मैं कैंसिल बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप देखोगे set open modal is not a function. तो एक्चुअली I think मैंने गड़बड़ ये की है कि जब मैं पास कर रहा हूँ यहाँ पे फंक्शन को तो मैं अलग अलग वैल्यूज़ पास कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे मैंने लिखा है सेट मॉडल ओपन और यहाँ पे मैंने लिख दिया है सेट ओपन मॉडल, तो इसीलिए ये गड़बड़ हो रही है। देख रहे हो आप, ये ओपन मॉडल है और ये मॉडल ओपन है। तो मुझे क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पे मैं ये करता हूँ कि मैं यही वैल्यू यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि ये इशू ना आए। और या फिर मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं यही नाम पास करता हूँ, अदरवाइज़ कन्फ्यूजन होगा हम लोग को बार बार, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट नेम हो जाएंगे। तो, तो मैं इसी को यहाँ पे इसे कॉपी करता हूँ और यहाँ पेस्ट। यार ये मैंने क्या किया, मैंने किया कॉपी, अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ इसे पेस्ट। ठीक उसी तरह से यहाँ पे भी मैंने किया पेस्ट। यार मैंने सब सही तो कर दिया था, अब क्यों पेस्ट कर रहा हूँ मैं, एक बार चेक कर लेते हैं। ओके ओके, अब सेव करते हैं कि अभी एक एरर आ रहा है, लेट्स चेक द एरर. और before that let me check यहाँ पे मैंने सही किया है कि नहीं। I think एक बार पेस्ट कर देते हैं, या अब सही है, ठीक है। तो अब मैंने सारी वैल्यूज़ को एक जैसा कर दिया है, पहले क्या था अलग अलग हो गई थी तो इसी वजह से कन्फ्यूजन हो गया था, बट I think अब इशू नहीं आएगा। एक बार मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, शेयर पे जाते हैं तो यहाँ पे ऑर्डर हमारा ओपन हो गया, कैंसिल करेंगे तो क्लोज हो गया, ठीक है। शेयर, क्लोज और ओके, सब चीज़ अब यहाँ पे वर्क कर रही है। अब शेयरिंग वाले फंक्शन में चलते हैं और यहाँ पे अब अपनी चीज़ों को पुटअप करते हैं। तो पहली चीज़ यहाँ से मैं एड्रेस को फेच करूँगा, बिकॉज जिस एड्रेस के साथ भी मैं वो करना चाहता हूँ, you know share करना चाहता हूँ, तो डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और यहाँ पे मैं डॉट एड्रेस डाल दूँगा, क्लास का नेम, और इसकी वैल्यू को फेच कर लूँगा। तो ओके, ये बार बार ठीक है। तो ये चीज़ मैंने क्या की, तो जो मैं यहाँ पे इनपुट ले रहा हूँ गाइस, राइट, यहाँ पे मैं इनपुट ले रहा हूँ, राइट, इंटर एड्रेस, तो मैं उसी एड्रेस की वैल्यू को यहाँ पे फेच करूँगा और फिर मैं क्या करूँगा, अवेट कॉन्ट्रैक्ट डॉट अलाउ, और यहाँ पे मैं अलाउ फंक्शन को जो हमारे कॉन्ट्रैक्ट का है उसे कॉल करा लूँगा। तो इसको मैं यहाँ रेसिंग बना देता हूँ और आप देखो कि मैंने क्या किया है, मैंने सिंपली यहाँ पे ये जो अलाउ फंक्शन है इसको कॉल करा लिया है, मतलब कि मैं इस यूज़र को एक्सेस दे रहा हूँ कि ये भी मेरी रिपोजिटरी को, मेरी इमेजेस को देख सकता है। तो यहाँ पे मैंने किया शेयर, ओके। तो अब ये चीज़ हम चेक भी कर सकते हैं। ओके, अभी हम लोग ये वाला भी आगे वाला काम भी करेंगे, but before that let us check this, ठीक है, कि सब सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसके लिए जैसे कि अगर मैं इस यूज़र का डेटा देखूँ तो अभी के लिए आई थिंक मैंने अपना Hardhat बंद किया तो इशू हो सकता है कुछ। यस, मैंने अभी Hardhat एक्चुअली में रीओपन किया था, इसी वजह से। तो मुझे फिर से एक बार इमेज यहाँ पे कुछ डिप्लॉय कर देनी चाहिए। तो मैं कर रहा हूँ अपलोड फाइल। तो ये अब एड्रेस क्या कर रहा है, कुछ फाइल्स को अपलोड कर रहा है। यहाँ पे मैं मेटामास्क पे ट्रांजैक्शन कंफर्म करूँगा, कंफर्म। ओके यार ये एड्रेस, अब देखो यार एक चीज़ और आपको दिखा देता हूँ कि ये भी इशू आता है। तो अभी आप एक इशू देख रहे होगे मेरी स्क्रीन पे जो आ रहा है, ये इशू हो सकता है कि आप पे भी आए। अब ये इशू हमारी डैप का इशू नहीं है, ये इशू हमारे ये मेटामास्क का इशू है, या फिर आप कह सकते हो Hardhat का इशू है। तो इसका मैंने काफ़ी सर्च किया था बट इस इशू का मुझे कोई ऐसा रेजोल्यूशन नहीं मिला। तो बहुत रेजोल्यूशन यही मिले कि आप अकाउंट को यहाँ से क्या कर दो, एक तरह से रीसेट करो। मैंने वो भी ट्राई किया था बट वो भी वर्क नहीं किया। तो इस केस में आप ये कर सकते हो, यहाँ पे मैं आपको एक एडवाइस दे सकता हूँ जो मैं करता हूँ, या तो आप इस अकाउंट को अभी के लिए यहाँ से डिलीट कर दो, ठीक है। तो इस अकाउंट को यहाँ से आप डिलीट कर दो, तो इससे क्या होगा कि मैं इसको फिर से इंपोर्ट करूँगा ताकि ये वाला इशू ना आए। तो होता क्या है पता नहीं कैसे इसमें ट्रांजैक्शंस वो होने लगते हैं, एक तरह से पाइल्ड अप होने लगते हैं, जिसकी वजह से ये कह देता है कि नॉन्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई है। तो ये इशू हो सकता है आपके में आए, और अच्छा हुआ ये आ गया, ताकि ये मैं वैसे अलग से आपको बताता, बट चलो ये आ गया है तो अब आप खुद से ही आ, समझ जाना कि मैं कैसे इसको रेक्टिफाई कर रहा हूँ। तो या तो आप इसके इसका ऑप्शन ये है कि आप दूसरा अकाउंट सेलेक्ट कर लो, ठीक है, या तो ऑप्शन ये है कि आप फिर से अकाउंट को इंपोर्ट कर लो। तो एक बार मैं क्या करूँगा, इम्पोर्ट अकाउंट को यहाँ पे फिर से इंपोर्ट कर लूँगा। तो हमारे पास तो बहुत सारे अकाउंट्स हैं राइट यहाँ पे, तो मैं कोई और अकाउंट यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। तो ये यहाँ से मैं किसी अकाउंट को इंपोर्ट कर लेता हूँ फिर से। तो लेट्स से मैं इस अकाउंट को इंपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ओके लेट्स गो बैक. काफ़ी अभी मतलब ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी, जब आप लोग थोड़ा Blockchain में और एंटर करोगे तो आप देखोगे यार यही सब होता रहता है। यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं, होप सो कि ये अकाउंट पहले से ना हो। ओके ये अकाउंट पहले से है। Let's go back and select some different account. We let's try for this account. और मैंने क्या यहाँ पे फिर से मैं करूँगा इंपोर्ट। ओके अब ये अकाउंट यहाँ पे इंपोर्ट हो गया, मैं इसे कनेक्ट कर ले रहा हूँ, अब कोई इशू नहीं आएगा, आई होप सो. ओके अब यहाँ पे मैं फिर से इमेज को चूज़ करूँगा। ओके मैं ये इमेज चूज़ किया, मैंने अपलोड फाइल किया। ओके यहाँ पे मैं करूँगा ट्रांजैक्शन कंफर्म कंफर्म। तो आप देखो यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आया, राइट। तो वो उसी का इशू है, मेटामास्क का इशू है, तो इसकी वजह से ये एरर आता है। बट आप देखो कि मैंने जैसे ही न्यू अकाउंट इंपोर्ट किया कोई इशू नहीं आया। तो जैसे ही ट्रांजैक्शन कंफर्म हो जाएगा फिर हम अपनी इमेज को यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। तो ये ट्रांजैक्शन कंफर्म है, गेट डेटा पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे हमारी इमेज यहाँ पे एक्सेस हो गई है और ये हमारे I P F S पे भी स्टोर हो गई है। तो ओपन ब्रेव पे पता नहीं क्यों ये ब्रेव ओपन कर लेता है, I do not know for this. और यहाँ पे आप देखोगे मेरी इमेज आ जाएगी, वैसे तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। यही चीज़ थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाती है, इसलिए मैं कह रहा था कि अगर आप बहुत बड़ी इमेज को अपलोड करोगे तो ये वाला इशू थोड़ा फेस कर सकते हो कि यहाँ पे इमेज को अपलोड होने में और फिर गेट करने में थोड़ा टाइम लगे, क्योंकि ये एक डिसेंट्रलाइज नेटवर्क है, राइट। कोई सर्वर नहीं है जहाँ पे you know जिनके पास सारी कैपेबिलिटीज़ हैं, तो बहुत सारी बातचीत होगी, कम्युनिकेशंस होंगे, पीयर्स इंटरेक्शंस होंगे, तब जाके हमें अपनी इमेज मिलती है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे काफ़ी टाइम लग रहा है, बट ठीक है अभी इस पर टाइम ज़्यादा नहीं देते हैं, अभी थोड़ी देर बाद देख लेंगे। The prob the thing is कि आप देख सकते हो हमारी इमेज यहाँ पे आ चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, मैं इस इमेज का एक्सेस किसी और अकाउंट को दूंगा। तो मैं जाता हूँ किसी एक किसी भी रैंडम अकाउंट को यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ, ओके, और आपको दिखा देता हूँ कि उसके पास कोई इमेज भी नहीं है। तो मान लो ये अकाउंट मैंने चूज़ किया, इसका एड्रेस मैंने कॉपी किया आपके सामने, मैंने किया गेट डेटा। तो आप देखोगे कि ओके, अभी मैंने एक्चुअली मैं डिस्प्ले में वो नहीं लगाया तो इस वजह से ये एरर थ्रो कर रहा है, तो इस एरर को भी हम कैच कर लेंगे, याद दिला देना मुझे, ठीक है। ओके, तो अभी के लिए आप देखो कि गेट डेटा किया तो कुछ भी नहीं आ रहा है। और अगर मैं यहाँ पे उसी अकाउंट का एड्रेस डालूँ जिसको अभी हमने इंपोर्ट किया था, ओके, मैंने कौन सा अकाउंट इंपोर्ट किया था, I think वो लास्ट में ही होगा। ओके, तो अगर मैं इस अकाउंट का, थोड़ा ये सब करना पड़ता है यार हर पर इधर से उधर, तो अगर मैं इस अकाउंट का यहाँ पे एड्रेस डालता हूँ और यहाँ पे गेट डेटा करता हूँ तो आप देखोगे इसने एरर थ्रो कर दिया कि don't have access. तो इस अकाउंट के पास जीरो सी टू के पास इस अकाउंट की इमेजेस का एक्सेस नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, मैं इस अकाउंट को एक्सेस दूंगा। तो अब मैं फिर से इसे कॉपी करूँगा, मैंने कॉपी किया, मैं जाऊँगा वापस से अपने न्यू इम्पोर्टेड अकाउंट के पास जिसके पास हमारी इमेज है। अब मैं क्या करूँगा, शेयर बटन पे क्लिक करूँगा और इस अकाउंट को अभी एक्सेस दूंगा। अभी ये यहाँ लिस्ट में नहीं शो होगा because अभी मैंने इसकी वाली फंक्शनैलिटी को कंप्लीट नहीं किया है, बट जैसे ही मैं यहाँ पे शेयर पे क्लिक करूँगा तो अब ये अकाउंट के साथ भी ये चीज़ शेयर हो जाएगी। एक्चुअली मैं अभी पूरी जब हम फंक्शनैलिटी रन कर लेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा और सारी चीज़ें हो जाएंगी, बट अभी के लिए ये शेयर हो गया होगा। I hope so. मुझे यहाँ पे कुछ कंसोल करा लेना चाहिए था, बट चलो ठीक है, थोड़ा अपने पर भरोसा करते हुए चलते हैं और उस अकाउंट के पास। तो यहाँ पे मैंने किया कॉपी इस अकाउंट को और मैं वापस से गया यहाँ, ओके नहीं यहाँ पे नहीं, बात नहीं, ओके। और मैं अब फिर से डालूँगा इस अकाउंट का address zero seven B get data. Okay, I think अभी एक्सेस मिला नहीं है, तो let's do one thing guys, मुझे वापस यहाँ जाना चाहिए, एक बार मुझे चेक कर लेना चाहिए मैंने सब कुछ सही किया है कि नहीं। शेयरिंग को मैंने कॉल किया है, ठीक है। ऐसा करते हैं यहाँ पे कंसोल करा लेते हैं चेक करने के लिए कि भैया काम हुआ भी था कि नहीं हुआ था। तो कंसोल डॉट लॉग, अभी हम लोग और भी फंक्शनलिटी अच्छे से डाल देंगे, बट अभी के लिए शेयर यहाँ पे ऐसे डाल देते हैं। और यहाँ पे बैक मैं गया फिर से गेट डेटा, अभी नहीं इसके साथ नहीं हुआ है एक्सेस, तो we have to again check it. Okay, तो फिर से मुझे जाना पड़ेगा इस अकाउंट को एक्सेस देने के लिए। ओके यार ये सबसे बड़ा नौटंकी है यार, बार बार मुझे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करना पड़ रहा है अकाउंट को, एड्रेस को कॉपी करने के लिए। है नहीं तो ऐसा करता हूँ मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ ताकि बार बार जब ज़रूरत पड़ेगी तो अगली बार यहीं से कॉपी पेस्ट करूँगा। और यहाँ से वापस चलना पड़ेगा ताकि चेक कर सकेंगे कि शेयर वाला बटन काम कर रहा है कि नहीं। ओके, अब मैं यहाँ पे शेयर बटन पे क्लिक करूँगा, अकाउंट का एड्रेस डालूँगा, मैं शेयर पे क्लिक करूँगा। ओके, अभी देखो आप शेयर बटन हमारा क्लिक नहीं रन कर रहा है। अगर रन कर रहा होता तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग हो जाता, बट अभी ये वर्क नहीं कर रहा है, तो मतलब हमने कुछ यहाँ पे गड़बड़ कर दी है। अब देखना पड़ेगा क्या गड़बड़ की है। ओके, यहाँ पे मैंने एक्चुअली में पेरेंथेसिस को, सॉरी स्मॉल ब्रैकेट्स को मिस कर दिया था, जिसकी वजह से ऑन क्लिक से शेयरिंग वाला फंक्शन रन नहीं कर रहा था। अब चेक करते हैं फाइनली। यहाँ पे मैं इस एड्रेस को कॉपी करूँगा, शेयर करूँगा, इसके साथ मैं शेयर बटन पे क्लिक करूँगा और आप देखोगे जैसे ही मैंने शेयर बटन पे क्लिक किया हमारा मेटामास्क ओपन हो गया। Because ये ट्रांजैक्शन कहाँ सेव हो रहा है, ये हमारे Blockchain पे सेव हो रहा है। तो कंफर्म करूँगा तो आप देखोगे शेयर्ड भी लिख के आ गया, मतलब कि ये कंसोल डॉट लॉग रन कर गया है। तो जैसे ही ये ट्रांजैक्शन कंफर्म हो जाएगा, इस एड्रेस के साथ भी हमारा इमेज शेयर हो जाएगा और ये चीज़ हम लोग देख भी लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमारा ट्रांजैक्शन भी अब कंफर्म है। अब मुझे सिंपली इसे यहाँ से कैंसिल करना है और मुझे जाना है वापस से अपने एड्रेस के पास जिसके साथ मैंने अपना डेटा शेयर किया है। तो I will go back to I think this address, right, first address. तो अब मैं आ, ओके मैंने एड्रेस कॉपी नहीं किया, राइट। ए भाई ये तो अलग ही लेवल का मेरे साथ हो रहा है यार, मुझे फिर से एड्रेस को कॉपी करने के लिए जाना पड़ रहा है। यही चीज़ है मैडम, आज में कभी कुछ चीज़ें इसीलिए मज़ेदार नहीं होती। मैं यहाँ पे यार सेव कर दे रहा हूँ ताकि बार बार मुझे सब ना करना पड़े, बाई चांस अभी मुझे फिर से टेस्ट करना है तो, तो इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे फिर से सेव कर लिया है और वापस गया, ठीक है। तो भैया के पास अपना खुद का तो कुछ है नहीं, इनका एड्रेस का है गेट डेटा, और आप देख सकते हो रे हमारे पास हमारी इमेज आ गई है, जो कि बेसिकली इस एड्रेस की नहीं थी, ये किसकी थी, इस पर्टिकुलर एड्रेस की थी, और मैंने उससे एक्सेस लेके इस इमेज को एक्सेस कर लिया है। तो दैट्स ग्रेट, राइट। बट अभी हमें थोड़ा यूआई में इंप्रूवमेंट करना होगा, बिकॉज अभी भी आप देखोगे कुछ चीज़ें यहाँ पे मिसिंग है, जैसे कि जब ये शेयर हो जाती है तो इसे क्लोज हो जाना चाहिए, और साथ ही साथ अभी जिनके साथ हम शेयर कर रहे हैं उनका यहाँ पे डिटेल्स भी नहीं आ रही है, राइट। तो इस चीज़ को अब हमें कंफर्म करना होगा, क्लियर ख़त्म करना होगा। बट मेन फंक्शनलिटी आप देखोगे हमारी काफ़ी हो चुकी है, काफ़ी हद तक हो चुकी है। अब बस हमें कुछ माइन्यूट चीज़ें करनी है जो कि बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेंगे वैसे हमारी ऐप पे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको भी। तो अब हम लोगों को यहाँ पे आना है और यूज़ इफेक्ट को बनाना है, ताकि बाय डिफ़ॉल्ट जैसे ही रन करे तो हमें हमारी लिस्ट शो करती रहे, ठीक है, कि कौन कौन लोगों को हमने एक्सेस प्रोवाइड किया है। अब इसके लिए मैं एक फंक्शन बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा एक्सेस लिस्ट, और इसको भी एसिंक कर देते हैं। और अब इसके अंदर मैं क्या करूँगा, मैं अपनी पहले एड्रेस लिस्ट को यहाँ पे फेच करूँगा, और इसके लिए मैंने आपको याद हो तो एक एरे बनाई थी, राइट। तो वही एरे का अब हम लोग यूज़ करेंगे। और यहाँ पे मैं रखूँगा शेयर एक्सेस फंक्शन को कॉल। तो यहाँ पे दिखा देता हूँ आप लोग को। तो अगर आपको याद हो मैंने एक फंक्शन बनाया था शेयर एक्सेस करके, और ये शेयर एक्सेस फंक्शन अगर आप देखोगे तो हमें access list message dot sender, मतलब कि जिस भी एड्रेस ने इसके कॉल किया है उसकी एक्सेस लिस्ट, मतलब कौन कौन उसके इमेजेस को एक्सेस करता है, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन हमें ये प्रोवाइड कर देगा। और हमने लोगों ने इसको यहाँ पे पुश भी किया था, राइट। अलाउ जब हम लोग कर रहे थे तो यहाँ पे हम लोग पुश भी कर रहे थे जब भी हम किसी को एक्सेस दे रहे थे, ताकि हम एक लिस्ट मेंटेन कर सकें। तो यहाँ पे अब मैं इसको कॉल करूँगा और अब मैं यहाँ पे एक लेट सेलेक्ट बनाऊँगा, ठीक है। और यहाँ से मैं करूँगा डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, जिसके थ्रू मैं एक्सेस कर लूँगा अपने जो लिस्ट होगी बेसिकली, तो सेलेक्ट नंबर, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे मैं लूँगा ऑप्शंस, तो इसी में मैं अपनी एरे को स्टोर करा लूँगा, मतलब एड्रेस लिस्ट को अपनी स्टोर करा लूँगा। और अब मैं यहाँ पे एक फॉर लूप चलाऊँगा, फॉर लेट, ताकि मैं यहाँ पे कुछ डॉम एलिमेंट्स कहूँगा, एक तरह से एक लिस्ट क्रिएट कर सकूँ। तो I dot options dot length, मतलब जितनी भी हमारे एरे में वैल्यूज़ हैं, ऑप्शंस डॉट लेंथ और आई प्लस प्लस, ठीक है। और इसके अंदर अब हम लोग अपने आ, उसको लिखेंगे लॉजिक को, कि मैं बाहर नहीं लगाऊंगा, मैं लूँगा opt is equal to options I, ठीक है। तो ऑप्शंस आई में क्या है, हमारे बेसिकली जो एड्रेसेस हैं जिनको हमने एक्सेस दिया उसकी इंफॉर्मेशन है। तो आई मतलब कि एक पर्टिकुलर एड्रेस को हम फेच कर रहे हैं। और सिंपली अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कुछ एलिमेंट को क्रिएट करूँगा। तो एक एक तरह से मैं एक एलिमेंट क्रिएट करने जा रहा हूँ, तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा डॉक्यूमेंट, ताकि एक लिस्ट क्रिएट हो सके, क्रिएट ए क्रिएट एलिमेंट का। और यहाँ पे मैं लूँगा अपने ऑप्शन को और यहाँ पे फिर मैं करूँगा ई वन। अभी यार ये जो चीज़ है ना, मैं इसकी डेप्थ में नहीं जा रहा, ये चीज़ जावास्क्रिप्ट का पार्ट है, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। ओके, तो इसकी मैं डेप्थ में बहुत ज़्यादा नहीं जाऊँगा, मैं जल्दी से बस वैल्यूज़ को यहाँ पे इनपुट कर रहा हूँ, आप ये समझ सकते हो अपनी लिस्ट में। और अब मैं क्या करूँगा, इसको अपेंड कर दूँगा, अपेंड, और यहाँ पे मैंने किया अपेंड चाइल्ड, और ई वन को यहाँ पे मैं फिर अपेंड कर दूँगा। इससे हमारे पास हमारी लिस्ट तैयार हो जाएगी। और अब हमें इस फंक्शन को कॉल भी कराना होगा, एक्सेस लिस्ट को, और इस फंक्शन को मैं तभी कॉल कराऊंगा जब हमारे पास हमारा कॉन्ट्रैक्ट होगा और हमारा एक्सेस लिस्ट भी होगी। तो ये दोनों जब चीज़ें होंगी तभी मैं ये चीज़ करूँगा। और यहाँ पे भाई मैं लगा दूंगा एक डिपेंडेंसी लिस्ट जो कि ये होगी। तो इससे क्या होगा, हमारी एक्सेस लिस्ट, अब आप देखोगे यूज़ इफेक्ट जब भी रन करेगा तो हमें एक्सेस लिस्ट की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो एक बार मैं चेक कर लेते हैं। तो मैंने इसको एक्सेस दिया था, राइट। तो let's go back and check the previous address. यहाँ पे मैं जाता हूँ, इस पर सेलेक्ट करता हूँ, ये वाला एड्रेस था राइट जिसने एक्सेस दिया था। शेयर पे क्लिक करता हूँ, पीपल विद एक्सेस। ओके, अभी देखो यहाँ पे ये शो नहीं हो रहा है, मतलब कुछ गड़बड़ है। तो यहाँ पे कह रहा है can not read properties of null, तो मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया लॉजिक में। ओके, यहाँ पे एक्चुअली में अगर आप देखोगे मैंने सेलेक्ट नंबर को एक्सेस नहीं किया है, ठीक है। तो ये सेलेक्ट नंबर जो आईडी थी तो मुझे हैश लगाना चाहिए था क्वेरी सेलेक्टर में। अब एक बार चेक करते हैं। तो let's refresh it and share people access with, और आप देखोगे यहाँ पे हमारे एड्रेस शो हो रहा है जिसको भी हमने एक्सेस दिया है। तो उसके आगे आप देखोगे वैल्यू ट्रू है, और आप देख रहे यहाँ पे दो एड्रेसेस आ रहे हैं, राइट। तो एक्चुअली में ये दो एड्रेसेस आने के पीछे की एक वजह है, ये बेसिकली हमारे लॉजिक में कुछ गड़बड़ नहीं है, तो उसके लिए परेशान मत हो। यहाँ पे दो बार ये सेम एड्रेस इसलिए प्रिंट होके आ रहा है बिकॉज ऑफ रिएक्ट 18। तो रिएक्ट 18 क्या करती है, वो रिएक्ट स्ट्रिक्ट मोड का यूज़ करती है, जिसकी वजह से यूज़ इफेक्ट दो बार एक्चुअली में रन कर जाता है। अब इसकी डिटेल्स में मैं नहीं जाने वाला इस पर्टिकुलर वीडियो में, आप डेफिनेटली कहोगे तो उस पर एक मैं अलग सी वीडियो बना दूंगा। बट अगर आपको इस प्रॉब्लम को दूर करना है तो बहुत सारे मेथड्स होते हैं। तो रिएक्ट क्वेरी होती है और बहुत अलग तरह के मेथड्स होते हैं जिसकी तरह से आप इस प्रॉब्लम को रिमूव कर सकते हो। बट अभी के लिए मैं एक टेम्प्रेरी बेसिस पे, ताकि हम Blockchain पे ज़्यादा फोकस कर सकें और रिएक्ट जेएस पे नहीं, मैं टेम्प्रेरी बेसिस पे अभी यहाँ पे एक चीज़ करूँगा कि मैं इंडेक्स डॉट जेएस में जाके ये रिएक्ट स्ट्रिक्ट मोड हटा दूंगा।
तो इससे ये जो यूज़ इफेक्ट जो दो बार रन कर रहा है वो सिर्फ एक बार रन करेगा। But again this is a temporary solution, ये अच्छा कोई बहुत सोल्यूशन नहीं है। ये सिर्फ इसलिए है ताकि मैं आपको, जैसे कि मैंने कहा कि मैं आपको blockchain पे फोकस कर सकूँ, ना कि रिएक्ट जैसे कोड पे। तो अगर आप यहाँ पे आप देखोगे मैं शेयर करूँगा और यहाँ पे आप देखोगे पीपल एक्सेस है, तो आप देखो ये एक ही बार रन कर रहा है। तो मैंने जिस भी एड्रेस को एक्सेस दिया है वो यहाँ पे अब शो कर रहा है, ठीक है। तो इससे मुझे पता चल जाएगा इस लिस्ट से कि मैंने किस किस एड्रेस को एक्सेस दिया हुआ है। और यहाँ पे आप जिस भी एड्रेस को फिर से एंटर करोगे फिर वो यहाँ पे शो होने लगेगा। अगर आपको चेक भी करना है, भाई आपको मेरे पे लग रहा है यार भरोसा नहीं है, तो आप कह रहे हो यार बताओ एक बार करके दिखाओ तब पता चले, तो मैं यहाँ से कर देता हूँ आपके लिए। तो मैं यहाँ पे फिर से किसी एक एड्रेस को पकड़ के एक्सेस दे देता हूँ, ठीक है। तो let's go and give access. तो यहाँ पे मैं आया और मैंने इसको भी एक्सेस दे दिया, ठीक है। इस एड्रेस को भी मैं एक्सेस देना चाहता हूँ, तो सॉरी यहाँ पे नहीं, यहाँ पे शेयर एक्सेस दिया मैंने, किया शेयर, ठीक है। अभी मैं इसके लॉजिक वाले पार्ट को भी फिर से सही करूँगा ताकि ये जब एक्सेस दे दिया जाए तो ये चीज़ क्लोज़ हो जाए, जैसा मतलब Google Drive होता है, मैंने उसी तरह का कुछ ट्राई किया है ताकि जैसे ही आप देखोगे उसमें एक्सेस देते हो ना तो ये आपका क्लोज़ हो जाता है जो मोडाल होता है, और फिर से आप जब ओपन करते हो तो आपको वहाँ पे एक्सेस शो होता है। तो उसी तरह की मैंने भी फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट की है, उसको भी अभी मैं आपके साथ करता हूँ, आपके साथ नहीं करता हूँ, अपने प्रोग्राम में करता हूँ, बट एक बार ये पहले रन हो जाए। तो ओके, तो आप देखोगे यहाँ पे कंफर्मेशन हो गया है। एक बार मैं इसको यहाँ पे अभी के लिए रिफ़्रेश कर रहा हूँ और अब मैं अपने शेयर वाले बटन पे जाऊँगा और पीपल एक्सेस पे देखूँगा तो आप देख सकते हो दोनों एड्रेस को यहाँ पे एक्सेस है, और मैंने आपको रन करके दिखाई दिया है, तो I think अब मुझे फिर से दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो दैट्स ग्रेट. तो हमारी यहाँ पे आप देखोगे डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन पूरी पूरी तरीके से रेडी है। और एक लास्ट इंप्रूवमेंट ये भी हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप देखोगे तो अगर मैं यहाँ पे गेट डेटा पे क्लिक करता हूँ तो ठीक है, ये तो चलो मुझे एक्सेस है, ये मेरी इमेज है तो कोई दिक्कत नहीं है। बट मान लो मैं किसी और के एड्रेस की इमेज को एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे गेट डेटा करूँगा तो आप देखोगे ये हमें एरर थ्रो कर रहा है कि V M exception while processing reverted with reason you don't have access. तो इस चीज़ को हम लोग थोड़ा ब्यूटीफुल तरीके से अपने डिस्प्ले डॉट जे एस में कोड भी कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इस पूरे कोड को यहाँ से ट्राई कैच के अंदर रख दूँगा, ट्राई, ठीक है। तो अगर कोई एरर आएगा तो ये उसे कैच कर लेगा। तो यहाँ से मैं इस पकड़ूंगा और I think मैं यहाँ तक पूरा इसको ले जाऊँगा, अपने ट्राई के अंदर इसको इस तरह से पुटअप कर दूँगा। एक बार मैं देख लूँ कर्ली ब्रेसेस में मैं हमेशा कुछ गड़बड़ कर देता हूँ, मैंने कुछ गड़बड़ ना की हो, कि मैंने कुछ गड़बड़ की है तो लेट्स यार देख लूँ कि मैंने क्या गड़बड़ की है। मैं हमेशा कर्ली ब्रेसेस में बहुत गड़बड़ी करता हूँ। तो ये है हमारा इफ़ ब्लॉक, और इफ़ ब्लॉक से लेके तो बेसिकली या तो मैं चाहूँ तो इसको भी रख सकता हूँ इस पूरे पार्ट को, बिकॉज इसी से हम लोग एक्सेस कर रहे हैं, राइट, कि you know कि यार मतलब बेसिकली मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक्सेस कर रहा हूँ अपने एड्रेस को, किसी भी डेटा के एड्रेस को, और you know वहाँ से इमेजेस को फेच कर रहा हूँ। तो या तो मैं इसी के एड्रेस को यहाँ पे इसको ऊपर रख दूँ और फिर यहाँ पे इसको कैच कर लूँ कि कैच, और यहाँ पे मैंने किया ई, और यहाँ पे मैं कर सकता हूँ अलर्ट कि You don't have access. तो अगर कोई भी एरर थ्रो करेगी हमारा वो रिक्वायर स्टेटमेंट करेगा ही you don't have access का, तो हम ये यहाँ पे प्रिंट कर देंगे कि you don't have access. Okay, और एक बार इसको चेक कर लेते हैं इस फंक्शनैलिटी को भी। तो यहाँ पे अब मैंने गेट डेटा किया तो आप देखोगे you don't have access यहाँ पे रन कर गया। और रिफ्रेश, तो यहाँ पे मैं फिर से इसका एड्रेस गेट डेटा और आप देखोगे यहाँ पे रन कर गया that you don't have access. तो इससे हमारे ट्राई कैच ब्लॉक ने हमारी इज्जत को भी रख लिया और हमें कुछ ज़्यादा करना भी नहीं पड़ा। तो मैंने इसलिए इसको यहाँ पे ट्राई कैच के अंदर रख लिया। डेफिनेटली अगर आपको लगता है इसमें भी कुछ एरर आ सकता है तो इसको भी आप ट्राई कैच के अंदर रख सकते हो और इसके लिए आप अलग ट्राई कैच भी बना सकते हो। देखो मैंने इसलिए यहाँ पे इसको ट्राई कैच में रखा है because यहाँ पे एरर होने के चांसेस है, right. Require statement error throw करेगा। जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि अगर मैं किसी का डेटा एक्सेस कर रहा हूँ डिस्प्ले पे और अगर वो मेरा डेटा नहीं है तो ये थ्रो करता है you don't have access. तो मैंने वही चीज़ यहाँ पे कर दी है ताकि अगर वो एरर आ रहा है तो हम उसको वहाँ पे ही कैच कर लें। तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशंस, हमारी यहाँ पे डैप पूरी तरह से अब कंप्लीट हो चुकी है। आपने अगर ये ट्यूटोरियल पूरा कंप्लीट किया है तो भाई अपनी पीठ थपड़ पाओ, क्योंकि आपने बहुत ही बढ़िया काम किया है इस ट्यूटोरियल को कंप्लीट करके। आपने काफ़ी कुछ नया सीख लिया इस ट्यूटोरियल को कंप्लीट करके। एक बार मैं इस डैप का आपको फाइनली एक बार समराइज वे में एक वो दे देता हूँ, डेमो दे देता हूँ कि हम लोगों ने आखिर में इसमें क्या क्या किया है। तो चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे और यहाँ पे बेसिकली हम लोगों ने पहले Hardhat को इंस्टॉल किया, राइट। फिर हम लोगों ने रिएक्ट जेएस को इंस्टॉल किया। Hardhat पे हमने अपना कोड लिखा, फिर हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन फाइल सेट की ताकि you know जहाँ पे हम लोगों ने सारी चीज़ें की कि भाई कैसे ये कॉन्फ़िगरेशन होगा, कैसे मतलब कौन सा सॉलिडिटी का वर्जन होगा, कहाँ पे आर्टिफैक्ट्स को डिप्लॉय किया जाएगा, सॉरी मतलब क्रिएट किया जाएगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन। फिर हम लोगों ने डिप्लॉय डॉट स्क्रिप्ट को रखा जहाँ पे हम लोगों ने अपने मतलब कि कहाँ पे ये डिप्लॉय होगी इसकी जानकारी और कैसे होगा डिप्लॉय के बाद मतलब क्या होगा, मतलब कि उसका एड्रेस प्रिंट होगा कि नहीं होगा, इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन हम लोगों ने यहाँ पे दी। फिर हम लोग कहाँ गए, फिर हम लोग गए अपने रिएक्ट जेएस के पार्ट में, क्योंकि बैकएंड वाला पार्ट तो Hardhat में हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। क्लाइंट फोल्डर के अंदर हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे एक सोर्स फोल्डर बनाया और सोर्स फोल्डर के अंदर हम लोगों ने ये कंपोनेंट्स फोल्डर बनाया। और यहाँ पे जो हमारा मेन फोल्डर था, मेन फाइल थी एक्चुअली में, वो थी ऐप डॉट जे एस। तो मैं अब सारी फाइल्स को यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ ताकि साफ सुथरा थोड़ा लगे। और ऐप डॉट जे एस में मैंने मेन फंक्शनैलिटी लिखी जहाँ पे मैंने इन तीनों कंपोनेंट्स को, जो कि हमारे मोडाल था, राइट, मोडाल, डिस्प्ले और फाइल अपलोड डॉट जे एस था, इनके कंपोनेंट्स बनाए। और ऐप डॉट जे एस में ही हम लोगों ने अपने कॉन्ट्रैक्ट का इंस्टेंस इस पर्टिकुलर लॉजिक में किया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने कॉन्ट्रैक्ट का इंस्टेंस क्रिएट किया है। उसके बाद हम लोगों ने सिंपली कंपोनेंट्स को कॉल आउट किया है अपने ऐप के फंक्शन में, ठीक है, मतलब ऐप के कंपोनेंट में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपली हम लोगों ने अपने ऐप के कंपोनेंट्स को कॉल किया है। तो मोडाल के कंपोनेंट को कॉल करने के लिए मुझे थोड़ा ये लॉजिक लिखना पड़ गया। रीज़न बहुत ही सिंपल था कि मैं नहीं चाहता था कि मोडाल पूरी टाइम शो हो, तो मैं चाहता था कि जब शेयर बटन पे क्लिक किया जाए तभी मोडाल ओपन हो, जो कि हो भी रहा है, और जब मैं शेयर बटन पे कैंसिल क्लिक करूँ तो ये क्लोज भी हो जाए। तो इसी के लिए मैंने एक यूज स्टेट बनाया था यहाँ पे, आप याद करो तो, और इसी के थ्रू मैंने ये फंक्शनैलिटी को पूरी तरह से मैनेज किया। अब जल्दी से चलते हैं पहले अपने फाइल अपलोड डॉट जे एस में, क्योंकि यहाँ पे ही हम लोगों ने अपना कोड लिखा जहाँ पे हम लोग अपनी फाइल को अपलोड कर रहे हैं।
तो इसको समझने के लिए पहले हमें यहाँ पर रिटर्न फंक्शन को समझना होगा। रिटर्न फंक्शन में हम लोगों ने सिंपली क्या किया, एक फॉर्म बनाया। आप देख सकते हो ये फॉर्म यहाँ से यहाँ तक है। इस फॉर्म में एक अपलोड फाइल बटन रखा, जो कि जैसे ही हम अपलोड पे क्लिक करते थे तो ये एक handle submit, not actually handle submit, या ये एक्चुअली हैंडल सबमिट फंक्शन को ये कॉल कर देता था, जिसके थ्रू हमारे जो इमेज है वो कहाँ पे स्टोर हो जाती थी, हमारे पिनाटा पे या फिर मैं कहूँ I P F S पे स्टोर हो जाती थी। बट उससे पहले हमें क्या करना पड़ता था, इमेज को चूज़ करना पड़ता था। और जैसे ही हम इमेज को चूज़ करते थे तो जिसकी वजह से हमारा ये ऑन चेंज इवेंट ट्रिगर हो जाता था, जो कि हमारे रिट्रीव फाइल फंक्शन को कॉल कर देता था। रिट्रीव फाइल फंक्शन हमारा जो डेटा है, जो हमारा you know image का डेटा है, उसे कन्वर्ट कर देता था एक तरह से आप समझ सकते हो ऑब्जेक्ट के फॉर्म में, और उस ऑब्जेक्ट को ही हम पास ऑन करते थे as a file to our handle submit, जो कि हम यहाँ पे इस तरह से करते थे। और हैंडल सबमिट में हम लोगों ने एक्सियस का यूज़ किया ताकि हम पिनाटा से कम्युनिकेट कर सकें, और सिंपली फिर हम लोगों ने उसका हैश यहाँ से जनरेट किया, और इस हैश को फिर हम लोगों ने क्या किया, अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे एक तरह से वो करा दिया, स्टोर करा दिया, राइट। तो साइनर डॉट ऐड, ऐड क्या है, हमारे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का फंक्शन है, अकाउंट जिस अकाउंट से ये किया गया है, और इमेज हैश जिससे कि जो भी इस इमेज का हैश था मैंने उसको स्टोर कर दिया। तो ये चीज़ ऐसी हुई तो हमारा भैया ये फाइल अपलोड डॉट जे एस का काम खत्म हो गया। उसके बाद हम लोगों ने बनाया अपना डिस्प्ले डॉट जे एस, जहाँ पे हम लोगों ने फंक्शनैलिटी लिखी कि भाई जिसने भी अपनी इमेजेस रखी हैं, जिसने भी अपनी इमेजेस को स्टोर किया, अगर उसको एक्सेस करना है अपनी इमेजेस, तो वो किस पे आएगा, डिस्प्ले डॉट जे एस पे आएगा। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास दो तरह की टेस्टिंग थी, पहले तो कि भाई हमने किसी को एक्सेस दिया है तो उसको भी हमें चेक करना था, साथ ही साथ अगर हम अपनी इमेजेस को एक्सेस करना चाहते हैं तो उसकी भी फंक्शनैलिटी हमें देखनी थी। तो इसीलिए मैंने एक अदर एड्रेसेस यहाँ पे वेरिएबल बनाया और मैंने चेक किया कि भैया इस अदर एड्रेसेस में आपने किसी का वैल्यू डाला है कि नहीं। अगर आपने डाला है तो मतलब कि हम उस एड्रेस की इमेजेस को एक्सेस कर रहे हैं, अदरवाइज हम अपनी ही एड्रेस को एक्सेस कर रहे हैं। उसके बाद सिंपली हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे जो भी यूआरएल हमें यहाँ से फेच करके मिला डिस्प्ले फंक्शन को कॉल करा के, जो कि हमारे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में एक फंक्शन था जो कि हर अकाउंट के रिलेटेड इमेजेस की यूआरएल को स्टोर कर रहा था, मैंने उन सारे यूआरएल को यहाँ पे पॉइंट एक तरह से फेच कर लिया और सिंपली फिर उसको यहाँ पे एक तरह से स्टोर कर दिया। मतलब कि यहाँ पे आप देखोगे इस पे वेयर it is, कहाँ गया यार, ये सोर्स वाले पार्ट पे और साथ ही साथ अपने आइटम वाले पार्ट पे। यहाँ पे क्यों किया, ताकि हम अपनी इमेज को एक हाइपर लिंक की तरह यूज़ कर सकें। जैसे ही कोई इमेज पे क्लिक करे वो डायरेक्टली हमारे I P F S के सर्वर पे वो जो इमेज का यूआरएल है उसको शो करना शुरू कर दे। और उसके बाद हम लोगों ने सिंपली इसे सेट किया और फिर हम लोगों ने अपने डेटा को शो कर दिया। तो बहुत ही सिंपल, कुछ ऐसा नहीं किया है यहाँ पे कि जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो, और सिंपली गेट डेटा के थ्रू उसको कॉल करके गेट डेटा कर लिया। इसके बाद हम लोगों ने अपना एक मोडाल डॉट जे एस बनाया जिसके थ्रू हम एक्सेस दे रहे थे किसी को भी, जिसको भी हमें एक्सेस देना होता था कि भाई मुझे इस इमेज, इस पर्टिकुलर एड्रेस को एक्सेस देना है मेरी इमेजेस का, तो वो हम लोगों ने मोडाल के थ्रू किया। तो जो भी कोई शेयर बटन पे क्लिक करता था मोडाल ओपन हो जाता था, और मोडाल में फिर हमने एक फंक्शन बनाया शेयरिंग। तो इसी के थ्रू हम क्या कर रहे थे, अपने दोस्तों के साथ जिसको भी हम अलाउ करना चाहते थे, जिन भी एड्रेसेस को अपनी इमेजेस का एक्सेस हमने यहाँ पे अलाउ किया, और फिर उसके बाद हमने क्या किया, उसको एक्सेस दे दिया, राइट। इसके बाद एक्सेस उसको मिल गया।
इसका काम क्या था? इसका काम बहुत ही सिंपल था कि ये जो भी हम जिनको भी जिनको भी एक्सेस दे रहे थे, हम यहाँ पे एक्चुअली में लिस्ट को क्रिएट कर रहे थे। इसलिए मुझे यहाँ पे क्रिएट एलिमेंट जैसी चीज़ का यूज़ करना पड़ा, ऑप्शन को क्रिएट करना पड़ा, ताकि हम अपने एलिमेंट्स को क्रिएट कर सकें और जो भी एड्रेसेस को हमने एक्सेस दिया है उन सारे एड्रेसेस को हम अपने पे शो कर सकें, ठीक है। और फिर सिंपली हम लोगों ने उसको क्या किया, लिस्ट को क्रिएट किया और सिंपली उसको फिर डिस्प्ले करा दिया अपने मोडाल पे ही, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसके लिए हमने फंक्शनैलिटी बनाई थी ऑन चेन को कॉल करने की, मोडाल को कैंसिल करने की, पीपल को एक्सेस देने का, ये जो ऑप्शन ये आप देख रहे हो बटन, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे बनाई। तो आप देख सकते हो कि इस तरह से ही हम लोगों ने अपनी पूरी डैप को कंप्लीट कर लिया, राइट, बहुत ही बढ़िया तरीके से। I hope आप लोगों ने भी पूरा कंप्लीट किया होगा मेरे साथ, किया है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताना। और अब चलते हैं अपने इंप्रूवमेंट पार्ट पे, जहाँ पे हम ये समझ लें कि हम इस ऐप में और क्या-क्या चीज़ें इंप्रूव कर सकते हैं, बिकॉज ऐसा नहीं कि ये ऐप पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है, नहीं, इसमें बहुत सारे इंप्रूवमेंट हो सकते हैं। तो उन इंप्रूवमेंट्स के बारे में साथ ही साथ आपको मैं कुछ असाइनमेंट देने वाला हूँ, उसके बारे में चलिए डिस्कस करते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं कि क्या-क्या पॉसिबल इंप्रूवमेंट्स हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो अब कुछ ऐसे इंप्रूवमेंट्स होंगे जो कि आप खुद कर सकते हो, अब कुछ ऐसे इंप्रूवमेंट्स होंगे जो कि हमारे थोड़ी टेक्नोलॉजी पे डिपेंडेंट होंगे, तो वो डेफिनेटली अभी हम नहीं कर पाएंगे, वो जब टेक्नोलॉजी थोड़ी इन्हांस होगी तभी हो पाएंगे। तो जैसे पहली चीज़ है कि अगर आप एक बहुत लार्ज साइज़ की इमेज यहाँ पे अपलोड करने की कोशिश करोगे तो यार वो बहुत टाइम लग जाएगा और हो सकता है कि आपके डेटा मतलब आपके यूआई पे वो इमेज शो भी ना करे, बहुत जल्दी शो ना करे। तो ये क्यों है? क्योंकि आईपीएफएस अभी हमारा इतना फास्ट नहीं है, डिपेंड करता है कि पीयर्स आपके पास हैं कि नहीं, बिकॉज ये एक decentralise peer to peer network है। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि भाई हमारे पीयर्स जो हैं वो हमारे क्लोज बाय हैं कि नहीं। अगर हमारे पीयर्स, जैसे मैं यहाँ पे हूँ और हमारा पीयर बैठा है कहीं यूएसए में या कहीं दूर, तो भाई उस केस में क्या होगा, डेटा को फेच करने में, लोड करने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो हमारी डैप इस समय सफिशिएंट तो है, वो लार्ज इमेज को डेफिनेटली मतलब अपलोड कर पाओगे आप, बट डेफिनेटली ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस होगा। सेकंड जो चीज़ है, अभी के लिए मैंने जो यहाँ पे आपको यूआई दिया है वहाँ पे मैंने प्ले कार्ड के फॉर्म में इमेजेस को स्टोर किया हुआ है, राइट। तो हो सकता है कि अगर आप कोई बहुत ही हाइट विथ जिसकी इमेज की बहुत ज़्यादा है, मान लो कि आपका डेस्कटॉप वॉलपेपर, तो वो क्या करेगा, उसको एक प्ले कार्ड के फॉर्म में ही शो करेगा। तो हो सकता है कि वो यूआई एक्सपीरियंस इतना बढ़िया ना हो, बट आप उसको भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। आप यूआई को थोड़ा चेंज करके, you know React J S, Next J S का यूज़ करके, React I think Next J S ज़्यादा बेटर यहाँ पे आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करती है इमेजेस के अराउंड, तो आप यूज़ करके उसको भी सही कर सकते हो। थर्ड चीज़ है एक्सेसिबल टू ऑल फाइल्स। तो अभी क्या है कि हम लोगों ने जो अपनी डैप बनाई है, जो हमारा Google Drive है, वो सिर्फ इमेजेस को ही स्टोर कर रहा है, राइट। अभी मैंने उसको फाइल्स के अराउंड, फोल्डर्स के अराउंड इस तरह से नहीं बनाया, जो कि आप कर सकते हो। और मैं इसके रिलेटेड आपके साथ कुछ लिंक भी शेयर कर दूंगा अगर आपको इसको इंटीग्रेट करना है अपने इस डैप में। सी, मैंने आपको एक पूरा गाइडेंस दे दिया है कि किस तरह से ये सारी चीज़ें पॉसिबल होती हैं। अब इसको अगर इनोवेट करना है, इसको आपको थोड़ा और बढ़िया करना है, तो डेफिनेटली आप वो कर सकते हो। इसीलिए मैं आपको ये पॉसिबल इंप्रूवमेंट्स बता रहा हूँ। अगर आपको भी लगता है यार इसमें और भी चीज़ें कर सकती हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो कि इसमें हम ये भी कर सकते थे, तो ताकि हमारी जो डैप है वो और बढ़िया बन सके।
देन फोर्थ वन कि अभी हम लोगों ने मल्टीपल इमेजेस को सेलेक्ट करने की फैसिलिटी यूज़र को नहीं दी है, जो कि हम दे सकते थे। और इसके लिए मैं आपके साथ ये लिंक भी शेयर करूँगा ताकि अगर आपको इसके बारे में थोड़ा और जानना है, फाइल्स कैसे रीड की जाती हैं, फाइल्स को कैसे एक्सेस किया जाता है, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ थी। डेफिनेटली ये बहुत एडवांस लेवल पे तो नहीं, मगर आपको काफ़ी आइडिया दे देगी बिगिनर लेवल पे कि किस तरह से आप फाइल्स के साथ थोड़ा खेल सकते हो, कैसे फाइल्स, फोल्डर्स, इन सब के साथ आप थोड़ा खेल सकते हो यूजिंग जावास्क्रिप्ट। ठीक है, तो ये सारे इंप्रूवमेंट्स आप कर सकते हो अपनी डैप में। और अब बात करते हैं हमारे असाइनमेंट की, और हमारा असाइनमेंट ये है कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने यहाँ पे यूज़र को एक्सेस तो दिया है कि वो आप मेरी मतलब आप मेरी इमेजेस को देख सकते हो, राइट। मैंने किसी को अपने फोल्डर का एक्सेस तो दिया है, बट उसको रिवोक करने की कोई भी फंक्शनैलिटी नहीं बनाई है, और ये मैंने जानबूझ के किया है। मैं चाहता हूँ कि ये रिवोक करने की फंक्शनैलिटी आप बनाओ। हमारे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में लॉजिक दिया हुआ है जहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ डिसअलाउ बटन को क्लिक करना है। जैसे ही आप डिसअलाउ बटन को क्लिक करोगे एक्सेस रिवोक हो जाएगा। बट ये चीज़ मैं चाहता हूँ कि आप करो और आप मुझे यहाँ पे टैग करो कि यार मैंने देखो ये कर लिया है। तो आप मुझे टैग कर सकते हो क्षितिज वेब थ्री पे, या फिर ट्विटर पे भी आप मुझे टैग कर सकते हो और अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ कि देखिए मैंने ये चीज़ कर ली है, मैंने इस तरह से इस एक्सेस को रिवोक किया है। तो मुझे सही में बहुत अच्छा लगेगा कि आपने जो पढ़ा उसको आपने अप्लाई भी किया, और यही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि आप कोर्सेज तो देखते रहोगे, मैं ट्यूटोरियल्स बनाता रहूँगा और आप देखते रहोगे, बट मैं चाहता हूँ कि आप उसको अप्लाई करो और मुझे ज़रूर से बताओ कि मैंने ये अप्लाई किया है टैग करके, ठीक है। And with this I hope you enjoyed this tutorial. आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, और अगर आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला है तो यार प्लीज़ ज़रूर से लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना अगर आप इस चैनल पर नए हो। मैं इसी तरह से Blockchain रिलेटेड नए नए कोर्सेज इस चैनल पर अपलोड करता हूँ, रेगुलरली करता हूँ। आप देखोगे मैं वीकली में, मैं क्या बोलता जाता हूँ कभी मुझे कभी नहीं समझ में आता, मैं कह रहा हूँ भाई वीकली मैं एक कोर्स ज़रूर से अपलोड करता हूँ Blockchain पे, और हर फ्राइडे या सैटरडे को ये कोर्स आ जाता है, जो कि एक बढ़िया कोर्स होता है मुझे तो लगता है। तो प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे चैट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम की फॉलोइंग लिंक यहाँ पे दी हुई है, और अगर आप मुझसे लिंक्डइन पे कनेक्ट करना चाहते हो तो ये मेरी लिंक्डइन आईडी है, आप यहाँ पे मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। तो यार मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, और प्लीज़ कमेंट करके बताना कि कैसा लगा आपको ये कोर्स।